Welcome to magnet brains, मैं हूं तुम्हारी वैदेही मैम और आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो इम्पॉर्टेंट चीज़ जो बहुत रिसेंटली पब्लिश हुई है सीबीएसई के द्वारा, यानी कि सीबीएसई ने सैम्पल पेपर का पब्लिकेशन किया है, तो आज हम उसी का डिस्कशन करेंगे। तो सैम्पल पेपर तुमको मिल जाएंगे वेबसाइट पे, साथ में उनकी मार्किंग स्कीम भी कि किस तरीके से क्या करेक्ट आंसर लिखोगे तब उसके मार्क्स मिलेंगे। पर सार वही सारा डिस्कशन यहाँ मिलने वाला है इसी चैनल पे जिसका नाम है magnet brains, जहाँ मिलता है आपको क्वालिटी फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेके ग्रेड ट्वेल्व तक, इंग्लिश मीडियम में, हिंदी मीडियम में, इसके अलावा यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड और बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम की भी तैयारी करवाता है magnet brains चैनल। तो बिल्कुल मिस आउट नहीं करना है, बने रहना है magnet brains के साथ। और आज का डिस्कशन भी स्टार्ट करते हैं। तो क्या करो, पेन पेपर उठाओ, एनालाइज करेंगे हम एक एक करके सैम्पल पेपर, क्योंकि सैम्पल पेपर के ही बेसिस पे तुम्हारा मेन सीबीएसई बोर्ड का पेपर रहेगा। ठीक है, तो आज हम क्या डिस्कस करें जो रिसेंटली पब्लिश हुआ है सैम्पल पेपर 2022-23 का, वो याद रखो कोड है तुम्हारा बायोलॉजी का 044। चलो, तो पेपर तो अभी भी 70 मार्क्स का है, देख सकते हो, मतलब 30 मार्क्स का इंटरनल है या प्रैक्टिकल है, पर प्रैक्टिकल में भी एक्सटर्नल आएंगे या आएंगी, तो वो तो प्रैक्टिकल हुआ, वाइवा हुआ उसके बेसिस पे। तो 70 मार्क्स का थ्योरी पेपर है। अब इस 70 मार्क्स के थ्योरी पेपर में सेक्शंस चेंज किए गए, चेंज किए गए मतलब टोटल कितने सेक्शंस दिए गए अगर देख सकते हो, टोटल तुम्हारे पास 5 सेक्शंस है। पहला सेक्शन है 1 मार्कर का, बेसिकली ये सारे के सारे एमसीक्यू हैं इसमें, एमसीक्यू यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। इन्हीं 1 मार्कर में तुमको असर्शन रीजन में मिल जाएंगे, मतलब सीधा सीधा जो हम एंट्रेंस एग्जाम में एबीसीडी के ऑप्शन में से कुछ चूज करना रहता है वो वाले ऑप्शंस है। ठीक है, अच्छा कितने क्वेश्चन है इसमें, 16 क्वेश्चन है, ये याद रखना है। ठीक है, मतलब 16 क्वेश्चन तो सीधे सीधे 1 मार्कर है, जहां पे तुमको एबीसीडी में से कोई एक करेक्ट आंसर होगा। अब इन सेक्शन ए में तुमको मिल जाएगा जैसे कि मल्टीपल चॉइस तो है, पर बहुत सारे सीक्वेंस नहीं रहते, ऑर्डर जमे हुए रहते, वो मैच the following हो गए, असर्शन रीजन हो गए, वो सारे इसी वाले सेक्शन में मिलेंगे। फिर दूसरा सेक्शन है तुम्हारा 2 मार्कर का, जिसमें है 5 question, very short type answer. ठीक है, 1 लाइन या 2 लाइन में आंसर खत्म हो जाएगा। फिर आते हैं हम 3 मार्कर वाला, जिसमें है सेक्शन सी, मतलब सेक्शन सी है 3 मार्कर वाला, जिसमें है टोटल 7 क्वेश्चंस, जिसमें अराउंड अराउंड तुम्हारा अगर मैं वर्ड वाइज लेंथ देखूं, वापस बायोलॉजी है, साइंस है, वर्ड वाइज लेंथ डिसाइड नहीं होती, की वर्ड्स इंपॉर्टेंट रहते हैं, वो वर्ड लिखोगे मार्क्स मिल जाएंगे। बट अगर फिर भी मैं बोलूँ कि कितना लिखना है 3 मार्कर में, तो अराउंड अराउंड 50 वर्ड्स तक सफिशिएंट रहेगा, एक या इत, इतना पैरा सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है। ठीक है, आओ सेक्शन डी पे। अब ये क्या है, ये केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है जो है 4 मार्क्स के। ठीक है, अच्छा इंटरनल चॉइसेस दी रहेंगी हर इसमें। आ, और आखिरी वाला जो सेक्शन ई है उसमें तीन क्वेश्चन है पांच मार्क, यानी कि सीधा सीधा पंद्रह मार्क। तो देखो अभी तो मैं डिस्कस कर रही हूँ पेपर स्टार्टिंग से, पर मैं ये सजेस्ट करूंगी कि जो इतना पांच मार्क वाला क्वेश्चन सेक्शन है, जब तुम बोर्ड में जाओ या जब मॉक टेस्ट लगाने स्टार्ट करो तो मैं ये सजेस्ट करूंगी कि सबसे पहले भैया जो सबसे बड़े मार्क्स वाला क्वेश्चन रहता है उसको सॉल्व करो, क्योंकि बात समझो जो पहला वाला सेक्शन है उसमें सिर्फ एबीसीडी लिखना है बस, बाकी कुछ नहीं करना है। पर इसमें तुम्हें पांच मार्क के तीन क्वेश्चन है, मतलब पंद्रह मार्क का सीधा सीधा ये सेक्शन हो गया। तो ये सेक्शन तो बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके जाना है, कुछ भी मिस आउट नहीं करना है। उसके बाद तुम सॉल्व करो सेक्शन डी, फिर सॉल्व करो सी, फिर बी करो, फिर ए करो, क्योंकि ए देखो एमसीक्यू है, सिर्फ वन वर्ड लिखोगे अपना काम बन जाएगा, ठीक है। तो स्मार्टली काम करना है। अभी मैं भले डिस्कशन कहाँ से करूंगी, सेक्शन ए से ही करूंगी, पर मैं ये सजेस्ट करूंगी क्योंकि पेपर बायोलॉजी का लेंदी होता है, लंबा होता है, कुछ ना कुछ छूट जाता है, तो ट्राई करो अगर छूटना ही है, वैसे तो कुछ छूटना ही नहीं चाहिए, टाइम मैनेजमेंट इतना अच्छा होना चाहिए, पर फिर भी हम अपने छूट चांसेस छूटने के कम करने के लिए हम क्या करेंगे, क्वेश्चन पेपर को रिवर्स साइड से सॉल्व करेंगे। रिवर्स साइड से बिल्कुल सॉल्व कर सकते हो, लिखा रहता है वहां पे कि सीक्वेंस वाइज सॉल्व करना, ऐसा कुछ नहीं है। रिवर्स से सॉल्व करो, बस उसका सीक्वेंस मत बिगाड़ना। मतलब जब अपना पेपर सॉल्व करो तो ऊपर मेंशन कर देना कि सेक्शन ई सॉल्व कर रहे हो, फिर उसके जो भी क्वेश्चंस रहेंगे 31, 32, 33 जो भी है, तो उनको सीक्वेंस में मेंटेन करना, ठीक। चलो अब बताया उन्होंने कि ओवरऑल चॉइस नहीं है, बट हाँ इंटरनल चॉइसेस दी रहेंगी। जैसे दो केस स्टडी है तो उसमें से एक के आ, मतलब जो तीन के आ, दो केस स्टडी दी है तो दोनों में ऑप्शन दिया रहेगा, या फाइव मार्कर के इंटरनल ऑप्शंस दिए रहेंगे, ठीक। उसके बाद अल्टरनेटिव्स है क्वेश्चन में, वो तुमको चूज करना है। उसके बाद देखो वो कहा था ना कि हर डायग्राम में मेंशन नहीं करेंगे, क्या लिखा है, वेर एवर नेसेसरी, मतलब जहां जहां भी जरूरत पड़े या तुमको लगे जरूरत है प्लीज डायग्राम ड्रॉ करके आओ। तो डायग्राम हम ड्रॉ करेंगे पेंसिल से, शार्प पेंसिल से, सारी लेबलिंग मार्क करेंगे अपने right hand side, straight line draw करके मार्क करके आएंगे, ठीक। चलो तो इसी से हम सबसे पहला सेक्शन डिस्कस करने जा रहे हैं, सेक्शन ए जो है सिक्सटीन मार्क का, क्योंकि every question carry one mark, ठीक। तो एमसीक्यू है तो वही पैटर्न वही रहेगा, क्या करेंगे, कीवर्ड को करेंगे अंडरलाइन। अब तुम्हारे दिमाग में बोलोगे मैम पर हम कुछ अंडरलाइन तो कर नहीं सकते क्वेश्चन पेपर में, वो चीटिंग के अंडर आ जा सकता है। हाँ बिल्कुल, तो बस ध्यान से पढ़ो और एक काम कर सकते हो कि ये चीज़ अगर बहुत जल्दी क्लिक करना है तो जो तुम्हें आंसर शीट मिलती है उसका जो आखिरी वाला पेज है उसके ऊपर टॉप पे लिख दो रफ वर्क, और जो जो तुम पढ़ते जा रहे हो लिखते जाओ, ठीक। चलो, An infertile couple was advised to undergo in vitro fertilization with doctor. ठीक है, इनफर्टाइल कपल है, हो सकता है कंसीव होने में प्रॉब्लम हो रही हो, फर्टिलाइजेशन नहीं हो पा रहा हो, ठीक है, इसलिए डॉक्टर ने क्या सजेस्ट किया कि क्या किया जाए, in vitro fertilization. In vitro fertilization का मतलब ओवम लिया जाएगा डोनर से या जो भी पेरेंट्स बनना चाहते हैं वो कपल से, ओवम स्पर्म बाहर फर्टिलाइजेशन किया जाएगा, और अब फर्टिलाइजेशन बन जाने के बाद क्या बनेगा, जाइगोट। अब जाइगोट को ट्रांसफर किया जाएगा, या तो जाइगोट ट्रांसफर होता है या तो उसको कुछ पर्टिकुलर स्टेज तक डेवलप होने देते हैं, फिर जैसे एट टू सिक्सटीन स्टेज में डेवलप हो गया फिर उठा के इम्प्लांट कर देते हैं, ठीक। अच्छा, अगर इम्प्लांट कर रहे हो तो इम्प्लांटेशन वाली स्टेज पे इम्प्लांट करना पड़ेगा यूट्रस में। पर अगर फेलोपियन ट्यूब में कर रहे हो तो फेलोपियन ट्यूब में जाइगोट के फॉर्म पे भी हम ट्रांसफर किया जा, हम ट्रांसफर कर सकते हैं, या फिर जो six to eighteen cell of stage है जिसमें ब्लास्टोमियर डिवाइड करे सिक्स टू एटीन स्टेज में आ चुके हैं, तो उसमें भी हम ट्रांसफर कर सकते हैं किसमें, फेलोपियन ट्यूब में। फिर वो और खुद क्लीवेज करेगा, डिवाइड करेगा, कन्वर्ट होके ब्लास्टोसिस्ट में कन्वर्ट होके खुद ही आ जाएगा, इम्प्लांट कर लेगा किसमें, यूट्रस की एंडोमेट्रियम लाइनिंग पर। ठीक, याद आ गया, आगे पढ़ लेते हैं। Out of the option given below select the correct stage for transfer to fallopian tube for successful result. अभी हमने बोला कि सक्सेसफुल रिजल्ट कराना है फेलोपियन ट्यूब में, <clears throat> यूट्रस नहीं बोला है, फेलोपियन ट्यूब बोला है। तो फेलोपियन ट्यूब के लिए या तो जाइगोट में डायरेक्ट जो जैसे ही फर्टिलाइजेशन हो गया जाइगोट को उठाया और रख दिया फेलोपियन ट्यूब में, बिल्कुल ये भी कर सकते हो। या फिर मैंने क्या बोला कि जो ब्लास्टोमियर क्लीवेज करना स्टार्ट कर रहे हैं, फिर सेल्स वन सेल का टू सेल, टू का फोर, फोर का एट, एट का सिक्सटीन, तो ये वाली भी जो स्टेज आ रही है उसमें भी बिल्कुल ट्रांसफर किया जा सकता है कहाँ पे, फेलोपियन ट्यूब में। ठीक, पर अगर यूट्रस में इम्प्लांट करवाना है तो ब्लास्टोसिस्ट वाले स्टेज में ही करवाना पड़ेगा। तो यही क्वेश्चन आ गया, चलो देख लेते हैं। तो जाइगोट ओनली नहीं, जाइगोट ओनली नहीं है, जाइगोट है पर ओनली वर्ड नहीं है, तो हटाओ इसे। जाइगोट और early embryo up to eight blastomere, हाँ बिल्कुल बोल सकते हो। Zygote with more than eight blastomere नहीं, zygote with more than eight blastomere और डिवाइड करने, करने लगेगा और हो सकता है वो डिवाइड कर करके ब्लास्टोसिस्ट स्टेज पे भी पहुंच जाए, क्योंकि यहाँ पे बहुत आधा क्वेश्चन दिया हुआ है। और ब्लास्टोसिस्ट ब्लास्टोसिस्ट फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर नहीं होता, कहाँ होता है, एंडोमेट्रियम। अरे उसका काम ही इम्प्लांट करना, तो ये तो क्वेश्चन मतलब ये ऑप्शन ही गड़बड़ हो गया। अच्छा, ब्लास्टोसिस्ट स्टेज, ब्लास्टोसिस्ट फिर से एंडोमेट्रियम लेयर, यूट्रस, यूट्रस की जो एंडोमेट्रियम लेयर वहां पे जाके अटैच होगा। और क्वेश्चन में क्या पूछा है, फेलोपियन ट्यूब, तो ये तो नहीं, तो करेक्ट आंसर क्या है, जाइगोट और early embryo up to eight blastomere stage. हुआ क्लियर? चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। Given below are four contraceptive methods and their mode of action, select the correct match. मतलब ये वही मैच द फॉलोइंग के फॉर्म में, ठीक है, मल्टीपल ऑप्शन दिए। इस टाइप के क्वेश्चंस अच्छे होते हैं क्योंकि हमारा टाइम बचाते हैं। हम यहाँ क्या लगाएंगे, डिडक्शन मेथड। एक ऑप्शन पकड़ो और वो तुम्हें पता है कि इसका 110% यही है, बस उठा के ऑप्शंस में देखने लगो, जहां दिख जाए आधे ऑप्शंस तो वहीं से हट जाएंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। जैसे हमें पता है कॉन्डम, तो कॉन्डम क्या करता है कि फिजिकल बैरियर है, ठीक है, जो सीमेन है उसको ट्रांसफर नहीं होने देता फीमेल की बॉडी में। चलो अब ऐसा कुछ मिलता जुलता होना चाहिए, या वजाइना लिखा हो, ठीक है। चलो देख लेते हैं। Ovum not able to reach fallopian tube, नहीं, कॉन्डम ये नहीं करता। प्रिवेंट्स ओव्यूलेशन, बिल्कुल नहीं। Prevent sperm reaches the cervix, हाँ बिल्कुल बोल सकते हैं, मैंने तो इन टोटल बोल दिया था कि सीमेन, क्योंकि सीमेन में क्या होता है, सेमाइनल फ्लूइड रहता है प्लस स्पर्म्स रहते हैं। अब यहाँ पे उन्होंने डायरेक्ट स्पर्म्स बोल दिए तो वो भी ठीक है। और मैंने बोला था या तो वजाइना बोलो या तो सर्विक्स बोलो, अब क्या, या फीमेल बॉडी, तो ये भी सही है क्योंकि सर्विक्स वापस हमें पता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट है, तो ये तो अब एकदम फिट हो रहा है। आखिरी में देख लेते हैं, सीमेन कंटेन नो स्पर्म, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, स्पर्म होते हैं बस स्पर्म पहुंच नहीं पाते क्योंकि फिजिकल बैरियर है। तो इतना तो क्लियर हो गया कि एक ऑप्शन क्या आना चाहिए, थ्री आना चाहिए, ठीक। चलो अब लगाते डिडक्शन मेथड। देखो मैंने अभी बाकी ऑप्शंस देखे भी नहीं है, ठीक है। तो ए का क्या होगा, थ्री होगा। चलो देख लो, ए का वन नहीं, ए का टू नहीं, ए का थ्री हाँ बिल्कुल सही, और ए का फोर नहीं। अब देखो मैंने सिर्फ एक ऑप्शन सॉल्व किया है और मेरे को आंसर मिल गया जो है ए का सी वाला ऑप्शन, ए का थ्री, बी का फोर, सी का टू और डी का वन। तुम्हारा टाइम बच गया। अब क्या करोगे जल्दी बताओ, अब कुछ नहीं करोगे, एक बार जो तुम्हारा आंसर मिल गया है उसको वापस काउंटर चेक कर दोगे। तो ए का थ्री एकदम सही है। तो अब बी वेसेक्टॉमी क्या करते हैं, कट कर दी जाती है ट्यूब्स को। तो देख लेते हैं, ovum not able to reach fallopian tube, नहीं, ओव वेसेक्टॉमी याद रखो किसका होता है, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का स्टरलाइजेशन मेथड है, याद करो। ये सब जो है मतलब पिल हो गया, कॉन्डम हो गया, ये सब रिवर्सिबल है। रिवर्सिबल मतलब सिर्फ हम रोक रहे हैं, या तो फिजिकल मेथड से रोक रहे हैं, फिजिकल बैरियर लगा रहे हैं कॉन्डम में। अब यहाँ केमिकल बैरियर, जब तक पिल खाओगे वो चीज रुक जाएगी, जिस दिन पिल छोड़ दिया वापस साइकिल नॉर्मल में आ जाएगी, ठीक। पर वेसेक्टॉमी और ट्यूबेक्टॉमी क्या है, नॉन रिवर्सिबल है, स्टरलाइजेशन मेथड है, याद रखना है। क्या कर रहा है बेसिकली इन दोनों मेथड्स में, ट्यूबेक्टॉमी की बात करें तो ओवम को, ओवम रिलीज तो होता है पर पहुंच नहीं पाता उसकी सही लोकेशन पे, क्योंकि ट्यूब्स ही काट के स्टिच कर दी गई हैं। सेम वेसेक्टॉमी में भी हुआ है, ठीक। चलो देख लेते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग क्या आना चाहिए, वेसेक्टॉमी का फोर आना चाहिए। तो वेसेक्टॉमी का four, semen contain no sperm, हाँ बिल्कुल सही, क्योंकि अगर याद होगा तो वेसेक्टॉमी का वर्ड लिया ही गया है किससे, तुम्हारे वास डिफरेंस से, ठीक है। तो वास डिफरेंस में, वास डिफरेंस तक क्या रहता है, स्पर्म्स ट्रैवल करते रहते हैं। उसके बाद जैसे ही वो ट्रैवल करके मतलब वास डिफरेंस खत्म होता है और फिर उसके बाद क्या होता है, तीनों एसेसरी ग्लैंड स्टार्ट होती है, जिसमें क्या रहता है <clears throat> accessory gland है, सिर्फ ग्लैंड्स बोलेंगे क्योंकि ये सारी तो एसेसरी डक्ट हुई। तो ग्लैंड्स जिसमें आ गई तुम्हारी तीन gland, bulbourethral gland, prostate gland, ठीक है, उस तो ये सारी ग्लैंड्स क्या करती है, अपना अपना सिक्रीशन देती है। उसके कारण ल्यूब्रिकेशन होता है, फ्रक्टोज ऐड होता है, न्यूट्रिशन मीडियम ऐड होता है, ये सारी चीजें होती है, ठीक। अब क्या किया जाता है वेसेक्टॉमी में, इसी ट्यूब को कट करके स्टिच कर दिया जाता है। याद रखो मैंने बोला था स्टरलाइजेशन मेथड है, नॉन रिवर्सिबल है, ठीक। तो अब अभी भी सीमेन प्रोड्यूस होगा, ठीक है, क्योंकि बाकी तीन ग्लैंड्स तो अपना सिक्रेशन दे रही है, पर उसमें क्या नहीं होगा, स्पर्म्स नहीं रहेंगे। तो ये एकदम करेक्ट है क्योंकि स्पर्म को प्रोड्यूस करने वाली या स्पर्म को प्रोड्यूस नहीं, स्पर्म को डिलीवर करने वाली जो पाइपलाइन है उसी को कट करके क्या कर दिया गया है, स्टिच कर दिया गया, ठीक। तो सीमेन तो है बट नो स्पर्म्स। तो अब उसको टेक्निकली देखा जाए तो सीमेन भी नहीं बोल सकते क्योंकि semen is equal to sperm plus seminal fluid. अब यहाँ सिर्फ सेमाइनल फ्लूइड है, स्पर्म्स तो है ही नहीं, ठीक है। तो ये एकदम करेक्ट है, तो बी का फोर एकदम सही है।
चलो डिडक्शन मेथड से हमने और क्या देखा था कि सी का टू आना चाहिए, देख लेते हैं। सी है पिल का टू, प्रिवेंट ओव्यूलेशन, हाँ बिल्कुल सही, मेडिसिन खा ली, अब ये पिल सारे क्या रहते हैं, हार्मोन ही तो रहते हैं, जैसे ही हार्मोन वाली पिल खा ली तो हो सकता है ओव्यूलेशन प्रोसेस रुक जाए, ठीक, सही है। और आखिरी बचा तुम्हारा ट्यूबेक्टॉमी जिसका वन है। अब ट्यूबेक्टॉमी में भी फेलोपियन ट्यूब को कट कर दिया गया, तभी तो नाम है ट्यूबेक्टॉमी, क्योंकि फेलोपियन ट्यूब ट्यूब से वर्ड लिया गया है ट्यूबेक्टॉमी, ठीक है। तो अब कट कर दिया गया और कट की वजह से ओव्यूलेशन तो हुआ, एम्पुला एम्पुलरी वाले रीजन में ओवम आया भी, पर ओवम आने से पहले उसको कट करके स्टिच कर दिया गया, तो फेलोपियन ट्यूब तो है पर वहां पे ओवम नहीं है, तो ovum not able to reach fallopian tube, ठीक। चलो तो ये करेक्ट हुआ डिडक्शन मेथड से, ठीक है। देखो इसलिए फायदा रहता है ना, कम टाइम में फटाफट, और कुछ लिखना तो, लिखना तो है नहीं। अब देखो मैं ये सजेस्ट करूंगी कि अगर तुम एंड मोमेंट पे ये वाला सेक्शन सॉल्व कर रहे हो, इन केस आखिरी में सॉल्व कर रहे हो, टाइम बिल्कुल नहीं है, तो प्लीज क्वेश्चन नंबर टू डालो और सिर्फ अगर सी भी लिख के आओगे ना, सिर्फ इतना सी भी लिख के आओगे तो भी सही है, ठीक है। टाइम है तो फिर ये पूरा ऑप्शन लिखना स्टार्ट करना, ठीक है, पर अगर सी लिखोगे तो भी वो कंसिडर करते हैं। चलो आगे मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। Which of the following amino acid residue will constitute the histone core? याद रखो हिस्टोन क्या है, एक प्रोटीन है। कैसा प्रोटीन है? बेसिक प्रोटीन है। क्यों बेसिक प्रोटीन है? क्योंकि वो बेसिक अमाइनो एसिड का बना हुआ है। दो बेसिक अमाइनो एसिड हम पढ़ चुके हैं एनसीईआरटी में एज it is, कौन कौन से? लाइसिन और आर्जिनिन। अब ये ये पॉजिटिवली चार्ज ही क्यों लिए गए? क्योंकि हमारा डीएनए क्या है? Negatively charge. डीएनए नेगेटिव किसके कारण है? क्योंकि उसमें कौन सा ग्रुप है? फॉस्फेट ग्रुप। याद आया? तो ये तो एकदम स्ट्रेट स्ट्रेट क्वेश्चन हो गया कि बताओ हिस्टोन जो है वो पॉजिटिव चार्ज या बेसिक नेचर में क्यों है? क्योंकि एक प्रोटीन, प्रोटीन किसका बना रहता है? अमीनो एसिड्स का बना रहता है। अब जिस प्रोटीन में अमीनो एसिड अगर बेसिक यूज करोगे तो उसका नेचर क्या हो जाएगा? बेसिक हो जाएगा। कौन से अमीनो एसिड से मिलकर बना है हिस्टोन का कोर? Lysine and arginine. हुआ क्लियर? चलो क्वेश्चन नंबर फोर पे मूव करते हैं। Evolutionary convergence is development of, अब याद करो एवोल्यूशनरी कन्वर्जेंस दो टाइप के तुमने एवोल्यूशन पढ़े थे, डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट। डाइवर्जेंट में क्या होता था? कॉमन एंसेस्टर रहता था और अलग अलग जगह चले जाते थे, मतलब स्ट्रक्चर सेम है, फंक्शन सब सब के अलग है। Divergent evolution, divergent evolution result था होमोलोगस ऑर्गन का, ठीक है। ओरिजिन सेम है, जैसे मेरे हाथ एक चमगादड़ के हाथ मतलब फोर लिम्ब, ठीक है, चीता के फोर लिम्ब, अब सबका ओरिजिन तो सेम है, यहाँ पे सेम बोन, यहाँ पे सेम बोन, यहाँ पे सारा सेम बोन स्ट्रक्चर, बट सबके फंक्शन अलग अलग। मैं लिखने का काम कर रही हूँ, बैट उड़ने का काम कर रहा है, व्हेल में जो फोर लिम्स है वो फिन्स में डेवलप हो चुके हैं, चीता में रनिंग करने का काम कर रहा है। तो जो होमोलोगस ऑर्गन है वो डाइवर्जेंट एवोल्यूशन कॉज करते थे, और एनालोगस ऑर्गन जिसमें क्या है, स्ट्रक्चर अलग अलग है पर फंक्शन कॉमन है, वो क्या करता था? कन्वर्जेंट एवोल्यूशन। मतलब बोल सकते हैं कन्वर्जेंट में सबका फंक्शन कॉमन है, अलग अलग ओरिजिन से आए हैं वो, ठीक है, या अलग अलग स्ट्रक्चर से आए हैं वो, ठीक। चलो देख लेते हैं। <clears throat> अच्छा, जैसे एक एग्जाम्पल, जो स्ट्रक्चर वाइज अगर देखा जाए ऑक्टोपस की आंख और हमारी आंख, ठीक है, स्ट्रक्चर वाइज दोनों अलग अलग है पर फंक्शन तो सेम कर रही है, दिखाने का विजन, ठीक। चलो देख लेते हैं। Common set of function in group of differently different ancestry एकदम सही फिट हो रहा है। क्या बोला कि सेम फंक्शन होना चाहिए, उनका ओरिजिन अलग अलग हो सकता है, तो ओरिजिन वर्ड को बोलने की जगह उन्होंने बोल दिया एंसेस्ट्री अलग अलग है, ठीक। आगे और देख लेते हैं क्योंकि दिल है कि मानता नहीं, मानना भी नहीं चाहिए, एक बार देख लेना चाहिए। Dissimilar set of function, dissimilar set है ही नहीं, सिमिलर फंक्शन का सेट है, तो ये इतना वर्ड सुन के ही तुम क्या करो, क्रॉस कर दो। कॉमन सेट ऑफ स्ट्रक्चर नहीं, is closely related group, common set of structure different in function, divergent evolution है, तो ये भी नहीं। डिसिमिलर सेट ऑफ फंक्शन, वापस डिसिमिलर नहीं बाबा, बिल्कुल नहीं, डिसिमिलर नहीं, से कॉमन फंक्शन है और पूरा ओरिजिन अलग अलग है, स्ट्रक्चर अलग अलग है, ठीक। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ तुम्हारा, ए। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। Apis mellifera and are killer bees possessing toxic, toxic important है, बी वेनम, ठीक है, बी वेनम के बारे में बात की गई है कि जो एपिस मेलिफेरा है उसमें टॉक्सिक वेनम होता है, ठीक है। अगर इन केस वापस आ जाओ, अगर स्नेक बाइट होती है वो भी वेनम होता है, करेक्ट, तो एक टाइप का प्रोटीन ही होता है, करेक्ट। अब इतना, इतना टाइम है क्या कि अपनी बॉडी के पास कि उसके अगेंस्ट एंटी वेनम बना सके? नहीं, बिल्कुल टाइम नहीं है। तो शॉर्टकट मेथड क्या होता है कि उसके अगेंस्ट एंटी, उसको एंटीजन जैसे कंसिडर किया जाए तो एंटीबॉडी, रेडीमेड फ्रेश एंटीबॉडी लेनी पड़ेगी। अच्छा, फ्रेश रेडीमेड एंटीबॉडी लेनी पड़ेगी, टाइम नहीं है हमारी बॉडी के पास खुद एंटीबॉडी बनाने का। जब हमारी बॉडी खुद खुद एंटीबॉडी बनाने लगती है तो उसको हम एक्टिव इम्यूनिटी बोलते हैं। तो इतना तो टाइम नहीं है, मतलब पक्का हो गया कि हम कौन सी इम्यूनिटी पे शिफ्ट हो गए, पैसिव इम्यूनिटी पे, ठीक। तो पैसिव तो वर्ड करेक्ट है। Identify the treatment and the type of immunity developed from the given table to treat a person against the venom of this bee. Um, अब यहाँ पे अगर स्नेक भी लिखा रहता तो भी सेम लॉजिक लगता, क्योंकि है तो वेनम दे दिया है, टाइम नहीं है, बॉडी खुद प्रोड्यूस नहीं कर सकती, तो इतना तो क्लियर हो गया कि ये ना, ये एक्टिव तो है नहीं, क्योंकि एक्टिव में खुद बॉडी मेहनत कर रही है और प्रोड्यूस कर रही है, नहीं, बिल्कुल टाइम नहीं, तो हम क्या करेंगे, रेडीमेड एंटीबॉडीज अपने बॉडी में इंजेक्ट कर देंगे। तो ये कैसी हुई, पैसिव। चलो देख लेते हैं रेमेडी और इम्यूनिटी। तो पहले तो बताओ ये किस टाइप की इम्यूनिटी है, पैसिव, तो एक्टिव वाले ऑप्शन ही काट दो। अब बचे तुम्हारे पास दो ऑप्शन, ठीक है। तो इसमें वो पूछ रहे कि जो वेनम है उसमें जो प्रोटीन ऑफ द वेनम लेंगे, मतलब वेनम को ट्रीट करने के लिए उसका प्रोटीन लेंगे कि उसके एंटीबॉडीज लेंगे? अरे बाबा रेडीमेड एंटीबॉडीज लेंगे। ओके, प्री फॉर्म एंटीबॉडी, तो देर से वही तो बोल रही थी, तो करेक्ट आंसर क्या हुआ तुम्हारा, सी। अब यहाँ पे उन्होंने एपिस मेलिफेरा करके पूरा किलर बी का पूरा पैटर्न बनाया, वहां पे स्नेक लिखा रहता तो भी सेम रहता, वहां पे स्कॉर्पियन लिखा रहता तो भी सेम रहता, क्योंकि स्कॉर्पियन का जो पीछे का रहता है ना उसमें भी पॉइजन रहता है। तो किसी भी टाइप के पॉइजन के लिए, बेसिकली पॉइजन यानी वेनम, तो क्या करना पड़ेगा, हम बोलते हैं उसका एंटीडोट है ना, या फिर एंटीडोट मतलब क्या, उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी, पहले से बनी हुई एंटीबॉडी जो एक टाइप की पैसिव इम्यूनिटी है, ठीक। चलो, इसलिए जब भी याद रखो हर पॉइजन अलग अलग डिफर करता है, क्योंकि हर पॉइजन के अकॉर्डिंग एंटीबॉडी का अलग डिजाइन है, याद आया? इसीलिए जब भी कोई सांप काटता है और उस इंसान को डॉक्टर के पास लेके जाते हैं तो डॉक्टर सबसे पहले पूछता है कौन से सांप ने काटा है। अब पता चला करैत ने काटा है और लगा दिया इंजेक्शन, मतलब एंटीबॉडी किसका, नाजा नाजा का, यानी कि कोबरा का, काम नहीं बनेगा। इसलिए अब जब सपोज करो जिसको पता है कि इसका नाम ये है तो वो बता देता है कि ठीक है ऐसा काटा था, फिर भी डॉक्टर इंश्योर कराने के लिए क्या करता है, फोटो दिखाता है, ऐसा दिख रहा था, ऐसा दिख रहा था, क्योंकि वाइपर का पॉइजन अलग है, वेनम अलग है, तो उसकी एंटीबॉडीज अलग होंगी, करेत का वेनम अलग है तो उसकी एंटीबॉडीज अलग होंगी, कोबरा, इंडियन कोबरा की एंटीबॉडीज अलग बनेंगी और किंग कोबरा की अलग बनेंगी, करेत की अलग बनेंगी। तो हर रीजन वाइज अलग अलग स्नेक्स मिलते हैं, उसी अकॉर्डिंग उनकी एंटीबॉडी भी उस एरिया मतलब हॉस्पिटल्स में रखी जाती है। ठीक, चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। इंटरफेरॉन्स, जैसे इंटरफेरॉन्स बोलते क्या याद आता है, अरे वायरस जब भी इन्फेक्ट करता है किसी सेल में तो सेल मरते समय क्या करती है, चिल्लाते जाती है, अरे सुनो गांव वालों, है ना, तो गांव वालों मतलब बाकी बॉडी के सेल्स, कि यहाँ पे मेरे ऊपर क्या हुआ है, वायरस का इन्फेक्शन हुआ है, हमला हुआ है, तो कुछ करो और बच जाओ। याद आई पूरी कहानी? तो इंटरफेरॉन मतलब कब रिलीज होता है, जब वायरस कोई सेल को इन्फेक्ट करता है। ठीक, are most effective in making non-infected cell resistance against, against the spread of which of the following disease in human. अब हमें पता है कि वो वायरस के अगेंस्ट ही है, तो अब देख लो ये जो चार बीमारियां दी है उनमें से वायरस, वायरस कौन सी बीमारी कॉज करा रहा है, वही तुम्हारा आंसर है। पहला एस्केरियासिस, नहीं भैया एस्केरियासिस एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइड के कारण, राउंड वर्म के कारण, वायरस थोड़ी ना है, वो तो वर्म है। अगला रिंग वर्म, अरे रिंग वर्म वर्म नहीं है, रिंग वर्म क्या है, एक फंगल डिजीज है, ठीक है, भले वो वर्म लग रहा है क्योंकि दांत खात खुजली बोलते हैं, वो ऐसे वर्म जैसे से गोल दांत जैसा बना देता है, पर वर्म नहीं है, वो क्या है, एक फंगल इन्फेक्शन है। नहीं, हमें तो वायरस चाहिए, वायरल इन्फेक्शन। अमीबियासिस नहीं, प्रोटोजोअन है ये तो बिल्कुल नहीं। आखिरी क्या है, एड्स। अब एड्स होता किसकी वजह से, एचआईवी वायरस, यानी कि ये। तो करेक्ट आंसर क्या हुआ, इंटरफेरॉन्स किसके अगेंस्ट रेजिस्टेंट दिलवा रहा है, वो है एड्स, क्योंकि एड्स एक वायरस के कारण होता है और इंटरफेरॉन रिलीज ही तब होता है जब वायरस इन्फेक्ट करता है किसी हेल्दी सेल को। ठीक, चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। Which of the following water sample in the given in the table given below will have higher concentration of organic matter. Organic matter यानी कि बेसिकली पोल्यूशन, ठीक है, पॉल्यूटेड वाटर, क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर मतलब वो मैटर जो डेफिकेशन से या हमारे घर के सीवेज से या बाथरूम से, वॉशरूम से निकला है और कलेक्ट होके गया है, तो उस वजह से ऑर्गेनिक मैटर का कंटेंट बहुत ज़्यादा हो गया। इसी ऑर्गेनिक मैटर का ब्रेकडाउन करने के लिए सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में जो सेकेंड स्टेप होती है जिसको हम बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट बोलते हैं, वो बेसिकली और कुछ नहीं बल्कि इस ऑर्गेनिक मैटर का ही डिग्रेडेशन कराती है। कैसे?
एरोबिक बैक्टीरिया को डाला जाता है पूरे प्लांट सेकेंडरी ट्रीटमेंट वाले स्टेज पे, जहां पे और साथ में एयर को भी इनकॉर्पोरेट किया जाता है। तो एरोबिक बैक्टीरिया एयर का यूज करके जो भी ऑर्गेनिक मैटर है, अब बैक्टीरिया का वो ऑर्गेनिक मैटर क्या है, खाना है, तो उसको तोड़ेगा। तो सीधा सा लॉजिक है, जितना ज्यादा ऑर्गेनिक मैटर रहेगा उतना ज्यादा बैक्टीरिया को क्या लगेगा, ऑक्सीजन लगेगा, तो उतनी ज्यादा उस पर्टिकुलर वाटर सैंपल की क्या बन जाएगी, BOD, biological oxygen demand. Means जितना ज्यादा बीओडी, क्योंकि बीओडी ज्यादा क्यों लग रहा है, क्योंकि ऑक्सीजन ज्यादा लग रहा है। ऑक्सीजन ज्यादा क्यों लग रहा है, क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा है। ये ऑर्गेनिक मैटर मतलब क्या, बेसिकली जो भी घर से सीवेज निकला है, है ना, वॉशरूम से जो भी कचरा निकला है नहाते समय, वॉशरूम जाते समय, यूरिनेशन का, फिर उसके बाद आ, आ, ये सारा जितना भी ये सारा कलेक्ट होके कहाँ जा रहा है, सीवेज में ही जा रहा है, ठीक। तो सीधा सा लॉजिक हुआ, कौन सा, अब उन्होंने पूछा कि बताओ कौन सा वाला चार ऑप्शन में से सबसे ज्यादा ऑर्गेनिक मैटर होगा, तो ऑर्गेनिक मैटर सबसे ज्यादा वहां होगा जहां पे या तो हम बोल सके बीओडी का लेवल बहुत ज्यादा हो, या तो बैक्टीरियल ग्रोथ बहुत ज्यादा हो चुकी हो, पर बैक्टीरियल ग्रोथ से ज्यादा करेक्ट है बोलना बीओडी का लेवल ज्यादा हो, ठीक, और वो जो पानी जो सबसे ज्यादा पोल्यूटेड हो, ठीक है। चलो देख लेते हैं। Sample A, level of pollution, अरे पोल्यूशन तो हाई होना चाहिए, लो से कैसे पता चलेगा कि और ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा है। तो यहाँ पे देख सकते हो हाई हाई, ये लो वाले हाई हाई नहीं, हाई है पोल्यूशन लेवल, ये भी हाई है पोल्यूशन है, तो लो वाले तो कट गए, ठीक। अब पूरा डिसाइड किसके हो गया, मतलब ये तो हट गए। अब यहाँ पे बीओडी लेवल हाई और बीओडी लेवल लो, उन्होंने ऑर्गेनिक मैटर पूछा है, ऑर्गेनिक मैटर का कंफर्मेशन कौन देता है, बीओडी ही देता है। वापस मैंने बताया क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर यानी कि वो मैटर जो एक लिविंग सेल प्रोड्यूस कर रहा है। जैसे हम लोग वॉशरूम्स बनाते हैं तो जो सुबह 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 नहीं, सब लोग अलग अलग टाइम पे भी कर सकते हैं, क्यों सुबह सुबह बोले, हाँ तो सुबह सुबह जो डेफिकेशन करते हैं, ठीक है, फिर कुछ लोग पूरे टाइम पे मिक्चुरेशन करते रहते हैं, ठीक है, अब या फिर यूरिनेशन करते रहते हैं, तो वापस ये सारा कहाँ कलेक्ट हो रहा है, उसी सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में। बनाया तो एक ऑर्गेनिक इंसान, मतलब ऑर्गेनिक नहीं बनाया तो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं है ना, तो इसलिए ऑर्गेनिक। और इसका इसको डिग्रेड करने के लिए कौन चाहिए, बैक्टीरिया चाहिए, ठीक। बैक्टीरिया को इसको डिग्रेड करने के लिए क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। इसलिए ऑक्सीजन, जिस भी सैंपल की ऑक्सीजन डिमांड सबसे ज्यादा है तो वहां पे ऑर्गेनिक मैटर सबसे ज्यादा है, तो ये तो हाई होना ही चाहिए। ये लो का मतलब है ऑर्गेनिक मैटर है ही नहीं, बाकी कुछ पॉल्यूशन होगा, ठीक। तो अगर इसमें से भी हम इन दोनों को देख के किसमें डिसाइड करना है कि क्या ज्यादा होना चाहिए, तो बीओडी लेवल, बाकी तो सब हटाई दो, ठीक। चलो तो देख लेते हैं आंसर क्या है, तो आंसर आया ए। तो सबसे पहले अगर मेरे को डिसाइड भी करना है तो मैं ये बोलूंगी उसको देखने से पहले ये देख लो, तो ये तो हाई होना चाहिए, ठीक है, बाकी लो वाले ऑप्शंस हटा दो। उसके बाद सिंस ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा है तो वो पॉल्यूशन लेवल भी हाई ही बोलेंगे, लो नहीं बोलेंगे। तो देख लो दो ही ऑप्शन बचे, तो ये लो हट जाएगा ऑटोमेटिक, सिर्फ हाई बच जाएगा, ठीक। चलो मूव करते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। The figure below show the structure of a plasmid, ठीक है, एक प्लाज्मिड PBR 322 दिया है।
और इसमें B H M balm H one वाली साइट दी है। अब हमको पता है कि ये एक ऐसी साइट है, क्लोनिंग साइट है कि अगर इस जगह हमने कुछ इंसर्ट कर दिया तो इसी जगह पे टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन है, तो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन हट जाएगा क्योंकि इस जगह पे हमने क्या कर दिया, इंसर्ट कर दिया अपना फॉरेन डीएनए, तो उस वजह से ये जो पहले से जीन प्रेजेंट था वो इनएक्टिवेट हो जाएगा, तो ये टेट्रासाइक्लिन जीन काम करना बंद कर देगा। और इस पर्टिकुलर ई कोलाई को या इस पर्टिकुलर जो बैक्टीरिया है उसका अगर कल्चर मैंने एक ऐसे सैंपल में कर दिया जहां पे टेट्रासाइक्लिन है, तो सिंस इस प्लाज्मिड, ये जो बैक्टीरिया है जिसके पास ये प्लाज्मिड है उसके पास टेट्रासाइक्लिन वाला जीन नहीं रहा, पहले था अब नहीं, क्यों रहा? क्योंकि इसी जगह पे क्या कर दिया, इंसर्शन कर दिया, किसका, फॉरेन जीन का, ठीक है, उस वजह से ये काम करना बंद कर दिया। इसी को हम क्या बोलते हैं, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। सिंस अब इसी को हम अगर ग्रो करने लगे कल्चर में तो, और उसके बाद अगर हमने उस कल्चर में टेट्रासाइक्लिन डाल दी एंटीबायोटिक, ठीक है, तो ये बैक्टीरिया मर जाएगा, कोई ग्रोथ दिखेगी नहीं क्योंकि उसके पास उसके अगेंस्ट, टेट्रासाइक्लिन के अगेंस्ट रेजिस्टेंस नहीं है। पर वही उसके पास किस चीज का रेजिस्टेंस रहेगा, एम्पिसिलिन का, क्योंकि अभी भी एम्पिसिलिन वाला जीन एज it is रखा हुआ है। याद रखो, तुम लोग पढ़ चुके हो या आगे पढ़ोगे, अगर नहीं पढ़ा है तो ठीक, अ, नहीं, नहीं पढ़ा है तो बता रही हूँ, पढ़ा है तो अच्छी बात है, याद कर लो। प्लाज्मिड है, ये एक्स्ट्रा सर्कुलर डीएनए है, किसका, बैक्टीरिया का, ठीक है। क्या नाम है इस वाले, इसका जो पिक्चर में दिया है पीबीआर 322। यहाँ पे इस प्लाज्मिड में दो तीन साइट्स होती हैं, ठीक है, जैसे ओराई हो गई, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, ठीक है, आर आर ओ पी हो गई जो, अ, कॉपी नंबर कंट्रोल करता है। उसके बाद दो, अ, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन वाली साइट हो गई, इसमें हुआ एम्पिसिलिन टेट्रासाइक्लिन। रेजिस्टेंट वाला जीन का मतलब क्या है कि सपोज करो इसको हटा दो अभी, ठीक है, अगर इस बैक्टीरिया को उठाया जिसके पास दो जीन्स हैं, एम्पिसिलिन रेजिस्टेंट जीन और टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन, are लिखा है ना ऊपर छोटा आर, तो वो मतलब रेजिस्टेंट। अगर इसको उठा के मैंने एक ऐसे कल्चर में ग्रो किया जिसमें मैंने दो एंटीबायोटिक्स डाली, एम्पिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन, तो इस बैक्टीरिया को कुछ नहीं होगा क्योंकि उसके पास उन दो दवाइयों के अगेंस्ट या उन दो एंटीबायोटिक्स के अगेंस्ट लड़ने की कैपेसिटी है। और वो कैपेसिटी कहाँ से आई, क्योंकि इस डीएनए के पास वो जीन्स थे। हुआ क्लियर? अब मैं क्या बोल रही हूँ कि अगर इसी जगह पे मैंने कुछ और इंसर्ट कर दिया, क्यों इंसर्ट करूंगी, क्योंकि वहां पे क्या है, क्लोनिंग साइट है जहां पे मैं अपना चॉइस ऑफ डीएनए इंसर्ट कर सकती हूँ। अगर मैंने इंसर्ट कर दिया तो जो पहले से चीज प्रेजेंट थी वो अब हट जाएगी, वो इनएक्टिव हो जाएगी, वो काम करना बंद कर देगी। सिंस वो काम करना बंद कर देगी, बंद कर देगी और अब इस अगर मैंने बैक्टीरिया को उठाया और कल्चर में डाला और उसमें ग्रो कराने लगी और उसमें मैंने एंटर क्या कर दिया, टेट्रासाइक्लिन दवाई डाल दी, एंटीबायोटिक डाल दी, तो सिंस पहले था उसके पास रेजिस्टेंस जीन, अब नहीं है, सिंस नहीं है तो ये क्या हो जाएगा, ये बैक्टीरिया मर जाएगा या ग्रो ही नहीं हो पाएगा। हुआ क्लियर?
चलो पहली लाइन समझ ली, अब देखते हैं। A foreign DNA was ligated at BAM H1 site, मतलब इस जगह पे फॉरेन डीएनए को इंसर्ट किया गया, ठीक। The transform, the transformants, मतलब जिसमें ये जीन चला गया या जो फॉरेन डीएनए चला गया, वह grown in a medium containing antibiotics tetracycline and ampicillin. मतलब अब उन्होंने इसको कैसे कल्चर में ग्रो किया, जिसमें दोनों रेजिस्टेंस जीन, दोनों दवाइयां थी, ठीक है। एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक में कौन कौन सी थी, एम्पिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन। अब देखो इसके पास एम्पिसिलिन के अगेंस्ट तो रेजिस्टेंस है, मतलब कितना भी एम्पिसिलिन डाल दो ये तो बोलेगा मैं तो ग्रो होके दिखाऊंगा क्योंकि मेरे पास उसका रेजिस्टेंस पहले से है, पर टेट्रासाइक्लिन में वो ग्रो नहीं हो पाएगा क्योंकि क्या हुआ, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन, ठीक। और इसी जगह पे हमने क्या कर दिया था, फॉरेन जीन डाल दिया था, उस वजह से जो पहला से, पहले से जीन प्रेजेंट था टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन, वो काम करना बंद कर दिया, इसी वजह से ये बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाएगा, ठीक। Choose the correct observation for the growth of bacterial colony from the given table. तो बस अपन को चूज करना है। अब हमें पता है कि किसमें ग्रो करेगा, एम्पिसिलिन में तो ग्रो करेगा। देखो जरा मीडियम ऑफ टेट्रासाइक्लिन, पहले एम्पिसिलिन देख लो जो पता है, इसमें तो ग्रो करेगा, तो नो ग्रोथ वाले तो ऑप्शन हटा दो, दो ऑप्शन बच गए तुम्हारे। और टेट्रासाइक्लिन में नो ग्रोथ होना चाहिए क्योंकि ग्रो ही नहीं कर पाएगा। देखो जरा टेट्रासाइक्लिन में नो ग्रोथ, ग्रोथ नहीं भैया ये तो नहीं हो पाएगा, तो करेक्ट ऑप्शन क्या है तुम्हारा, ऑप्शन डी। हुआ क्लियर इतना? चलो आगे मूव करते हैं। चलो देखते हैं अगला question. Swati has grown a bacterial colony in a culture flask under ideal laboratory condition where the resources are replenished. मतलब बार बार अगर खत्म हो रहे रिसोर्सेज तो बार बार डाल दिया जा रहा है, मतलब हम बोल सकते हैं कि अगर सपोज फूड खत्म हो रहा है तो फूड को ऐड कर दिया जा रहा है, मतलब ऐसी कंडीशन जहां पे रिसोर्सेज अनलिमिटेड है, खत्म ही नहीं होगा। तो मुझे जरा लॉजिक के अकॉर्डिंग बताओ, पॉपुलेशन ग्रोथ कर्व या ग्रोथ कर्व के अकॉर्डिंग दो टाइप के ग्रोथ कर्व हम पढ़ चुके हैं, ठीक है, या आगे अगर नहीं पढ़ा है तो आगे पढ़ोगे। दो टाइप के ग्रोथ ग्रोथ कर्व होते हैं, एक होता है कौन सा, सिग्मोइड वाला, है ना, जो एस शेप का बनता है या रियल ग्रोथ कर्व होता है, या फिर हम बोल सकते हैं उसको कि लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व होता है। दूसरा वाला जे शेप का होता है, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व, ठीक। अब एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व कब बनता है, जब रिसोर्सेज क्या रहे, अनलिमिटेड, और यहाँ तो कंडीशन ही बन रही है अनलिमिटेड की, क्योंकि जैसे ही रिसोर्सेज खत्म होते हैं कॉलोनी में, जो स्वाति है वो डाल देती हैं, ठीक है, जो क्या करती है, नया ग्रोथ सारा जितना भी मीडियम से जो भी चीज़ें खत्म हो रही है, रिसोर्सेज खत्म हो रहे हैं, वो इनकॉर्पोरेट कर देती हैं, ठीक। चलो तो मतलब इतना क्लियर हुआ कि एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व तो होगा। चलो, which of the following equation will represent the growth in this case. तो सीधा सीधा वो इक्वेशन जो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व के लिए पढ़ चुके हो वही तुम्हारा आंसर हुआ। देख लेते हैं अब, where population size is n, birth ratio is b, death ratio, uh, ratio नहीं, birth rate is b, death rate is d, unit time period is t and carrying capacity is k. अब यहाँ जो कैरिंग कैपेसिटी वाला अगर याद करो तो दो टाइप के ग्रोथ कर्व हमने पढ़े थे, एक्सपोनेंशियल और दूसरा वाला सिग्मोइड, ठीक है। तो एक्सपोनेंशियल वाले में तो कैरिंग कैपेसिटी की बात ही नहीं करते, वो सीधे सीधे क्या बोलते हैं कि एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट पे जो हुआ उसका एक इंट्रिंसिक फैक्टर आया और उसका क्या हुआ, पॉपुलेशन साइज। तो सीधा सीधा है, ये कुछ ज़्यादा लॉजिक सिर्फ एक वर्ड से लॉजिक लगाओगे और आंसर निकल आएगा। तो इसका करेक्ट आंसर देख लो क्या है, D N upon D T is equal to R N. अब वो जो R N divided by K minus N upon K, वो किसका रहता है, सिग्मोइड वाले का रहता है, ठीक। चलो मूव करते हैं आगे, देख लेते हैं question number 10। Sea anemone gets attached to the surface of the hermit crab. The kind of population interaction exhibited in this case. ये as it is example उठा के उन्होंने as it is question बना दिया। वापस तुम्हारी बुक में हमने अलग अलग टाइप के रिलेशनशिप पढ़े थे, जैसे हो गया प्रिडेटरिज्म, जिसमें एक एनिमल को फायदा है एक को नुकसान है। नुकसान क्या बोलना, दूसरा तो गायब ही हो जाता है। अब शेर और हिरण है तो हम बोल सकते हैं शेर को फायदा है क्योंकि वो हिरण को खा रहा है, पर जो बेचारा हिरण या डियर है वो नुकसान, नुकसान तो है पर नुकसान क्या है, वो तो ऊपर ही चला गया, ठीक। अच्छा, दूसरा टाइप का रिलेशनशिप जिसको हम पैरासिटिज्म बोलते हैं, तो पैरासिटिज्म में क्या होता है कि एक को फायदा एक को नुकसान, बट ऑब्वियस जो पैरासाइट है उसको फायदा, नुकसान होस्ट को है। तीसरा हमने टाइप ऑफ रिलेशनशिप पढ़ा था म्यूचुअलिज्म, दोनों, दोनों को फायदा हो रहा है क्योंकि एक कुछ दे रहा है दूसरे में बदला कुछ ले रहा है, ठीक है, मतलब वही है ना जैसे गिव एंड टेक वाला रिलेशनशिप है। अच्छा, फिर जो एक था जिसमें पॉजिटिव, अ, चीज थी और एक था जिसमें नेगेटिव चीज थी, जैसे कमेंसलिज्म की अगर बात करें तो एक ऑर्गेनिज्म को फायदा है दूसरे अनअफेक्टेड है, फर्क ही नहीं पड़ रहा, ठीक है, तुम हो नहीं हो एक जैसा, ठीक। जिसमें तुम पढ़ चुके हो एग्जाम्पल जैसे आ गया सी एनिमोन और हर्मिट क्रैब, तो इस वाले, इस वाले कंडीशन में हर्मिट क्रैब को फायदा है, ठीक है, और सी एनिमोन को कोई उसको क्या यहाँ उगना है वो उग गया, उसके शेल्फ पे उग गया, ठीक है, उसको तो कोई बस जगह चाहिए उगने के लिए, पर वही हर्मिट क्रैब को फायदा, उसका प्रोटेक्शन भी हो रहा है, ठीक है। अगर हर्मिट क्रैब नहीं होता तो सी एनिमोन कोई दूसरी जगह देख लेता, ठीक। सिमिलरली तुम पढ़ चुके हो कमेंसलिज्म का एग्जाम्पल, जैसे हम बोल सकते हैं कि गाय और जो कैटल इग्रेट है, अब गाय तो चल रही है, वो चल चल के घास खा रही है, अब यह अलग बात है कि जब वो चल रही है तो उसके पैरों से जब थोड़ी घास दब रही है तो उससे जो कीड़े वो उड़ के आ रहे हैं और जो कैटल इग्रेट है वो पकड़ पकड़ के खा रही, तो उसको फायदा हुआ, ठीक, पर गाय को तो कोई फर्क ही नहीं पड़ना। और आखिरी वाला है जो एमेंसलिज्म, उसमें एक ऑर्गेनिज्म को फायदा नहीं, एक ऑर्गेनिज्म को नुकसान होता है और एक को तो पता ही नहीं है। जैसे हम पढ़ चुके हैं, अभी ये तुम्हारी बुक में मेंशन नहीं है, पर अगर याद होगा तो उसमें क्या एग्जाम्पल हम दे सकते हैं कि जैसे जो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग है, उन्होंने जब एंटीबायोटिक की डिस्कवरी की थी, पहली एंटीबायोटिक कौन सी थी, पेनिसिलिन। पेनिसिलिन एक्सट्रैक्ट किससे हुई थी, पेनिसिलियम नोटेटम से। तो देखो वो उगा तो रहे थे बैक्टीरिया कॉलोनी, उग गया क्या, एक मोल्ड उग गया, ठीक है, जो था हमारा पेनिसिलियम नोटेटम। अब पेनिसिलियम नोटेटम को थोड़ी ना पता था कि यहाँ बैक्टीरिया उगा हुआ है, वो तो अपना डेली रूटीन के अकॉर्डिंग उससे एक केमिकल रिलीज करने लगा जिसका नाम है पेनिसिलिन। अब जैसे ही पेनिसिलिन बैक्टीरिया की कॉलोनी के आसपास भी आता है, टच करता है, तो बैक्टीरियल की ग्रोथ रुक जाती है, बैक्टीरिया मर जाता।
अब देखो इसमें नुकसान किसका है, बैक्टीरिया का है, कुछ फर्क कुछ तो पड़ ही नहीं रहा क्योंकि वो तो उसको पता ही नहीं कि वो वहां ग्रो हुआ है, वो तो अपना काम कर रहा है, अपना मेटाबॉलिज्म कर रहा है, मेटाबॉलिज्म का बाय प्रोडक्ट है कि पेनिसिलिन रिलीज आउट हो रहा है, ठीक। तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ, एमेंसलिज्म का। तो यही उन्होंने पूछा है कि बताओ एक ऐसा रिलेशनशिप जिसमें एक को फायदा एक को कुछ पता ही नहीं है, तो इसका आंसर क्या हुआ, कमेंसलिज्म हुआ। क्लियर? चलो आगे मूव करते देख लेते हैं question number 11, which of the following food chain is a major conduit for energy flow in terrestrial and aquatic ecosystem. Conduit का मतलब होता है कि रीजन क्या है, ठीक है, मेन रीजन क्या है एनर्जी फ्लो का terrestrial and aquatic ecosystem. As it is तुम्हारी बुक की लाइन है वही उठा के लिख दिया है, तो याद रखो टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम का जो एनर्जी फ्लो हो रहा है वो हो पा रहा है डेट्राइटस के कारण, ठीक है, क्योंकि डेट्रिटिवोर एट the end पूरा टेरेस्ट्रियल सिस्टम इकोसिस्टम शुरू हुआ किससे, प्रोड्यूसर्स से, प्रोड्यूसर्स को खाया किसने, प्राइमरी कंज्यूमर ने, उसको खाया सेकेंडरी कंज्यूमर ने, टर्शरी कंज्यूमर ने, बीच बीच में कोई भी एक स्टेज पे कोई भी ऑर्गेनिज्म मर गया, टर्शरी कंज्यूमर में मर गया, तब वो वापस डिग्रेड हो जाएगा, ऑर्गेनिक मैटर में कन्वर्ट हो जाएगा। वही है वहां पे कौन एक्शन में आएगा, डेट्राइटस या फिर डेट्रिटिवोर्स एक्शन में आएंगे और उस चीज को हम डेट्राइटस बोलेंगे। अब देखो जो एनर्जी स्टार्ट हुई थी सन से एब्जॉर्ब हुई थी, प्लांट्स ने उसको एब्जॉर्ब की, उसको कन्वर्ट की, बनाया, प्रोड्यूसर्स बनाया और फिर ट्रांसफर की, एट the end वो जाके वापस उसी जगह मिल गई। तो ये एनर्जी फ्लो कौन मेंटेन कर रहा है, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में डेट्राइटस। सिमिलरली एक्वाटिक इकोसिस्टम में कौन मेंटेन कर रहा है, ग्रेजिंग। ये तो एज it is sentence है तुम्हारे एनसीईआरटी का, एज it is याद करना है, ठीक। चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number 12, which of the following is an example of ex situ conservation. ये पिछले साल भी आया था क्वेश्चन बोर्ड में, एक्स सीटू इन सीटू का डिफरेंस बताओ, सैंपल पेपर में भी दिया है और तुम्हारे इस साल भी एक्स सीटू इन सीटू पे कोई ना कोई क्वेश्चन रहेगा। एक्स सीटू का मतलब क्या है, उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को हमने उसके नेचुरल हैबिटेट से निकाला और कहीं जाके और दूसरी जगह जाके सेव कर दिया, या तो उसको सेव किया या तो उसके हमने आ, कोई सेल्स को ले लिया ताकि हम इन फ्यूचर उसको सेव कर सकें, ठीक। या फिर अगर आ, या फिर नहीं। और इन सीटू क्या है, उस ऑर्गेनिज्म को उसी के हैबिटेट में सेव करें तो उसको इन सीटू बोलेंगे, ठीक। जैसे इन सीटू के एग्जाम्पल हो गए, रिजर्व्स हो गए, बायोस्फीयर रिजर्व हो गए, नेशनल नेशनल पार्क्स हो गए, सेंचुरीज हो गई। पर वही अगर मैं उस ऑर्गेनिज्म को लेके जा रही हूँ और बोल रही नहीं मुझे ये सर्वाइव नहीं कर पा रहा, थोड़ा मेरे को मेडिकल कंडीशन केयर देनी पड़ेगी इस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म की, फिर जब वो वापस ठीक रहे मैं वापस छोड़ाऊंगी, ठीक है। तो या तो मैं जूस मेंटेन कर रही हूँ, तो जो ये जो सेकेंड प्रोसीजर है वो जू हुआ। जैसे भोपाल का जो नेशनल जू है या फिर नेशनल ओपन जू है, जिसको करेक्ट वर्ड है नेशनल ओपन पार्क है ना, तो है तो वो जू ही पर नेशनल ओपन पार्क है ना, दोनों का मिक्सचर है। तो ये एक टाइप का एक्स सीटू भी है, एक टाइप का इन सीटू भी है। हाँ, पर एक्स सीटू इतने बड़े, इन सीटू इतने बड़े लेवल पे नहीं है क्योंकि वो बहुत छोटे एरिया में कवर्ड है।
अब जैसे शेर हो गए, लायन, शेर हो गए, उसके बाद जो वन विहार भोपाल का है उसका एग्जाम्पल बता रही हूँ, जैसे वहाँ पे बियर भी रखे हुए हैं, ठीक है, उसके बाद टाइगर्स भी है, लायंस भी है, जैगुअर्स भी है। अब ये सारे जो ऑर्गेनिज्म है, मतलब जैगुअर्स तो नहीं है, लेपर्ड है, ठीक है, नहीं तो बोलोगे मैम जैगुअर तो हमने देखा ही नहीं, ठीक है, तो लेपर्ड भी है। तो ये सारे ऑर्गेनिज्म का जो एरिया रहता है उनको सर्वाइव करने के लिए बहुत बड़े बड़ा एरिया रिक्वायर रहता है, बट हो सकता है किसी वजह से वो सर्वाइव नहीं कर पाए, तो यहाँ भी ट्राई किया है उन्हीं के जैसे एनवायरनमेंट मेंटेन करने का, बट एरिया कम है, पर मतलब निकाला तो उनको उन्हीं के हैबिटेट से ना और किसी दूसरी जगह प्लेस किया है। तो ये जो है ऐसी मेथड जिसमें हमने उस ऑर्गेनिज्म को उसके नेचुरल हैबिटेट से निकाला, कहीं और जगह प्लेस किया, तो उसको हम क्या बोलते हैं, एक्स सीटू। और वहीं पे छोड़ रहे कि भैया तुम अपने ही जगह पे रहो, हमने सिर्फ अब ऐसा कर दिया कि कोई बाहर वाला इंसान बेसिकली, क्योंकि इंसान ही सबसे ज़्यादा तबाही मचाता है, इंसान का इंक्रोचमेंट एरिया नहीं रहेगा वहाँ पे, इंसान कोई एक्टिविटी नहीं कर पाएगा, गवर्नमेंट ने ऑर्डर्स दे दिए, तो उसको हम क्या बोलेंगे, इन सीटू, ठीक। तो देख लो, वो पूछ रहे कि बताओ इनमें से कौन सा एग्जाम्पल है एक्स सी टू का, मतलब सीधा सीधा लॉजिक, वहां से ऑर्गेनिज्म को उठाया कहीं और ले गए। अब बोले कि मैम आपने एनिमल्स के केस में तो बता दिया कि जू है, तो प्लांट के केस में बोटानिकल पार्ट्स होते हैं, सीड बैंक्स होती है, उसके बाद क्रायो प्रिजर्वेशन भी एक टाइप का एक्स सी टू है, क्योंकि तुमने उसके सेल्स बचा के रख लिए, गैमीट्स प्रिजर्व करके रख लिए, स्पर्म प्रिजर्व करके रख लिए, कि इन फ्यूचर जब टेक्नोलॉजी, जब साइंस और एडवांस होगा तो हम उसको रिवर्स कर पाएंगे, ठीक। तो देख लेते हैं सेक्रेड ग्रूव। सेक्रेड ग्रूव तो वही एरिया में ही ट्राइबल लोग के द्वारा किया जाता है, मेघालय के हिल्स में, छत्तीसगढ़ में, कर्नाटक में, क्योंकि वहीं के लोग अपने ही एरिया के जो प्लांट्स हैं, अब वो सेक्रेड मतलब उसे कुछ स्पिरिचुअल या रिलीजियस पर्पस रहता है तो सेव करके रखते हैं, पर हुआ तो उनके नेचुरल हैबिटेट में ना, इसलिए हटाओ। नेशनल पार्क्स और बायोस्फीयर रिजर्व तो मैंने बताया ही कि इन सीटू का एग्जाम्पल है, पूछा है एक्स सीटू, सीड बैंक, बिल्कुल सही, सीड को निकाला और ले गए, प्रिजर्व करके रख रहे हैं, तो उसको क्या बोलेंगे हम, सीड बैंक। एक टाइप का क्रायो प्रिजर्वेशन भी हो सकता है या ड्राई स्टोरेज भी कर सकते हैं, ठीक। तो करेक्ट आंसर क्या हुआ, सीड बैंक। चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। तो एक याद रखो, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और तुम्हारा आखिरी सिक्सटीन, ये सब क्या है, असर्शन रीजन। अब जिन लोगों को असर्शन रीजन नहीं आते सॉल्व करना, बता दूं एक छोटा सा तरीका है, बस उसे फटाफट सारे असर्शन रीजन सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। पहली बात समझो असर्शन रीजन है क्या। तो असर्शन में एक असर्शन मतलब एक स्टेटमेंट होता है, फिर दूसरा स्टेटमेंट होता है। अपन को बस ये देखना है कि सबसे पहले पढ़ना है पहला वाला स्टेटमेंट, अगर वो सही लग रहा है तुमको, पढ़ के लग रहा है नहीं सही स्टेटमेंट तो सही है, तो फिर आगे बढ़ो। अगर तुमको लगा कि स्टेटमेंट कुछ भी बकवास लिखा हुआ है, जैसे अगर ऐसा लिखा हुआ पहला स्टेटमेंट कि magnet brains यूट्यूब का एक चैनल नहीं है, ठीक है, अब तुमको पता है ये मैं गलत बोल रही हूँ, ठीक है, और अगर यहाँ लिखा होता है magnet brains यूट्यूब का एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट सही है। जब तुम देखो कि पहला वाला स्टेटमेंट सही है तभी आगे बढ़ो। अगर तुमको लगा कि असर्शन जो स्टेटमेंट लिखा हुआ है सब बकवास है, सब गड़बड़ लिखा हुआ है, तो सीधा सीधे उठा के क्या आंसर मार्क करो, डी मार्क करो, ठीक है। तो उस केस में क्या रहेगा कि assertion is false but R is true. तो देखो तुमको अब तुम ये मत बोलो कि मैम are is false हुआ तो कौन सा ऑप्शन, तो भी यही ऑप्शन आएगा, ठीक है। ये मन में क्वेश्चन आ सकता है मैम ऐसा भी तो हो सकता है कि दोनों स्टेटमेंट गलत हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकता है, पर उन दोनों केस में तुम कौन सा आंसर मार्क करके आओगे, डी, ठीक। पर डिडक्शन मेथड सिखा रही हूँ तो टाइम बचाओ, सीधे से असर्शन पढ़ो और उठा के डी आंसर मार्क करके आ जाओ, ठीक। अब सपोज करो तुमने स्टेटमेंट पढ़ा, तुमको लगा सही है, तो फिर मैं बताती हूँ क्या करना है, लगाना है वर्ड because, उसके बाद अपना खुद आंसर बोलना है। खुद जो आंसर बोला फिर उसके बाद जो रीजन पढ़ोगे वो आंसर भी बोला, और दोनों जो तुमने बोला था और जो तुमने पढ़ा वो सेम मिला, तो तुम्हारा आंसर ऑप्शन क्या हो गया, ए, ठीक। मतलब असर्शन स्टेटमेंट सही है, रीजन स्टेटमेंट सही है, और रीजन सही लॉजिक है असर्शन का, क्योंकि तुमने because करके तुमने वही आंसर बोला था जो लिखा हुआ मिला, ठीक। अगर सपोज करो लिखा हुआ जो मिला है वो जो तुमने बोला था वो नहीं था, ठीक है, अपन because करके बोलते हैं ना कि ये रीजन होगा, तो जो तुमने रीजन बोला वो तुमको नहीं मिला, पर कुछ और लिखा होता पर वो सही था, सही था मतलब वो स्टेटमेंट अकेले में सही था पर उसका सही लॉजिक नहीं था, तो आंसर आएगा तुम्हारा बी। पर तुमने सपोज करो सी वाला ऑप्शन पढ़ा और उसमें कुछ भी बकवास लिखी हुई है, तो आंसर आएगा सी। अब जैसे एग्जाम्पल बता देती हूँ, पहला वाला स्टेटमेंट है, सपोज करो जो असर्शन है, ठीक है, असर्शन में लिखा हुआ है कि वापस वही कि एमबी क्या है, यूट्यूब का एक चैनल है, मैं शॉर्टकट लिख रही हूँ, एमबी यूट्यूब का एक चैनल है, ठीक है। अब ये स्टेटमेंट क्या है, सही है, ठीक है। तब जैसे ही चैनल है लगाया तो मैंने वर्ड लगा दिया because, ये अपने मन में because लगाना है, ठीक है, और बोलना है कि हाँ एमबी एक यूट्यूब का चैनल इसलिए एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, जहाँ पे अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी, स्कूल की, सीबीएसई बोर्ड की तैयारी कराई जाती है, ठीक, ठीक है। और यूट्यूब पे दिखता है हमें एक चैनल, जैसे जब हम सर्च करते हैं तो चैनल का आता है, ऐप भी है, वेबसाइट भी है, तो सब सही है, ठीक है। अब ऐसा जो मैंने बोला वो सब कहाँ लिखा हुआ होना चाहिए, रीजन में लिखा होना चाहिए। वही अगर रीजन में मिल गया तो ठीक है, तो आंसर क्या हुआ, ए। सपोज करो यहाँ लिखा हुआ होता आ, कि यूट्यूब, यूट्यूब एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, ठीक है, प्लेटफॉर्म है या एक फ्री प्लेटफॉर्म है, ऐसा कुछ भी, ऐसा कुछ लिखा रहता। तो अब देखो जो मैंने बोला एमबी यूट्यूब पे एक चैनल है, तो ये तो सही है, पर because में क्या बोलना चाहिए, क्योंकि हाँ जब हम सर्च करते हैं यूट्यूब पे तो वहाँ पे हमें एक चैनल दिखता है, एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, ऐसा कुछ लिखा हुआ होना चाहिए था इस रीज़न में, ऐसा कुछ लिखा है क्या नहीं, पर जो रीज़न लिखा है वो भी सही है कि हाँ यूट्यूब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो फ्री में मिलता है, करेक्ट, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। तो देखो जो मैंने बोला वो यहाँ ऐसा होना चाहिए, और तो रुको थोड़ा कंफ्यूज हो जाओगे तुम लोग, ऐसा समझते हैं एजुकेशनल चैनल है, ठीक है, ऐसा करते एकदम सिंपल सिंपल करते, एजुकेशनल चैनल है, ठीक, एमबी क्या है? एक एजुकेशनल चैनल है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अब जैसे वापस वो क्यों मतलब because मैंने बोला कि क्योंकि यहाँ पे हमें फ्री में वीडियो मिलते हैं, स्कूलिंग से रिलेटेड वीडियो मिलते हैं, किंडरगार्टन से लेके ग्रेड ट्वेल्व तक, फिर उसके बाद एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन के वीडियो मिलते हैं, फिर एसएससी, यूपीएससी, इन सब एग्जाम की प्रिपरेशन के वीडियो मिलते हैं, इसलिए वो एजुकेशनल चैनल है, ठीक। अब ये जो मैंने बोला अगर वो यहाँ लिखा हुआ होता तो आंसर क्या आता? ए आता। पर सपोज यहाँ कुछ और लिखा है कि एमबी यूट्यूब का एक चैनल है, चैनल है, ठीक। अब बताओ जो मैंने बोला कि एमबी एजुकेशनल चैनल क्यों है, क्योंकि उस पर हमें पढ़ाई से रिलेटेड बातें पता चलती हैं, वो सारी अपलोडेड रहती है। तो ये सेंटेंस यहाँ लिखा हुआ होना चाहिए था, पर यहाँ कुछ और लिखा है। क्या लिखा है? एमबी यूट्यूब का एक चैनल है, तो ये स्टेटमेंट भी सही है, पर जो मैंने बोला because करके वो लिखा है क्या? नहीं। तो आंसर क्या आ जाएगा? बी। सपोज करो यहाँ लिखा होता यूट्यूब जैसी कोई चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती, ठीक है, डोंट एग्जिस्ट, ठीक है। सपोज करो रीजन लिखा होता है यूट्यूब एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो हमें तुम अब तुमको पता है कि ये जो लाइन लिखी है वो एकदम गड़बड़ है, गलत, एकदम बकवास लिखी हुई है, तो उस केस में आंसर क्या आ जाएगा? सी, ठीक। और आखिरी वाला अगर ऐसे लिखा रहता कि एमबी एजुकेशनल चैनल नहीं है, तो वो खुद ही स्टेटमेंट गलत होता, तो आंसर आ जाता डी। हुआ क्लियर? तो ये तरीका है, मैंने तरीका बता दिया। चलो इसी तरीके को अप्लाई करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे, असर्शन रीजन। तो हम क्या करेंगे, असर्शन को पढ़ेंगे, वर्ड क्या लगाएंगे, बिकॉज लगाएंगे, उसके बाद हम खुद रीजन बोलेंगे। वही रीजन अगर यहाँ रीजन में लिखा हुआ आया तो आंसर क्या आ जाएगा, ए। नहीं आया, कुछ और लिखा हुआ आया पर सही है, तो आंसर आएगा बी। हमने रीजन पढ़ा, सब कुछ बकवास लिखी हुई है, तो आंसर आएगा सी। और जब असर्शन पढ़ा था वही लगा सब कुछ गड़बड़ गड़बड़ लिखा हुआ है, तो आंसर आएगा डी। हुआ क्लियर? चलो स्टार्ट करते हैं। तो assertion, apomictic embryo are genetically identical to their parent plant. पहले तो बताओ ये एपोमिक्टिक वर्ड आया कहां से? एपोमिक्सिस से आया। एपोमिक्सिस क्या होता है? एक ऐसा डेवलपमेंट हो रहा है किसका? सीड का, विदाउट फर्टिलाइजेशन, मतलब सीड बन गया। याद करो तुम ऑलरेडी पढ़ चुके हो, अलग अलग टर्म्स पढ़ चुके हो, जैसे एपोमिक्सिस हो गया, पार्थिनोकार्पी हो गई, मतलब फ्रूट का फॉर्मेशन विदाउट फर्टिलाइजेशन। अब मैं यहाँ क्या बोल रही हूँ कि सीड का फॉर्मेशन विदाउट फर्टिलाइजेशन, मतलब मेल गैमेट की जरूरत ही नहीं पड़ी, फीमेल नहीं बोला नहीं मैं खुद ही डिवाइड करके सीड बना लूंगी, तो ये क्या हुआ, एपोमिक्सिस, ठीक। तो ऐसा सीड का फॉर्मेशन हो रहा है जिसमें फर्टिलाइजेशन की जरूरत नहीं है। तो ये जो एपोमिक्सिस है वो क्या बोल रहे हैं कि जेनेटिकली आइडेंटिकल रहते हैं पेरेंट प्लांट से। हाँ बिल्कुल आइडेंटिकल रहेंगे, क्योंकि ये तो एक टाइप का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो गया ना, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो हुआ ही नहीं, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन रिजल्ट होता है वेरिएशन का। यहाँ पे जो पेरेंट के ही वेजिटेटिव सेल नहीं, या हो सकता है जनरेटिव सेल हो, पर वो बिहेव कर रहे हैं वेजिटेटिव सेल जैसे, और नया प्लांट बना दिया या नया सीड बना दिया, तो उसको हम क्या बोलेंगे, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो ये जो एपोमिक्सिस है या एपोमिक्टेड जो एपोमाइक्टिड जो एम्ब्रियो है वो जेनेटिकल आइडेंटिकल तो होंगे, क्योंकि वही यही का सेल है। देखो ये तो वही सेम चीज हुई ना, जैसे क्लोन बनाना। सपोज करो मुझे अपना क्लोन बनाना है, तो मैंने क्या किया, यहाँ के सेल लिया, सेल का न्यूक्लियस लिया, एक ओवम लिया। अब यहाँ के सेल के न्यूक्लियस में कितने क्रोमोसोम रहेंगे, 46 क्रोमोसोम रहेंगे, है तो 46। बस एक ओवम लिया, उसका न्यूक्लियस हटाया, अपना न्यूक्लियस डाला, ग्रो करने लगा। जैसे ही एक मोरुला स्टेज तक आया या फिर ब्लास्टोसिस्ट तक आया, तो ब्लास्टोसिस्ट ज़्यादा करेक्ट है, ब्लास्टोसिस्ट में आया, उठा के इम्प्लांट कर दिया, 9 महीने वेट किया, ग्रो होके जो बेबी बाहर आया वो मैं ही रहूंगी एग्जैक्टली, बट मतलब जैसे मैं बचपन में दिखती थी वैसे ही वो छोटा बेबी दिखेगा एग्जैक्टली। बस इतना ही है कि टाइम का बहुत ज़्यादा गैप रहेगा। हाँ, उसका बिहेवियर अलग हो सकता है, पर जेनेटिकली तो वो मेरी ही कॉपी रहेगी, एकदम आइडेंटिकल, सेम टू सेम, बिल्कुल पॉइंट वन का भी डिफरेंस नहीं रहेगा। सिर्फ बिहेवियर का डिफरेंस हो सकता है, क्योंकि बिहेवियर तो एनवायरमेंट से डिसाइड होता है ना, ठीक। तो यही तो एपोमिक्सिस में हो रहा है। फर्टिलाइजेशन तो हुआ नहीं, सीड बन गया। तो ये सीड कहाँ से बना? बेसिकली था जर्म सेल, पर वो बिहेव करने लगा किसके जैसे, वेजिटेटिव सेल के जैसे, और सेम चीज कॉपी हो गई, तो इसलिए बोल सकते कि पेरेंट्स की तरह बिल्कुल दिखता है। तो ये तो एकदम लाइन सही है। तो इतना क्लियर हुआ कि अपना आंसर डी तो नहीं है। अब because लगा के मैंने क्या बोला, क्योंकि इसमें एपोमिक्सिस में क्या होता है, विदाउट फर्टिलाइजेशन सीड का फॉर्मेशन होता है एक टाइप का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, करेक्ट। तो ये जो मैंने बोला ये ऐसा कुछ लिखा हुआ होना चाहिए रीजन में, देख लेते हैं। Apomixis is the production of seed without fertilization, बिल्कुल सही। Without fertilization means is a kind of, अब जो एपोमिक्सिस हुआ is a kind of what, asexual reproduction. और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो जेनेटिकली आइडेंटिकल होते ही है पेरेंट्स से, तो जो मैंने बोला because लगा के वही मेरे को रीजन में मिला, तो आंसर क्या होना चाहिए, ए। हुआ क्लियर इतना? चलो आगे मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पे। When white eyed yellow body Drosophila female were hybridized with red eye brown body male and F1 progeny were intercrossed, F2 ratio deviated from 9:3:3:1। जो टी एच मॉर्गन है, जो क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस है, उन्होंने टी एच मॉर्गन बहुत बड़े फैन थे मेंडल के, तो उन्होंने सोचा कि ठीक है मैं भी एक डाई हाइब्रिड क्रॉस लेता हूँ, पर मैं किसका कौन सैंपल ऑर्गेनिज्म लूंगा, मैं ड्रोसोफिला या फ्रूट फ्लाई लूंगा। जैसे मेंडल ने किसको लिया था, पाइसम सटाइवम गार्डन पी को, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, उन्होंने जेंडर वाइज जो उसके डिस्टिंक्टिव फीचर्स ले लिए, कौन कौन से, आई का कलर और बॉडी का कलर। अब उन्होंने वो दो कैरेक्टर लिए, मतलब बॉडी का कलर और आई का कलर, दो कैरेक्टर हो गए, क्रॉस लगा दिया। अब उन्होंने उनके लॉजिक का अकॉर्डिंग उन्होंने बोला कि जैसे मेंडल ने बोला कि जब एफ टू जनरेशन आएगी तो रेशियो क्या मिलना चाहिए डाई हाइब्रिड का, nine is to three is to three is to one, तो वो भी वही वेट कर रहे थे, पर ऐसा कुछ हुआ नहीं, डिविएट हो गया। क्यों? क्योंकि हो सकता है ये दोनों जो जीन्स है, कौन से, आई का कलर और बॉडी का कलर सेम क्रोमोसोम पे बहुत पास मास प्रेजेंट हो, लिंक्ड हो। लिंक्ड होने की वजह से हाई चांसेस है कि एज it is वही जो जीनोटाइप है वो अगली जनरेशन में आया, रिजल्ट ये हुआ कि सेम फिनोटाइप ऑब्टेन्ड हुआ, मतलब जो अगली ऑफस्प्रिंग्स हुई वो एज इट इज पेरेंट जैसे ही दिखने लगी। बहुत कम चांसेस आया कि कुछ नया रिकॉम्बिनेशन हुआ, क्योंकि रिकॉम्बिनेशन होने के लिए ये नेसेसरी है। क्या नेसेसरी है कि अगर क्रोमोसोम है तो वहां पे जीन क्या होने चाहिए, दूर दूर होना चाहिए। जब दूर दूर रहेंगे तब क्रॉसिंग ओवर या रिकॉम्बिनेशन के चांसेस ज्यादा बढ़ते हैं। पर अगर कोई जीन पास पास में हो तो क्या बोलेंगे हम इनको, जीन को लिंक्ड बोलेंगे। और हाई चांसेस है कि जब ए जीन इनहेरिट हो रहा हो, फ्री में कौन मिल जाएगा, बी जीन मिल जाएगा। इसीलिए जब टी एच मॉर्गन ने ये सारा एक्सपेरिमेंट किया था तो उनको nine is to three is to three is to one का रेशियो नहीं मिला। क्यों? क्योंकि जीन लिंक थे, या इसी को बोलने का दूसरा तरीका, सेम क्रोमोसोम पे बहुत पास पास दोनों जीन सिचुएटेड थे। हुआ क्लियर? ये बिकॉज के बाद का मैंने सारा बोला, तो अब ये जो जितना भी मैंने बोला सब क्या होना चाहिए, या लिखा हुआ होना चाहिए, ठीक। अच्छा, जो ऊपर का लिखा हुआ सही है, हाँ सही है, तो इतना क्लियर हुआ कि ऑप्शन डी तो नहीं है। चलो देख लेते हैं reason. When two gene in a dihybrid are on same chromosome the proportion of parental gene combination is much higher than the non parental type. मतलब पेरेंट्स जैसा रिजल्ट आने के चांसेस बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू नए रेशो क्रिएट होने के। हाँ बिल्कुल सही है। इसीलिए अगर याद करो तुम्हारी बुक में एक डायग्राम भी है, दो क्रॉसेस लिए गए थे, एक में लिंक थे जीन्स, एक में नॉन लिंक थे। तो जिनमें लिंक थे, जो एक क्रॉस था उसमें बहुत ज्यादा 97% कैसा चांसेस था कि पेरेंटल जैसा ही अगले ऑफस्प्रिंग हुए और सिर्फ थोड़ा सा ही डिफरेंस क्रिएट हुआ। वहीं जो क्रॉस भी था वहां पे सिंस जीन दोनों दूर दूर थे तो रिकॉम्बिनेशन हुआ, तो वो रेशियो 97 से 57 पे आ गया, ठीक। तो इसका आंसर क्या हुआ, ए, सही है, सही लॉजिक। चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे। Assertion, functional ADA cDNA gene must be inserted in the lymphocyte at early embryonic stage. हाँ बिल्कुल सही, अगर परमानेंट क्योर चाहिए एडीए का तो उसमें जो फंक्शनल सीडीएनए इंसर्ट करके जो लिम्फोसाइट है अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज पे करना पड़ेगा। अगर अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज पे नहीं किया, यही अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में ही सीडीएनए जीन के अंदर होना चाहिए तो वो परमानेंट क्योर है। अदरवाइज अगर, अ, लिम्फोसाइट रिप्लेस कर रहे हो या फिर ये सीडीएनए वाली जो प्रोसीजर है वो कर रहे हो लिम्फोसाइट में, पर अगर अडल्ट हो चुका है तो हर एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन में करना पड़ेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि लिम्फोसाइट की लाइफ स्पैन है, जैसे ही उसकी लाइफ स्पैन खत्म हो जाएगी उसके अंदर जो फंक्शनल सीडीएनए है वो भी काम करना बंद कर देगा। तो अब जो नए सेल्स आएंगे वो वापस डिफेक्टिव आएंगे, तो वापस उनको एक्सट्रैक्ट करो, उनको फंक्शनल सीडीएनए डालो उसमें, वापस पेशेंट में डालो, फिर वापस वो 6 महीने तक काम करेगा, 6 मंथ्स तक काम करेगा, फिर वापस चला जाएगा। तो एकदम सही है। याद करो ये वाला टॉपिक पर्टिकुलरली एडीए का अलग प्यार है सीबीएसई। क्यों? क्योंकि पिछले साल भी, पिछले साल मतलब जो अभी एग्जाम हुई थी उसमें भी क्वेश्चन था यही एडीए के ऊपर। अब देखो सैंपल पेपर में फिर से दे दिया और यकीन मानो फिर से तुमको इस बार सीबीएसई के एग्जाम में ये मिलेगा, ठीक है।
क्योंकि जब 35 मार्क्स के पेपर में वो एडीए दे सकते हैं, ये तो 70 मार्क्स का पेपर है, पूरे चांसेस है क्वेश्चन आने के, ठीक है। चलो देख लेते हैं। तो जो मैंने बोला वो क्या है, वो एकदम सही है, ये परमानेंट क्योर है, ठीक है, टेम्पररी क्योर अलग है। चलो, cell in the embryonic stage are mortal, uh, mortal, differentiated and easy to manipulate. वो बोल रहे हैं कि जो सेल्स होते हैं एम्ब्रियोनिक स्टेज पे वो कैसे रहते हैं, मोर्टल रहते हैं, मतलब मर जाते हैं। इमोर्टल यानी कि डिवाइड होते रहते हैं ना, क्योंकि इमोर्टल मतलब जो मरता नहीं है। तो ये बोल रहे हैं कि सेल्स जो है एम्ब्रियोनिक स्टेज पे वो मोर्टल मोर्टल होते हैं, ठीक है, डिफ्रेंशिएट होते रहते हैं और मैनिपुलेट करना उनको इजी है। चलो देख लेते हैं आंसर। तो देखो ये वाला जो स्टेटमेंट है रीजन का वो थोड़ा गड़बड़ है। क्यों गड़बड़ है? क्योंकि बाबा अगर याद हो एम्ब्रियोनिक स्टेज में होता क्या है, एक सेल ने दो सेल में डिवाइड किया, दो सेल ने चार सेल में डिवाइड किया, तो जो सेल है वो तो अगर टेक्निकली देखा जाए तो मरी नहीं, वो तो एक सेल दो में डिवाइड कर गई, फिर दो सेल चार में कर गई, चार सेल आठ में कर गई, तो हम बोल सकते हैं सेल मरी कहाँ, वो तो डिवाइड होते चल रही है, क्लीवेज चलता जा रहा है कंटिन्यूसली। तो ये मोर्टल बोलना क्या सही है, इमोर्टल टाइप की वो बिहेव कर रही है, सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर रही है। देखो याद करो, तुम पढ़ चुके हो रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर में कि स्टार्टिंग में मियोसिस होता है, उसके बाद सिर्फ इक्वेटोरियल डिवीजन करते करते एक पर्टिकुलर स्टेज तक सिर्फ माइटोसिस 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 होता रहता है, तो सेल एक है दो में डिवाइड हुई, तो ये स्टेटमेंट तो कुछ गड़बड़ दिखा ना। अच्छा, डिफरेंशिएटेड होती है क्या, ये वर्ड भी गड़बड़ है। डिफरेंशिएटेड होता है एक वर्ड और एक होता है अनडिफरेंशिएटेड। तो अनडिफरेंशिएटेड मतलब उसको नहीं पता वो किस में बनेगी, अभी तो सिर्फ डिवाइड हो रही है, हो रही है, हो रही है। डिफरेंशिएटेड यानी वो फिक्स बन चुकी है, नहीं मैं तो सिर्फ न्यूरॉन्स ही बनूंगी, नहीं मैं तो सिर्फ कार्डियक सेल्स ही बनूंगी, नहीं भैया, एम्ब्रियोनिक स्टेज पे तो अभी वो सिर्फ डिवाइड कर रही है, मास बढ़ते जा रहा है, फिर एक टाइम आएगा उसके बाद फिर डिफ्रेंसिएशन स्टार्ट होगा। तो ये दोनों वर्ड गलत है, याद रखो। अगर दो वर्ड गलत है, ठीक है, तो उस पूरे स्टेटमेंट को, दो वर्ड नहीं, मतलब अगर एक स्टेटमेंट में आधा स्टेटमेंट गलत है, प्लीज उस पूरे स्टेटमेंट को गलत कंसिडर करो। तो इस लॉजिक के अकॉर्डिंग तुम्हारा आंसर क्या आएगा, सी, क्योंकि सिर्फ ऊपर वाला स्टेटमेंट गलत है, नीचे सॉरी ऊपर वाला स्टेटमेंट सही है, नीचे वाला तो आधा गलत यानी पूरा गलत, तो गलत गलत गलत, तो A is true but R is false. हुआ क्लियर? चलो मूव करते हैं सेक्शन ए के आखिरी क्वेश्चन में, क्योंकि सेक्शन ए का सिर्फ 16 ही क्वेश्चन थे। सोल सिक्सटीन्थ क्वेश्चन पे वो भी असर्शन रीजन है, ये पक्का इसी के ऊपर कुछ स्टडी होगा। चलो देख लेते हैं। Given below is age pyramid, ठीक है, of population in one of the state in India as per 2011 census. It depicts the male population on the left hand side, ठीक है, ब्लू वाली मेल है, and female population on the right hand side. New born toward the base. अब पॉपुलेशन में, अब देखो जब इतना ही राइट हैंड साइड बोल दो तो अगर याद करो हमें पता है कि एज पिरामिड का जो नीचे वाला पोर्शन रहता है वो प्री रिप्रोडक्टिव एज रहता है, वो एज जो अभी भी जिसमें हम बोल सकते हैं बच्चे हैं, जो अभी रिप्रोड्यूस करने वाली स्टेज में आए नहीं, बेसिकली प्यूबर्टी को हिट नहीं किए। फिर यहाँ से जो प्यूबर्टी से लेके अराउंड अराउंड फिफ्टी, फिफ्टी इश एज तक, ठीक है। 50 भी बोलना ज़्यादा है, थोड़ा कम ही बोलना चाहिए, 45 तक, क्योंकि 50 पे तो वैसे ही मेनोपॉज आ जाता है, ठीक है। फिर भी चलो कंसिडर कर लो 50 तक, या इसको बोलते हैं हम रिप्रोडक्टिव एज, बेसिकली जहाँ पे पॉप जो इन पीपल जो है, लोग हैं जो रिप्रोड्यूस करेंगे, अपने बच्चे पैदा करेंगे, ठीक, जो बेसिकली पॉपुलेशन ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। और आखिरी आता है जो सेनेसेंस वाली एज है, जो 60 के ऊपर, ठीक है, जो आप कुछ नहीं करेंगे, पोस्ट रिप्रोडक्टिव एज, ठीक। चलो new born toward the base, वो बता रहे न्यू बॉर्न बेस की तरफ, and gradually increasing age group as we move from base to the top with the oldest population at the top. Study this pyramid and comment upon the appropriateness of the assertion reason. अब हमें पता है, हमने देख लिया pyramid, left hand side males है, राइट हैंड साइड तो भैया लेफ्ट हैंड साइड मेल्स है, राइट हैंड साइड फीमेल है। अगर ध्यान से देखो तो प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव का नंबर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम लिख रहा है। याद करो हमने एज पिरामिड तीन टाइप के पढ़े हैं, अब अगर नहीं पढ़े होंगे आगे पढ़ लोगे, अभी बता दे रही हूँ। तीन टाइप के एज पिरामिड होते हैं। एक को बोलते हैं हम एक्सपैंडिंग, जैसा इंडिया का है, पूरे इंडिया का पॉपुलेशन, जिसमें ये वाला नंबर सबसे ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा यूथ है। उसके बाद थोड़ा सा कम उसके ऊपर वाला है, मतलब रिप्रोडक्टिव एज, और सबसे कम कहाँ है, एकदम टॉप वाला, ठीक है, पोस्ट रिप्रोडक्टिव वाला। फिर दूसरा आता है स्टेबल, जो समवॉट इसमें जा रहा है, जिसमें प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव का नंबर ऑलमोस्ट सेम चलता है, और सबसे कम कौन सा होता है, जो तुम्हारा बोल सकते हैं हम पोस्ट रिप्रोडक्टिव। और दूसरा होता है पूरा इन्वर्टेड, इन्वर्टेड में सबसे आ, मतलब पोस्ट रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव का नंबर सेम रहता है, और जो प्री रिप्रोडक्टिव है उसका नंबर कम होता है, ठीक है। तो उसके, और वो किस कंट्री का एग्जांपल है, जापान हो गई, यूरोपियन कंट्री अब उस उस वाले ग्राफ में, उस एज पिरामिड में आ रही है, क्योंकि वहाँ पे बुढ़े लोग ज़्यादा है, पोस्ट रिप्रोडक्टिव ज़्यादा है। इनफैक्ट जो रिप्रोडक्टिव है उनका नंबर ज़्यादा है, पर रिप्रोडक्टिव अगली जनरेशन प्रोड्यूस ही नहीं कर रहे, सिंस अगली जनरेशन प्रोड्यूस नहीं कर रहे, बेबी नहीं कर रहे, है ना, तो अगली जनरेशन प्रोड्यूस नहीं कर रहे, तो उस वजह से जो प्री रिप्रोडक्टिव वाला नंबर है वो कम होते जा रहा है, ठीक। और किसी भी कंट्री के लिए इस टाइप का पिरामिड, मतलब डिक्लाइन पिरामिड होना बहुत गड़बड़ चीज़ है। क्यों? क्योंकि एक टाइम आएगा जब उनके वहाँ के नेटिव लोग ही खत्म हो जाएंगे। हुआ क्लियर? पर इंडिया किस में आता है, एक्सपैंडिंग में, बच्चे पैदा हो रहे हैं, ठीक है। अब देखो हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स हैं, ठीक है। चलो तो देख लेते हैं, इतना आ गया समझ में कि एक ऐसा एक स्टेबल पॉपुलेशन है। Assertion, it is a stable population, हाँ बिल्कुल सही है, स्टेबल पॉपुलेशन। क्यों स्टेबल पॉपुलेशन बोलते हैं? क्योंकि प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव क्या होना चाहिए, सेम है, और मतलब एक जैसा ही है, और पोस्ट रिप्रोडक्टिव कम है। ये जो मैं बोल रही हूँ वो कहाँ लिखा होना चाहिए, रीजन में। The pre-reproductive and reproductive individual are almost in equal number and the post-reproductive individual are relatively fewer. बिल्कुल सही, जो मैंने बोला वही लिखा हुआ है। आंसर क्या आएगा, ए। देख लेते हैं, ए। हुआ क्लियर?
चलो सेक्शन बी स्टार्ट कर रहे हैं। सेक्शन बी टू मार्कर है, अभी तक जितना भी था वन मार्कर था, ऑप्शन से ए बी सी डी में से चूज करना था, तो वापस सजेस्ट करूंगी आखिरी में ये वाला सेक्शन करके आओ, मतलब सॉल्व पहले ही कर लो, जो 15 मिनट्स मिलेंगे तुमको रीडिंग टाइम उसमें ये फटाफट बैठ के सॉल्व कर लो, ठीक है। पर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना स्टार्ट करो कहाँ से, पीछे से, जो फाइव मार्कर है, ठीक है। अभी मैं भले यहाँ से फ्रंट में डिस्कस कर रही हूँ, वापस सेवेंटी मार्क का पेपर है, आदत छूट चुकी है तुम लोगों की, लेंदी रहेगा पेपर, कुछ मिस आउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। एंड में सेक्शन ए में सिर्फ तुमको क्वेश्चन नंबर वन लिखना है, ए लिखोगे तो भी मार्क्स मिल जाएंगे, पर वही फाइव मार्कर में थोड़ा बहुत लिखना पड़ेगा, तो वहां मार्क्स छूटने के चांसेस ज्यादा हैं, तो रिस्क मत उठाना। चलो अभी फिलहाल तो अपन क्या डिस्कस कर रहे हैं, सेक्शन बी टू मार्कर वाला। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख लो, इन अ गिवन फिगर आ गया वो फिगर। मैंने पहले भी बोला था ये डायग्राम से भी सीबीएसई को कुछ अलग तरीके का प्यार है, क्या प्यार है पता नहीं अपन को, ठीक है। पर ये क्वेश्चन हमेशा आता है, हमेशा। तुम जब प्री बोर्ड देखोगे उसमें जो सहोदय का पेपर आएगा उसमें भी ये चार्ट दिया हुआ रहेगा, इसको स्टडी करके आ, समझो। जैसे पिछले साल का सहोदय में भी ये था टर्म वन वाले में, ठीक है। जब तुम्हारा मेन पेपर आया सीबीएसई का, उसमें भी इसी ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन थे। अभी सैंपल पेपर में उन्होंने यही उठा के दे दिया। देख लेना पक्के से इस बार के सीबीएसई में भी इस चार्ट से रिलेटेड कुछ ना कुछ रहेगा। चलो पहले तो अपन एक काम करते हैं, देख लेते हैं कि क्या बोल रहा है graph. In the given in the figure given below parts A and B show the level of hormone which influence the menstrual cycle, ठीक है। अब यहाँ तक रोक लिया है, अपन आप खुद समझ लेते हैं क्योंकि वही तरीका ही वही है, ठीक है भैया। ये बुक का डायग्राम है, मेंस्ट्रुअल साइकिल शो कर रहा है। एक menstrual cycle average average thirty days की मान के चलो या ट्वेंटी डेज की मान के चलो, तो नीचे क्या दिया है, <coughs> एक्स एक्सिस में डेट्स दिए। अब हमें पता है, मैम ने बताया बताया है कि किसी के भी अगर थर्टी डेज की हम साइकिल मान के चल रहे हैं तो फिफ्टीन डेज क्या रहेगा, सिर्फ प्रिपरेशन होता रहेगा और अगले फिफ्टीन डेज प्रिपरेशन होता रहेगा किसका, कि शायद फर्टिलाइजेशन हुआ हो उस चीज का, ठीक। तो देख लो इस डेज इस इनको हम दो पर्टिकुलर डिवीजन में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। अब फर्स्ट वाले को हम क्या बोलते हैं, फॉलिकुलर फेज बोलते हैं, जिसमें जो ग्राफियन फॉलिकल है वो मैच्योर होता है। मतलब एक फॉलिकल निकला, primary follicle, secondary follicle, tertiary follicle, Graafian follicle तक पंद्रह दिन तक वो वहीं पहुंचता है। अगर थर्टी डेज की साइकिल है तो फिफ्टींथ डे पर क्या होगा, ओव्यूलेशन होगा, ठीक है। ओव्यूलेशन मतलब ग्राफियन, मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल में से ओवम रिलीज आउट होगा, जो ओवरी अगर है तो उसके फिम्ब्रिए से कैच होगा, ठीक। और फिर जाके वो एम्पुलरी रीजन में वेट करेगा कि अब स्पर्म आएगा, फर्टिलाइजेशन होगा। अब बेचारा जो यूट्रस है तो मान के चल रहा है कि हाँ फर्टिलाइजेशन होगा, तो अब वो क्या कर रहा है, तैयारी कर रहा है। तो अगले जो 15 डेज की साइकिल है उसमें वो क्या करेगा, तैयारी करेगा कि हाँ फर्टिलाइजेशन हो चुका है, इस बार इम्प्लांटेशन होगा, ठीक है। तो हुआ क्या, तो उसने अपने एंडोमेट्रियम की लेयर बढ़ाना शुरू कर देगा, ठीक है। तुम्हारी बुक में इसके नीचे एक और चीज दी हुई है जिसमें एंडोमेट्रियम की लेयर दी हुई है। अब इन लोगों ने क्या किया, एग्जाम में उन्होंने सिर्फ ऊपर के दो ग्राफ उठा लिए, ठीक।
चलो अच्छा, ये कहानी शुरू कहाँ से होती है? वापस सारी कहानी शुरू कहाँ से होगी? ब्रेन से। ब्रेन में सबसे पहला इंस्ट्रक्शन कौन देगा? हाइपोथैलेमस, जिसको क्या बोलते हैं? मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड। उसने कौन से हार्मोन के थ्रू इंस्ट्रक्शन भेजा? जीएनआरएच, गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। किसको इंस्ट्रक्शन भेजा? पिट्यूटरी को, जिसको क्या बोलते हैं? मास्टर ग्लैंड। ये सब पढ़ चुके हो तुम कहाँ पे? इलेवेंथ ग्रेड में, ठीक। अच्छा, जैसे ही पिट्यूटरी को इन्फॉर्मेशन मिली कि सुप्रीम कोर्ट ने कोई ऑर्डर दिया है, तो पिट्यूटरी क्या हुआ? हाई कोर्ट हो गया, ठीक है। तो हाई कोर्ट ने बोला कि चलो दो हार्मोन रिलीज करते हैं, कौन कौन से? सबसे पहले को बोलेंगे एफएसएच, दूसरे वाले को बोलेंगे एलएच। तो एफएसएच रिलीज हुआ ब्लड में, ब्लड घूमते घूमते फीमेल की बॉडी के कहाँ पे पहुंचा? ओवरी के पास पहुंचा। ओवरी के पास मतलब नीचे वाले ओवरी की कहानी है, ठीक है। ओवरी के पास पहुंचा और बोला कि चलो एक ग्राफियन फॉलिकल बनाए, मैच्योर ग्राफिकल फॉलिकल बनाए। इसलिए स्टार्टिंग के पहले पंद्रह दिन सिंस एफएसएच काम कर रहा है तो उसको क्या बोलते हैं हम? फॉलिकुलर फेज। जहां पे ये सारा कहानी कहाँ हो रहा है? ये नीचे वाली कहानी ओवरी में हो रही है, ऊपर ये इंस्ट्रक्शन कौन दे रहा है? पिट्यूटरी ने दी है, ठीक, ओके। अब फॉलिकल बनने लगा, मैच्योर हो गया। जैसे ही फिफ्टींथ डे आया, वापस पिट्यूटरी ने दूसरा हार्मोन भेजा, नाम क्या है? एलएच, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। तो अब फिफ्टीन डे पे क्या होगा? ओव्यूलेशन होगा। ग्राफियन फॉलिकल में से, मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल में से क्या रिलीज आउट होगा? ओवम रिलीज आउट होगा। और उसके बाद जो पंद्रह दिन बच गए उसको क्या बोलेंगे हम? ल्यूटियल फेज, ठीक है। क्यों? क्योंकि अब जो ये खाली ग्राफियन फॉलिकल बच गया उसको हम क्या बोलते हैं? कॉर्पस ल्यूटियम, ठीक। अब ये एक हार्मोन प्रोड्यूस करेगा जिसका नाम क्या है? प्रोजेस्टेरॉन। क्योंकि ये मान के चल रहा है ना कि ये एग क्यों रिलीज हुआ है, क्योंकि फर्टिलाइजेशन होगा, बेबी बनेगा, ठीक है, मतलब ये जाइगोट बनेगा, उस जाइगोट को कहीं इंप्लांट कराना पड़ेगा। जब वो अलग अलग स्टेज से होता आएगा तो नीचे इंप्लांटेशन के लिए यूट्रस की लाइनिंग, एंडोमेट्रियम लाइनिंग को बढ़ा दो ताकि वो जाके इंप्लांट हो जाए। तो वो एंडोमेट्रियम की लाइनिंग को बढ़ाने के लिए या प्रेगनेंसी को सपोर्ट करने के लिए कौन सा हार्मोन चाहिए? प्रोजेस्टेरॉन। जो कौन रिलीज आउट करेगा? वही खाली डब्बा ग्राफियन फॉलिकल का, कॉर्पस ल्यूटियम। याद आ गया? चलो सब याद आ गया, ठीक है। अब देख लेते हैं एक्चुअल क्वेश्चन क्या बोल रहा है। देखो, स्टडी द फिगर, पढ़ लिया, स्टडी कर लिया, and answer the question that follow. Name the organ which secretes, organ पूछ रहे हैं, secretes the hormones present in part A and B. A and B, A में हार्मोन है हमारे पास एफएसएच और एलएच, तो कौन रिलीज करता है? पिट्यूटरी, पता ही है, अभी तो कहानी शुरू की। अच्छा, बी के हार्मोन है एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरॉन, कौन रिलीज करेगा? ओवरी, ठीक। चलो देख लेते हैं आंसर। तो ए का आंसर ए हुआ पिट्यूटरी और बी का ओवरी, ठीक है। चलो वापस आते हैं बी वाला ऑप्शन देखो। State the impact of the hormone in part B on the uterus of the human female during 16 to 15 day of menstrual cycle. वो पूछ रहा है कि बताओ ये जो दोनों हार्मोन है वो बी में, बी वाले में जितने पार्ट बी में जितने भी हार्मोन दिए हुए हैं प्रोजेस्टेरॉन एस्ट्रोजन, उसका इंपैक्ट क्या होगा यूट्रस पे? तो हमने बोला ही क्या होगा, जैसे ही प्रोजेस्टेरॉन का नंबर ज्यादा हो जाएगा, लेवल ज्यादा हो जाएगा, वो बोलेगा चलो एंडोमेट्रियम लेयर को क्या करते हैं, मोटा करते हैं। चलो देख लेते हैं। Endometrium of the uterus regenerate through proliferation, तो होने क्या लगी, बढ़ बढ़ने लगी। देखो वापस एक सेकेंड, ओके, तो वापस कौन से day, six to fifteen day है ना, तो यहाँ से यहाँ तक प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ने लगा, तो वापस एंडोमेट्रियम की लेयर क्या करने लगी, बढ़ने लगी। हुआ इतना क्लियर? मूव करें आगे, ये तुम्हारा सेम एनसीईआरटी का डायग्राम है, वही उठा के उन्होंने पूछ लिया। चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे। A true breeding pea plant, मतलब ट्रू ब्रीडिंग है, ठीक है, मतलब दोनों क्या है, प्योर लाइन से आ रहे हैं, हेट्रोजीनस हेट्रोजाइगस कंडीशन नहीं है, होमोजाइगस ही है। आगे homozygous dominant for inflated green green pod, अब इनफ्लैट डोमिनेंट है तो एफ एफ और ग्रीन है तो जी जी, क्योंकि जी है डोमिनेंट, ठीक है, और येलो है रेसेसिव, ठीक है। Is cross with another pea plant, याद रखो येलो किसका बोल रही हूँ मैं, सीड का नहीं बोल रही हूँ, क्योंकि सीड में सीड का शेप और सीड के कलर में, तो सीड का कलर में येलो डोमिनेंट होता है। यहाँ हम बात किसकी कर रहे हैं, जो फल्ली रहती है, जो मटर की ऊपर वाली फल्ली रहती है, पॉड, पॉड का मतलब क्या है, फल्ली, उसके कलर में बात कर रहे हैं। तो पॉड में डोमिनेंट क्या होता है, ग्रीन होता है, इसलिए कैपिटल जी, और इसी का रेसेसिव क्या रहेगा, स्मॉल जी स्मॉल जी, ठीक। अच्छा, उसमें डोमिनेंट क्या होता है, इनफ्लैटेड है ना, और रेसेसिव क्या रहता है, ऐसे सुकड़ा हुआ एकदम कॉन्स्ट्रिक्टेड, जो वहां लिखा हुआ है, तो स्मॉल एफ स्मॉल एफ। हुआ क्लियर, ठीक है। Is cross with another pea plant with constricted yellow pod, ठीक है, इन दोनों का क्रॉस करवा दिया। चलो यहाँ रोक दिया, अपन अब खुद सॉल्व कर ले, पर देख लेते क्या पूछ रहे हैं। With the help of Punnett square show the above cross and mention the result obtained phenotypically and genotypically in F1 generation. तो चलो शुरू करते हैं। पहले सबसे पहले क्या है, पेरेंटल जनरेशन, पी जनरेशन, ठीक है, कैसी है, ट्रू ब्रीडिंग लाइन है। क्या करवाया गया, क्रॉस करवाया गया। फिनोटाइप क्या है इसका, इन्फ्लैटेड और ग्रीन, इसका क्या है, कॉन्स्ट्रिक्टेड और येलो, ठीक। जीनोटाइप क्या है, दोनों कैसे है, होमोजाइगस डोमिनेंट। यहाँ पे दोनों कैरेक्टर्स के एलील्स कैसे है, होमोजाइगस डोमिनेंट। चलो ये बताओ मेरे को, ये कौन से गैमेट प्रोड्यूस करेगा, दोनों सेम है, कैपिटल एफ कैपिटल जी, यहाँ क्या आएगा, स्मॉल एफ स्मॉल जी। अच्छा ये दोनों मिला के क्या बन जाएंगे, capital F small F capital G small G. ये क्या क्या ये तुम्हारी एफ वन जनरेशन कैसी है नेचर में, हाइब्रिड है या फिर हेट्रोजाइगस डोमिनेंट है, ठीक। अच्छा उसके बाद फिनोटाइप क्या है, फिनोटाइप अभी भी डोमिनेंट का चलेगा, इनफ्लैटेड क्योंकि कैपिटल एफ है और ग्रीन क्योंकि कैपिटल जी है, ठीक। अब इसका क्या होगा जल्दी बताओ, सेल्फ पॉलिनेशन या सेल्फ क्रॉसिंग कराई जाएगी। तो अब बताओ अब कौन से गैमीट्स बनेंगे, देख लो भैया डायहाइब्रिड क्रॉस है, तो ये करने का तरीका मैंने बताया था। सबसे पहले क्या करो, इसमें से स्मॉल एफ को दबा दो। अब क्या लिखो सब, अब हम गैमीट्स बना रहे हैं, ठीक है, तो कैपिटल एफ लिखा, स्मॉल एफ दबा दिया। अब एक बार क्या लिखोगे, कैपिटल जी, फिर वापस कैपिटल एफ लिखोगे और लिखोगे स्मॉल जी। अब कैपिटल एफ को सप्रेस कर दो तो स्मॉल एफ और आएगा कैपिटल जी, अब आएगा स्मॉल एफ और स्मॉल जी। तो क्या किया वापस, शायद मैंने उल्टा बोल दिया। सबसे पहले जब कैपिटल एफ देख रहे हो तो स्मॉल एफ को प्रेस कर दो, मत देखो नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे कि गैमेट कैसे बनाने। यहाँ से कैपिटल एफ लो, वहां से कैपिटल जी लो, फिर कैपिटल एफ लो, स्मॉल जी लो, अब इसको सप्रेस कर दो, स्मॉल एफ लो, कैपिटल जी लो, स्मॉल एफ लो, स्मॉल जी लो, ठीक। सेम वहां पे होगा। तो क्योंकि सेल्फिंग हो रही है, सेल्फ पॉलिनेशन, बस अब क्या बनेंगे, 16 डब्बे बनेंगे टोटल।
पनेट स्क्वायर में 16 बॉक्सेस बनेंगे, क्योंकि यहाँ इसका भी सेम गैमेट्स है, उसके भी सेम गैमेट्स है। बस अब क्या करना है, बस लिखते जाना है। याद आ गया? चलो यही तो पूछा उन्होंने, और क्या पूछा है। तो यहाँ पे भी कैसा रेशियो आएगा, nine is to three is to three is to one. वही तो चीज है, डाई हाइब्रिड क्रॉस है पूरा। कौन सा nine is to three is to three is to one? Phenotypic ratio. Genotypic ratio तुम्हारी बुक में दिया नहीं है, पर तुम चाहो तो अलग से निकाल सकते हो, ठीक। पर यहाँ पे देखो उन्होंने जीनोटिपिक पूछ लिया है, पर किसका पूछा है पूरा तो क्वेश्चन देखो, एफ वन जनरेशन का, मतलब इतना पूरा करना ही नहीं है, आधे तक ही सॉल्व करना है। खुद सोचो ना, अगर पूरा 16 बॉक्सेस सॉल्व करने लगे रहते, फिर पूरा F1 भी सॉल्व करके F2 बताना रहता, तो ये 2 मार्क का क्वेश्चन नहीं होता। तो ये कौन सा है तुम्हारा, जीनोटाइप और फिनोटाइप पूछा है। तो फिनोटाइप भी सारे के सारे सेम है, जीनोटाइप भी सारे के सारे सेम है। जीनोटाइपिकली कैसे है वो, हेटेरोजाइगस डोमिनेंट हाइब्रिड बने हैं, और फिनोटाइप, फिनोटाइपिकली कैसे है, सारे डोमिनेंट दिख रहे हैं, मतलब इनफ्लैटेड और ग्रीन कैरेक्टर दिख रहे हैं। हुआ क्लियर? चलो आंसर देख लेते हैं। तो ये हुआ P generation, inflated green cross करवाया कॉन्स्ट्रिक्टेड येलो के साथ। अब जीनोटाइप कैसा है, capital F capital F capital G capital G, इसी को बोलने का दूसरा तरीका होमोजाइगस डोमिनेंट, और दोनों के लिए यहाँ भी होमोजाइगस डोमिनेंट। गैमेट्स कैसे निकलेंगे, कैपिटल एफ कैपिटल जी आएगा, स्मॉल एफ स्मॉल जी आएगा। रिजल्ट क्या होगा, एक हाइब्रिड बनेगा, हेटेरोजाइगस डोमिनेंट कंडीशन ऑब्टेन होगी, और सारे के सारे कैसे रहेंगे, जीनोटाइप भी सेम फिनोटाइप भी सेम, यानी कि ऑल इनफ्लैटेड और ग्रीन पॉट्स। अब करेक्ट पनेट स्क्वायर बनाओ और फिर फिनोटाइप क्या है तो सारा ऑल इनफ्लैटेड ग्रीन पॉट्स और genotype capital F small F capital G small G. हुआ क्लियर? यानी कि हेटेरोजाइगस डोमिनेंट दोनों के लिए, ठीक। चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number 19, during a field trip, ठीक है भैया एक फील्ड ट्रिप हो रही है, one of your friend in a group suddenly become unwell, एकदम ही बीमार पड़ गई। She started sneezing, छींकने लगी, and had trouble in breathing, मतलब सांस लेने में दिक्कत और छींकने लगी। हो सकता है सिंस वो फील्ड ट्रिप कर रही थी किसी ऐसे एजेंट से वो टकरा गई, मतलब उसको नहीं पता था कि वो एजेंट था, पर उसकी बॉडी रिएक्ट कर गई और उसकी बॉडी ने बोला ये एजेंट को हम ट्रीट करेंगे एक एलर्जन की तरह, एक एंटीजन की तरह। तो उसकी बॉडी ने बोला ओ हो कोई बाहर से आ गया, चलो इसको मारो। उस चक्कर में उसकी बॉडी ने क्या किया, डब्ल्यूबीसी का नंबर बहुत ज्यादा बढ़ा दिया। उस चक्कर में उसको हम इन टोटल जो उसको सारे सिम्टम्स आने लगे, क्या आने लगे, स्नीजिंग होने लगी, ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होने लगी, है ना। तो ये जो सारी चीजें होने लगी, ये किसका सिम्टम दिखा रहा है, एलर्जिक सिम्टम दिखा रहा है। अब उसको पता नहीं है, फील्ड ट्रिप पे जा रही है, पहली बार कोई सब्सटेंस आया होगा, उसको पता ही नहीं था, ठीक। तो ये क्या है, एलर्जी। अच्छा जल्दी बताओ, अभी नहीं पूछा है फिर भी मैं पूछ रही हूँ, एलर्जी में कौन सी एंटीबॉडी प्रोड्यूस होती है, आईजीई, ठीक। आगे अच्छा कौन प्रोड्यूस करता है, देखो पूछा नहीं फिर भी मैं पूछ रही हूँ, ठीक है। कौन सा प्रोड्यूस करता है, मास्ट सेल। अब पता है मैं ये क्यों पूछ रही हूँ, क्योंकि सेम क्वेश्चन, यकीन मानो सेम क्वेश्चन, सिर्फ लैंग्वेज अलग थी और पूछा गया था 2 मार्कर में ही जो अभी तुम्हारा ट्वेल्थ बोर्ड का पेपर हुआ था, ठीक है। वहां पे सिम्टम्स पूछे गए थे कि बताओ एलर्जी के सिम्टम्स क्या होते हैं, और पूछा गया था कि कौन रिस्पॉन्सिबल है इन सिम्टम्स के लिए या कौन सा केमिकल प्रोड्यूस होता है, और फिर एक और पार्ट पूछा था कि क्या काउंटर इफेक्ट, हमारी बॉडी कैसे काउंटर इफेक्ट करती है, ठीक। चलो देख लेते हैं अब आगे, हो सकता है वही पूछे। Name and explain the term associated with such sudden response, मतलब बेसिकली वो पूछ रहे बताओ क्या हुआ, तो एलर्जी हुई। What would the doctor recommend for relief, अब उसको इतनी सारी प्रॉब्लम हो रही है तो बॉडी में कौन से केमिकल्स निकले, हिस्टामिन निकला, किसने निकाला, मास्ट सेल ने निकाला, और कौन सी एंटीबॉडी प्रोड्यूस हुई, आईजीई, ये तो हमको पता है। अब इसके अगेंस्ट, इसके कारण, हिस्टामिन के कारण बॉडी में सारे सिम्टम्स आने लगे, सिम्टम्स को बंद करना है क्योंकि तकलीफ हो रही है उसको, ठीक है, तो क्या दिया जाएगा, एंटी हिस्टामाइन, ठीक। चलो देख लेते हैं आंसर। एलर्जी बताइए, allergy the exaggerated response of the immune system to certain antigen present in the environment is called allergy. याद रखो ये क्वेश्चन इस बार के भी बोर्ड में आया था, फिर से सैंपल पेपर में दे रहे हैं, मतलब पूरा माहौल क्रिएट कर रहे हैं कि इस बार के भी सीबीएसई की बोर्ड के पेपर में कुछ ना कुछ तो वो एलर्जी से रिलेटेड देंगे, ठीक है, इसलिए मैंने बहुत सारी चीज़ें एक्स्ट्रा में डिस्कस भी कर ली। तो एलर्जी क्या है, जब कोई एलर्जन, अब हमको नहीं पता है कि हर बॉडी अलग अलग चीज़ को अलग अलग तरीके से एलर्जन कंसिडर कर सकती है। कुछ लोगों को दूध की एलर्जी रहती है, कुछ लोगों को मूंगफली की एलर्जी रहती है, ठीक है, कुछ लोगों को नट्स की एलर्जी रहती है, कुछ लोगों को पोलन की एलर्जी रहती है, डस्ट की रहती है, तीखे की रहती है, भगवान जाने किस किस की एलर्जी हो सकती है, depend from body to body. तो बॉडी ने क्या किया, एग्जैजरेटेड रिस्पॉन्स कर दिया, इतना नहीं करना था, उससे ज़्यादा ओवर रिएक्ट कर दिया, तो उसी को हम क्या बोलेंगे, एलर्जी बोलेंगे। और जो सब्सटेंस एलर्जी कॉज करवा रहा है उसको हम क्या बोलते हैं, एलर्जन बोलते हैं, ठीक। दूसरा पार्ट इसका पूछा था कि बताओ कि ये जो सारे सिम्टम्स आ रहे हैं, छींक आ रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो डॉक्टर क्या करेगा, तो हमें पता है एलर्जी किस किस ये सारे सिम्टम्स किस वजह से हो रहे हैं, हिस्टामाइन की वजह से, तो एंटी हिस्टामाइन दे दो। देख लो, Doctor would administer drug like antihistamine, adrenaline and steroids to reduce the symptom. अब बोलोगे मैम एनीवन क्यों लिखा है, एनीवन ये मार्किंग स्कीम के आंसर दिखा रही हूँ मैं, ठीक है। तो एनीवन इसलिए क्योंकि दो मार्क है तो एक मार्क इसका, एक मार्क इसका, अब एक मार्क में भी आधा आधा मार्क। अब ये तीन उन्होंने एग्जाम्पल दिए, यकीन मानो ऐसे ही मार्किंग स्कीम हमको जब हम बोर्ड के पेपर्स चेक करने जाते तो मिलते हैं। तो एंटी हिस्टामाइन, एड्रेनलिन और स्टीरॉइड, तीन में से कोई भी दो लिखे होंगे तो आधा आधा मार्क्स मिलके फिर एक मार्क बनेगा, ठीक। चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 20, टोटल 33 क्वेश्चन है, अभी हम ट्वेंटी क्वेश्चन पे। चलो तो क्या दिया है, C T T A A G और इसी का ऑपोजिट दिया है। याद करो एक ऐसा सीक्वेंस जो दोनों तरफ से पढ़ा जाए और सेम ही साउंड करे, उसको क्या बोलते हैं हम, पैलिंड्रोम बोलते हैं, याद आया। और पैलिंड्रोम वो जगह है जहां से कट लगता है तो स्टिकी एंड प्रोड्यूस होते हैं। ये बहुत ज्यादा तुम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पढ़ चुके हो, नहीं पढ़ा है तो पढ़ लोगे बायोटेक्नोलॉजी वाले चैप्टर में जिसपे क्वेश्चन फिक्स होता है। देख लो अब क्वेश्चन क्या है ये भी देख लेते हैं। What are such sequence called? अरे पैलिंड्रोम, जो आ, सामने से मतलब दो बोथ डायरेक्शन से सेम ही साउंड करेंगे, सेम ही मीनिंग देंगे। Name the enzyme use that recognise such nucleotide sequence. तो एक एंजाइम है जिसका नाम है रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, वो ये सीक्वेंसेस को आइडेंटिफाई करता है, ठीक है, कि जहां भी दोनों स्ट्रैंड पे, डीएनए के दोनों स्ट्रैंड पे एक जैसा आ रहा है तो हाँ ये वही जगह है जहां पे क्या लगना है, कट लगना है। तो ये कट कौन लगाता है, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज। और पहचानता भी इन पैलिंड्रोम को कौन है, वही है रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, ठीक। चलो इसका सेकंड पार्ट क्या बोल रहा है, what is their significance in biotechnology. अरे भैया स्टिकी एंड प्रोड्यूस करेगा, जब स्टिकी एंड प्रोड्यूस करेगा या ओवर हैंगिंग स्ट्रेच प्रोड्यूस करेगा, उसी का स्टिकी एंड का नाम है। तो वहीं पे तो हम अपना फॉरेन डीएनए या एलियन डीएनए आके ज्वाइन कर लेंगे। अब जो बच्चे, जो स्टूडेंट्स ये चैप्टर पढ़ चुके हैं तो उनको पता चल रहा है मैं क्या किस चीज के बारे में बात कर रही हूँ। <coughs> इन केस नहीं पढ़ा है तुमने ये चैप्टर तो घबराओ मत, ऑलरेडी अपलोडेड है ये चैप्टर magnet brains चैनल पे, तो प्लीज जाके चैप्टर पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट है, स्पेसिफिकली ये पैलिंड्रोम से रिलेटेड, ठीक है। चलो देख लेते हैं इनके आंसर। तो क्या है ये, एक पैलिंड्रोम सीक्वेंस है। अब ये पॉइंट फाइव क्यों दिया है, क्योंकि ये पॉइंट फाइव मार्क्स मिलेंगे। देखो दो मार्क का क्वेश्चन है, अब एक मार्क ही पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव में डिस्ट्रीब्यूट हो गया, जब पैलिंड्रोम लिखोगे तो पॉइंट फाइव। और कौन एंजाइम इसको आइडेंटिफाई कर रहा है, तो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएजेस एंजाइम, तब मिलेगा पॉइंट फाइव, ठीक। क्या इंपॉर्टेंस है इसका बायोटेक्नोलॉजी में, तो देख लो। अब इसके ऊपर मिलेगा वन मार्क। आई बात समझ में, मार्किंग स्कीम कैसी है। Restriction enzyme can can make complementary cut counterpart forming sticking sticky ends. Sticky ends को ही ओवरहैंगिंग स्ट्रेच भी बोलते हैं, तो यहाँ पे जरूर उन्होंने स्टिकी एंड्स दिया है। कभी कभी बोर्ड ओवरहैंगिंग स्ट्रेचेस को भी कंसिडर कर सकता है, ठीक। फॉर रिकॉम्बिनेशन डीएनए, मैंने बोला था ना कि देखो अब जिन्होंने ये चैप्टर नहीं पढ़ा मैं बता दूं, अगर मैं बोलूं कि मेरे को स्पाइडरमैन बनाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे इंसान का डीएनए लेना है, एक जगह एकदम लेमैन तरीके से समझा रही हूँ, ठीक है, एक जगह कट लगाना है जहां पे स्पाइडर का डीएनए को ऐड करना है। तो सपोज करो मेरे को कौन सी जगह कट लगाना है मेरे को कैसा पता चलेगा, तो वहां पे ये रिपीटेटिव सीक्वेंस रहेगा जो दोनों साइड से रीड किया जा सकता है, जिसको पैलिंड्रोम बोलेंगे। कौन इसको पहचानेगा, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस पहचानेगा, कट लगाएगा। जब कट लगाएगा तो सिंस ये स्टिकी एंड प्रोड्यूस करेंगे, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री था, कुछ कुछ पोर्शन रह जाएगा, तो वो रेडी रहेगा किसी भी दूसरे डीएनए को अटैच करने के लिए। अब यहाँ पे दूसरा डीएनए कौन सा रहेगा, स्पाइडर का डीएनए रहेगा, तो वो मैं अटैच कर दूंगी। मैं बहुत लेमैन तरीके से समझा रही हूँ, अगर क्योंकि मुझे नहीं लगता कि अभी तक तुमने ये चैप्टर पढ़ा होगा, इसलिए बता रही हूँ, ठीक है। तो अब क्या होगा कि फॉरेन डीएनए यहाँ पे अटैच होगा, या उसी को हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी बोलेंगे, या फिर लाइगेशन, लाइगेशन यानी जोड़ना, ठीक है, to facilitate ligation of vector and foreign DNA, तो इस जगह वो जुड़ जाएगा बस और स्पाइडरमैन बन जाएगा। इतना इजीली नहीं बनेगा, हमें थ्योरेटिकल पता है कैसे बनाना है, प्रैक्टिकली और अभी इतना टेक्नोलॉजी एडवांस नहीं है अभी एट प्रेजेंट, ठीक है। चलो पर बन जाएगा, सौ दो सौ साल में पक्का हम स्पाइडरमैन बना के दिखाएंगे, ठीक। तो स्पाइडरमैन को छोड़ो साइड में, क्या हुआ, पैलिंड्रोम के बारे में कैसा पता चला पैलिंड्रोम है? वापस दोनों तरफ से पढ़ा जा सकता है। यहाँ से जब पढ़ोगे तो C T T A A G, इस टाइप से पढ़ोगे तब भी C T T A A G. तो ऐसा सीक्वेंस जो दोनों तरफ से सेम साउंड करे उसको हम पैलिंड्रोम बोलते हैं। कौन आइडेंटिफाई करता है? रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएजेस एंजाइम्स, ठीक। और इसका पर्पस क्या है? इसी जगह पे कट लगेगा, क्या प्रोड्यूस होगा? स्टिकी एंड प्रोड्यूस होगे, तो उसी जगह पे कौन आके जुड़ेगा? जुड़ने के लिए क्या वर्ड यूज करते हैं? लाइगेट। कौन आके जुड़ेगा? वेक्टर डीएनए, फॉरेन डीएनए, या फिर हम उसको हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में यूज कर सकते हैं। यकीन मानो ये वाला क्वेश्चन जो सैंपल पेपर में ट्वेंटी क्वेश्चन दिया है, ये भी पिछले साल के टर्म टू के जो पेपर था थर्टी फाइव मार्क्स में, उसमें ये क्वेश्चन था, एज it is question था, ठीक है। ग्रामर अलग अलग था पर मतलब आंसर यही चल रहा था, ठीक है। चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे, सेक्शन बी के। Question 21. Given below is a pyramid of biomass in an ecosystem where each bar represents the standing crop available in the trophic level. With the help of an example, explain the condition where this kind of pyramid is possible in nature. तो दो पिरामिड है, ऐसा पिरामिड जिसमें नीचे का ट्रॉफिक लेवल मतलब बोल सकते हैं प्रोड्यूसर कम है और उसके ऊपर कंज्यूमर वाला लेवल ज़्यादा है, तो ये इन्वर्टेड बायोमास का पिरामिड है। हर जगह जनरली एक्सपैंडिंग ही होता है, पर इन्वर्टेड तुमको एक्वेटिक में मिलेगा, क्योंकि उन्होंने पूछा ना कि बताओ इस टाइप का पिरामिड कहाँ मिलेगा, तो इस टाइप का पिरामिड मिलता है तुमको एक्वेटिक इकोसिस्टम में, जहां पे प्रोड्यूसर्स कम है और उनको खाने वाले मछलियां ज्यादा हैं, ठीक। चलो उसका सेकंड पार्ट देख लेते हैं। Will the pyramid of energy be also be the same shape in this situation, give reason for your answer. वो पूछ रहे बताओ एनर्जी वाला भी ऐसी शेप में रहेगा? नहीं, कभी भी एनर्जी पिरामिड इस शेप में नहीं होता, याद रखो। सिर्फ जो अब हंड्रेड परसेंट सोलर एनर्जी आ रही है उसमें से प्लांट सिर्फ टेन परसेंट एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे और उसका टेन परसेंट ऊपर पास करेंगे, बस ऐसे ऊपर पास करते करते रेशो कम होते जाता है। तो जो सबसे ऊपर टर्शरी कंज्यूमर है उसके पास सबसे कम एनर्जी पहुंचती है और सबसे ज्यादा एनर्जी किसके पास रहती है? प्रोड्यूसर्स के पास रहती है, ठीक। <coughs> ओके, तो क्या ये ऐसे शेप में रहेगा? नहीं रहेगा। वो किस शेप में रहेगा? एक्सपैंडिंग शेप में रहेगा, ठीक है। रीजन क्या है? क्योंकि बहुत कम अमाउंट ऑफ परसेंटेज एनर्जी ही ऊपर की तरफ फॉरवर्ड मूव होती है। चलो देख लेते हैं आंसर। इन्वर्टेड पिरामिड जो पहले वाला पूछा था, inverted pyramid of biomass are seen in aquatic condition where a small standing crop of phytoplankton support a large standing crop of zooplankton fishes in terrestrial ecosystem where a large number of insects are feeding on the leaves of a tree. तो दो जगह देख सकते हैं, एक्वेटिक और दूसरी जगह पे जहां पेड़ पौधे कम है और उनके ऊपर खाने वाले कीड़े बहुत ज्यादा है, तो उस जगह भी इन्वर्टेड पिरामिड मिलेगा, ठीक है। मतलब प्रोड्यूसर्स कम है और प्रोड्यूसर बोलो या ट्रॉपिक लेवल वन कम है और उसको कंज्यूम करने वाला उसके ऊपर का लेवल बहुत ज़्यादा है। अब पूछा था कि बताओ एनर्जी का जो पिरामिड है वो भी ऐसे ही रहेगा? नहीं, बिल्कुल नहीं रहेगा। No, the pyramid of energy is always upright, it can never be inverted because energy flow from one trophic level to another trophic level. Some amount of energy is always loss at each step As heat step, ठीक है, एज ए हीट। हुआ क्लियर इतना? चलो इसी क्वेश्चन का और में था, सेम क्वेश्चन का मीनिंग सेम निकलता था, आंसर भी समवॉट सेम चैप्टर से लिया गया था। देख लेते हैं। Draw a pyramid of number where a large number of insects are feeding on the leaf of tree. मतलब बेसिकली क्वेश्चन पेपर में उन्होंने दोनों का आंसर दे दिया था। यहाँ पे अगर किसी ने पढ़ा होगा कि ट्री में भी ऐसे इन्वर्टेड पिरामिड मिलता है, वही उसके ऑप्शन में यही आंसर है, ठीक। और what is the shape of the pyramid, inverted pyramid. दूसरा, will the pyramid of energy be also the same shape in the situation, give reason for answer. तो बी वाला पोर्शन दोनों में कॉमन रखा, सिर्फ ए वाला चेंज कर दिया और, और में आंसर क्वेश्चन रख दिया। तो देख लेते हैं, inverted pyramid because of large number of insect feeding on one tree, and no, the pyramid energy is always upright as it can never be inverted because when energy flow from one trophic level to the next trophic level, some amount of energy is lost in the form of heat. याद रहेगा। चलो मूव करते हैं आगे। अब शुरू हो रहा है सेक्शन सी। तो हम ऑलरेडी सेक्शन ए 1 मार्कर डिस्कस कर चुके हैं, सेक्शन बी 2 मार्कर डिस्कस कर, डिस्कस कर चुके हैं। तीन सेक्शन अभी भी बच गए, 3 marker, 4 marker, 5 marker. 3 marker normal normal question है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। जो 4 मार्कर है वो तुम्हारा केस स्टडी बेस्ड है, जिसमें 2 केसेस मिलेंगे और आखिरी में मिलेंगे तुमको 3 क्वेश्चन 5 मार्कर में। चलो स्टार्ट करते हैं। टोटल 33 क्वेश्चन है। अभी हम कर रहे हैं कौन सा question number 22। Explain the function of the following structure in the human male reproductive system. वो ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में फंक्शंस पूछ रहे हैं। सबसे पहले स्क्रोटम। स्क्रोटम क्या है? एक बैग लाइक स्ट्रक्चर है, बॉडी के बाहर रखा हुआ है, जिसमें टेस्टीज रह रही हैं। क्यों बॉडी के बाहर रखा है? क्योंकि उसमें क्या है, एपिडर्मल बहुत ज्यादा फोल्डिंग है। ये फोल्डिंग हेल्प करती है टेम्परेचर को कम करने में। जितना भी बॉडी का टेम्परेचर है उससे 2 से 3 डिग्री टेम्परेचर कम रहता है। उस वजह से, क्योंकि कम टेम्परेचर पे ही स्पर्म का फॉर्मेशन पॉसिबल है, तो यही आंसर हो गया क्योंकि फंक्शन पूछा है। दूसरा लेडिग सेल, अरे ये वही सेल है जो क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, जिसके कारण क्या स्टार्ट हो रहा है, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर। याद आया? चलो male accessory gland, male accessory gland 3 glands है ह्यूमन मेल के पास, और जो मिल के क्या करती है, सेमिनल फ्लूइड रिलीज आउट करती है, जो जिसमें रहता है ल्यूब्रिकेशन के लिए म्यूकस होता है, उसके बाद फ्रक्टोज होता है, फिर आयंस होते हैं, कैल्शियम होता है, ये सारी चीज़ें होती है ताकि स्पर्म को न्यूट्रिशन, एनर्जी और प्रोटेक्शन तीनों मिल सके और ईजिली वो फीमेल बॉडी के अंदर एंटर कर सके और बिल्कुल कहाँ जाके पहुंच सके, फेलोपियन ट्यूब के एम्पुलरी रीजन पे। पर इतना सब नहीं लिखना है, इसका मैंने एक्सटेंडेड वर्जन बताया कि क्या पार्ट है। ये बेसिकली सीमेन के फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं क्योंकि सेमिनल फ्लूइड या सेमिनल प्लाज्मा रिलीज आउट होता है, ठीक। और हाँ, उसमें लिखना पड़ेगा कि म्यूकस, कैल्शियम, फ्रक्टोज, ये सब लिखना पड़ेगा। चलो देख लेते हैं इसका answer. Scrotum, the testes are situated outside the abdominal cavity with a pouch called scrotum. मैंने बोला ना बैग लाइक स्ट्रक्चर है, पाउच में रखा हुआ होता है। तो scrotum help in maintaining the low temperature of testes 2 to 2.5 degree Celsius lower than the normal internal body temperature necessary for, मैंने बोला था स्पर्म फॉर्मेशन। अब एक वर्ड में उसको क्या बोल सकते हैं, स्पर्मेटोजेनेसिस, क्योंकि स्पर्मेटोजेनेसिस के लिए टेम्परेचर थोड़ा कम चाहिए होता है। दूसरा पूछा था कि लीडिक सेल का फंक्शन बताओ।
The region outside the seminiferous tubule called interstitial space contains small blood vessel and interstitial cell or Leydig cell. Leydig cell synthesize and secrete testicular hormone called androgen. तो याद रखना है दो टाइप के सेल्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं इंटरस्टिशियल सेल और एक बोलते हैं सर्टोली सेल। सर्टोली सेल का काम है न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना, इंटरस्टिशियल सेल या फिर लीडिग सेल, और यही दोनों सेल है, दोनों नहीं, नाम दो है, काम एक ही है, जो क्या है एंड्रोजन या टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का प्रोडक्शन। ठीक, तीसरा था male accessory gland. The male accessory gland includes pair of seminal vesicle, prostate and paired bulbourethral gland. याद करो मैंने बताया था कि तीन ग्लैंड्स होती है, कौन कौन सी? सेमाइनल वेसिकल, प्रोस्टेट ग्लैंड और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड। तीनों क्या सिक्रेट करती है? Secretion of these gland constitute the seminal plasma which is rich in fructose, calcium and certain enzyme. The secretion of bulbourethral gland also help in lubrication of the penis. याद हुआ? चलो मूव करते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर 23, 23 देख लेते हैं। स्टेट, ये भी अभी क्या चल रहा है, 3 मार्कर। ठीक, चलो स्टेट द एजेंट्स, एजेंट्स पूछ रहे हैं which helps in pollinating the flowering plant, explain the adaptation in these plants to ensure pollination. अरे ये तो एकदम प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन हो गया। प्रैक्टिकल में स्पॉटिंग में तुमने एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन पढ़े, वही पूछ लिया उठा के। बढ़िया है, प्रैक्टिकल दिसंबर में होगा और फरवरी में एग्जाम, ये तो वही का वही क्वेश्चन आ गया यहाँ पे। ठीक, तो कौन, याद करो कौन किस टाइप से पॉलिनेट होता है? विंड से पॉलिनेट होता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि उसके पोलन ग्रेन कैसे रहते हैं? एकदम हल्के रहते हैं, लाइट रहते हैं। ठीक है, और पूरा का पूरा फ्लावर कलरलेस होता है, ओडरलेस होता है, पोलन ग्रेन लाइट होते हैं, फेदरी होते हैं ताकि उड़ के जा सके। ठीक है, दूसरा वाटर हाइसिंथ, अब बोलोगे मैम वाटर हाइसिंथ वाटर से ही होगा, वाटर से तो होता है पर इंसेक्ट से भी होता है, क्योंकि याद करो वाटर हाइसिंथ या फिर जलकुंभी ये क्या है, एक टाइप का पैरास पैरासाइट तो नहीं बोल सकते, ये इन्वेजिव स्पीशीज है। ये देखो ये, ये वर्ड पर्टिकुलर तुम ट्वेल्थ बुक की एनसीईआरटी में दो तीन जगह पढ़ोगे, तो मैं दो, दो तीन जगह का रेफरेंस से बता रही हूँ। तो वाटर हाइसिंथ क्या है, एक इन्वेजिव स्पीशीज है जो बाहर से लाई गई थी, ब्रिटिशर्स के थ्रू इंट्रोड्यूस कराई गई थी, और आज ये रिजल्ट है कि ये, ये बहुत ज़्यादा, ये वीड की तरह बन गई, हर जगह उगाती है। ठीक है, तो इसके ना पर्पल कलर के फ्लावर्स भी आते हैं। अब बताओ मुझे, मैं बोल रही हूँ पर्पल कलर के फ्लावर आते हैं, तो कलर क्यों रखा है? ताकि किसको अट्रैक्ट किया जा सके? इंसेक्ट को। हुआ क्लियर? तो तुम वाटर हाइसिंथ को वाटर में तो बोलोगे, पर और भी कहाँ बोलोगे? इंसेक्ट में। अच्छा, वैलिसिनेरिया, ये तो तुमने बुक में ही पढ़ा है, वाटर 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 और कहीं नहीं। चलो स्टार्ट करते हैं। कॉर्न का wind, numerous flower are packed in an inflorescence. The tassel seen in the corn cob are the stigma and style which wave in the wind to trap pollen grain. तो जो बेसिकली जब हम कॉर्न भुट्टा देखते हैं उसमें जो ऐसे सिल्की सिल्की जैसे उसके हेयर निकले नहीं निकले नहीं रहते, वो और कुछ नहीं बल्कि क्या है, उसको कॉर्न कॉब बोलेंगे, जो बेसिकली स्टिग्मा और स्टाइल है, ताकि वो क्या ट्रैप कर सके, जल्दी बताओ, इन पोलन ग्रेन्स को ट्रैप कर सके। चलो वाटर हाइसिंथ, मैंने कहा कि इंसेक्ट भी और विंड भी। In water hyacinth the flower emerge above the level of water and are pollinated by insect और wind as in the most of the land plants. तो वाटर भी है, विंड भी है, ठीक है, और इंसेक्ट तो है क्योंकि कलर है, मैंने कलर ही बताया था। तो ये जैसे लोटस है, अब लोटस को बोलोगे किससे पॉलिनेट होता है, तो बेसिकली कलर है उसमें, उसके ऊपर तुमने देखा भी होगा मक्खियां घूमती रहती है, तो इंसेक्ट भी है पर समवॉट वाटर का भी रोल है, ठीक। चलो मूव करते हैं वैलिसिनेरिया पे। ये तो तुमने स्पेसिफिकली हाइड्रोफिलस में ही पढ़ा हुआ है, वाटर में ही पढ़ा हुआ है, देख लेते हैं। और दोनों प्लांट सबमर्ज रहते हैं, नीचे रहते हैं, उसमें से सिर्फ फीमेल पार्ट ऐसे ऊपर एक्सपोज रहता है बाहर से, और मेल पोलन ऊपर आते हैं, फिर वो वाटर करंट के साथ फ्लो होते हैं, गोल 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 घूमने लगते हैं और स्टिक हो जाते हैं। याद करो बुक में डायग्राम तक है, दो दो चैप्टर में डायग्राम है एक ही चीज़ का, देख लेते हैं। The female flower reaches the surface of the water by a long stalk and the male flower और pollen grain are released on to the surface of water. They are carried passively by water current. Some of them eventually reach the female flower and the stigma. हुआ क्लियर इतना? चलो मूव कर लेते हैं। ये तुम्हारे बुक में डायग्राम भी दिया हुआ है, चैप्टर नंबर टू में भी डायग्राम है और उसके बाद एकदम एंड एंड के जो इकोलॉजी वाला यूनिट है उसमें भी डायग्राम दिया हुआ है। तो अगर कोई ऐसी चीज़, वापस बोल रही हूँ, कोई ऐसा टॉपिक जो बुक में दो तीन जगह दिया हुआ है तो उसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है बॉस, ठीक। चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number twenty four, section C discuss कर रहे हैं। A, identify the polarity of X to X dash. तो ये पूछ रहे हैं, डायग्राम है एक्स टू एक्स डैश क्या पोलैरिटी होगी। देखो ये क्या है, एमआरएनए। एमआरएनए बनाता कौन है, जल्दी बताओ, कौन सा एंजाइम बनाता है एमआरएनए? पॉलीमरेज। पॉलीमरेज सिर्फ एक ही डायरेक्शन में कोई चीज बना सकता है, वो कौन सी है? Five dash end to three dash end, क्योंकि बाकी तो उसको आता ही नहीं है कुछ रीड करना, उसको वो रीड करेगा three dash to five dash, पर नई जो चेन है या नया जो एमआरएनए है वो सिंथेसाइज कौन से इसमें करेगा? Five dash to three dash. वही क्वेश्चन पूछा है, ठीक। In the diagram below and mention how many more amino acid are expected to be added to this polypeptide chain. वो पूछ रहे बताओ कितना ज्यादा और अमीनो एसिड ऐड हो सकते हैं। तो देखो यहां तक तो अमीनो एसिड हो गए, आखिरी वाला लिखा है यू ए ए। तो याद करो हम पढ़ चुके हैं, टोटल 64 कोडॉन्स है, उसमें से 61 काम करते, तीन क्या है कुछ काम नहीं करते, जिनको हम नॉनसेंस कोडॉन या स्टॉप कोडॉन बोलते हैं। कौन आता है उसमें? यू आ, यू ए ए, देखो वही लिखा है यू ए ए, यू गा, यू जी ए, यू अग, यू ए जी। तो अगर ऐसे कोई कोडॉन्स यहाँ लिखे हुए हैं तो इसके अगेंस्ट कोई अमाइनो एसिड है ही नहीं, कोई एंटीकोडॉन नहीं, कोई अमीनो एसिड नहीं है। अब वही पूछा है, बताओ कि और कितने अमीनो एसिड अटैच होंगे? कुछ नहीं अटैच होगा, क्योंकि यू ए क्या है, एक स्टॉप कोडॉन है। स्टॉप कोडॉन का काउंटर पार्ट कोई अमीनो एसिड है ही नहीं, तो जब यहाँ कुछ आके जुड़ेगा ही नहीं तो कोई, अब ये जो प्रोसेस है ट्रांसलेशन की वो हो गई कंप्लीट। हुआ क्लियर? अच्छा क्वेश्चन है, ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन है, तो तुमसे ये, तुमको अब ये समझ में आ रहा है जो कॉम्प्लिकेटेड डायग्राम है, है ना, मैं जैसे बताती भी हूँ तुमको कि जैसे अगर मैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करूँ तो मेल एंड फीमेल में फीमेल ड्रॉ करना इजी है, मेल थोड़ा टफ है। तो देखो ये भी वैसे ट्रांसलेशन ड्रॉ करना थोड़ा टफ है, ठीक है। तो ये समझ जाओ कि जो डायग्राम ड्रॉ करने में टफ है वो दे देंगे, उसमें कुछ लेबलिंग्स चेंज कर देंगे, कुछ एड ऑन ऐड कर देंगे और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछ लेंगे, ठीक। वही किया उन्होंने ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन में। बी वाला देख लो, mention the codon and anticodon for alanine. अब ये तो तुमको याद करना पड़ेगा कि एलेनाइन, अब देखो याद करोगे क्या, जल्दी बताओ याद करोगे? यहाँ बस पढ़ो, देखो ऑब्जर्व करना है, सब आंसर तुम्हारा पिक्चर में दिया हुआ है। ये लिखा है एलेनाइन, अब उसका क्या है देखो उन्होंने क्या दिया है, कोडॉन दिया हुआ है, एंटी कोडॉन खुद लगा लो। अगर कोडॉन उन्होंने जी सी ए दिया है तो एंटी कोडॉन उसको ऑपोजिट क्या आएगा, सी की जगह क्या, जी की जगह क्या आएगा, सी आएगा, जी की जगह क्या, सी की जगह क्या आएगा, जी आएगा, और ए की जगह क्या आएगा, जल्दी बताओ, टी आएगा? नहीं, ये तो क्या है तुम्हारा एमआरएनए चल रहा है, तो यहाँ पे ए की जगह यू आएगा, ठीक। चलो देख लो, why are some untranslated sequence of of bases seen in mRNA coding for a polypeptide, where exactly are they present on mRNA। अब याद करो मैंने बताया था कि स्टार्ट कोडॉन के पहले और स्टॉप कोडॉन के बाद में कुछ अनट्रांसलेटेड रीजन रहते हैं, एक्स्ट्रा में रीजन रखे रहे, रहते हैं, तो ये हुआ लोकेशन। और क्यों रहते हैं, ताकि ये सारी प्रोसेस ढंग से हो जाए, इंश्योर करें। बस सिंपल सा क्वेश्चन है, तीन मार्क का है, वन वन मार्क ईच, और अंदर और वो डिवाइड हो जाएगा हाफ हाफ में, क्योंकि देखो एक ही क्वेश्चन में दो क्वेश्चन है, पहले तो पोलैरिटी बताओ, फिर उसके बाद बताओ क्या और एक्सपेक्ट कर रहे हो, तो वो half half point five point five में डिवाइड हो गया। चलो देख लेते हैं आंसर। तो सबसे पहले पोलैरिटी क्या है, X dash to three dash, क्योंकि अब देखो यहाँ क्योंकि नहीं पूछा है, मैं पूछ रही हूँ, क्योंकि जो ये कौन बना रहा है, एमआरएनए को बनाया किसने था, डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज ने, और जो पॉलीमरेज है वो सिर्फ five dash to three dash direction में ही एमआरएनए को बना सकता है, इसलिए उसका डायरेक्शन क्या हुआ, five dash to three dash. क्या नया पॉलीमरेज, क्या नया अमीनो एसिड जुड़ेगा ना, क्यों ना, क्योंकि तीन कोडॉन्स है जिनको हम स्टॉप कोडॉन्स या नॉनसेंस कोडॉन बोलते हैं, जो किसी के लिए कुछ कोड नहीं करते, जिनमें कौन आता है, यू आ, यू अग और यू गा, मतलब U A A, U G A और यू ए जी। और तुम्हारे डायग्राम में यू ए ए दिया हुआ है, मतलब ये स्टॉप कोडॉन है, इनका तो कुछ कोड ही नहीं है। तो आंसर क्या हुआ तुम्हारा, no more amino acid will be coded, ठीक। सेकेंड पोर्शन पूछा था कि बताओ एलानिन का कोडॉन क्या है। बोलोगे मैम हम सब याद करेंगे, अरे याद नहीं करना है, सिर्फ आंखें खोल के डायग्राम को देखना है। बताओ एलानिन कहाँ लगा हुआ है, यहाँ लगा हुआ है। अब इसका ये पूछ रहे हैं एंटीकोडॉन पूछ रहे हैं, क्योंकि टीआरएनए के नीचे एंटीकोडॉन होता है, एमआरएनए पे कोडॉन रहता है। कोडॉन तो ये दिया हुआ है जी सी ए, बस हो गया। अब जी सी के ऑपोजिट लिख दो, तो जी सी ए हुआ तुम्हारा कोडॉन, एंटीकोडॉन क्या हुआ, जी की जगह क्या आएगा, सी आएगा, सी की जगह क्या आएगा, जी आएगा, ए की जगह क्या आएगा, यू आएगा। याद करो डीएनए नहीं है, क्या है, आरएनए, तो यू ही आएगा। तीसरा उन्होंने पूछा था कि बताओ कुछ अनट्रांसलेटेड रीजन क्यों होते हैं और कहाँ होते हैं, तो क्यों क्यों होते हैं, ताकि इंश्योर रहे कि ट्रांसलेशन प्रोसेस अच्छे से हो। देखो the untranslated region are required for an efficient translation process, ढंग से ये प्रोसेस हो जाए। और कहाँ रहते हैं, स्टॉप कोडॉन के पहले, स्टॉप सॉरी स्टार्ट कोडॉन के पहले, स्टॉप कोडॉन के बाद में। They are present before the initiation codon at the 5 dash end and after the stop या termination codon at 3 dash end. हुआ क्लियर इतना? चलो आगे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 देख लेते हैं। How is Hardy Weinberg expression P square plus two P Q plus Q square is equal to 1 derived? वो पूछ रहे हैं बताओ ये कहाँ से इक्वेशन आई, नहीं बताओ पूरा एक्सप्लेन करो। तो वो क्या, ये तुम्हारी बुक में बहुत अच्छा एक पैरा का एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, वही उठा के पूरा वापस लिखना है। तो एज्यूम करो कि, अ, एक जी, एक कैरेक्टर है, उसके दो जीन थे, एक जीन है ए, एक जीन है बी, सॉरी जीन नहीं, एलील है एक ए, एलील है एक बी। ए को हम रिप्रेजेंट करेंगे स्मॉल पी से और बी को रिप्रेजेंट करेंगे स्मॉल क्यू से। बाइनोमियल इक्वेशन लगाई, जब पी और क्यू का होल स्क्वायर किया गया तो क्या है, यही इक्वेशन आई। तो इसमें ये वाली कंडीशन क्या है, होमोजाइगस कंडीशन, ये वाली क्या है, ये भी होमोजाइगस कंडीशन, जिसमें P वाला जो एलील है वो डोमिनेंट है, Q वाला एलील है जो रेसेसिव है। तो P square यानी कि होमोजाइगस डोमिनेंट, Q square यानी कि रेसेसिव, रेसेसिव हमेशा होमोजाइगस में होता है। और एक और डोमिनेंट वाली कंडीशन आती है जिसको हम क्या बोलते हैं, PQ यानी कि हेट्रोजाइगस डोमिनेंट। बस यही पूरा लिख के एक्सप्लेन करना है, यही सारी चीजें लिखनी है, ठीक। आगे list any two factor that can disturb the genetic equilibrium. तुमने बहुत सारे फैक्टर पूछे, उसमें से सिर्फ दो फैक्टर पूछ रहे हैं। तो अब 3 मार्क का है तो ये वाला पार्ट हुआ 1.5 मार्क का, ये वाला पार्ट हुआ 1.5 मार्क का, ठीक। वा-, 1.5 मार्क का भी नहीं, टू मार्क, अ, 1 मार्क का, क्योंकि ये जो 2 फैक्टर है ना ये पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव में चला जाएगा क्योंकि उसका एक्सप्लेनेशन ज्यादा है। वापस ये डिसाइड कौन करता है, ये डिसाइड बोर्ड करता है कि अंदर इंटरनल मार्किंग कैसे डिवाइड होगी, जो मार्किंग स्कीम या ब्लूप्रिंट में आता है, ठीक। ये जब हम लोग चेक करने जाते हैं तो ये आंसर तो दे देंगे, ऐसा आंसर तो दे देंगे, पर उसके सामने लिखा रहेगा कि इतना इनमें से जो मेन मेन पॉइंट्स लिखे हैं तो 1.5 दो, 1 दो, जो भी देना है, ठीक है। तो अपन तो भैया सारे पॉइंट्स लिख के आओ, क्या पता बोर्ड का कौन सा कब दे, कैसा दिमाग खराब हो जाए, बोल बोले नहीं उसमें ये वाला पॉइंट देना चाहिए तब मिले, इसलिए भैया सारे कीवर्ड्स लिख के आने हैं अपन को। चलो देख लेते हैं कि बताओ सारी इक्वेशन का इक्वेशन बनी कैसे है ना, P square plus two P Q plus P Q square is equal to 1 आया कैसे, तो देख लेते हैं। Sum total of all allele frequency that is 1, हमें पता है, मैंने वो कहा था ना कि P square plus Q square, sorry सारी फ्रीक्वेंसी का टोटल क्या रहता है, हमेशा 1 रहता है। Let there be two alleles, दो एलील्स मान लो, एक है ए एक है स्मॉल ए। अब तुम्हारी बुक में कैपिटल ए और कैपिटल बी से एक्सप्लेन किया है, उसी को उन्होंने स्मॉल पी और क्यू से डिनोट किया है। The frequency of allele A and small A are P and Q respectively. अब एक है डोमिनेंट एक है Recessive. The frequency of AA individual in a population is p square, and it can be explained that the probability that an allele A with a frequency of uh, P would appear on both the chromosome of a diploid individual and simply the product of the probability is q square. तुम चाहो तो इतनी टफ लैंग्वेज मत लिखो, ठीक है, सिंपल सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन करो कि जब दोनों होमोजाइगस कंडीशन में दोनों क्रोमोसोम पे प्रेजेंट है तो उसको हम ए ए ना बोल के आप उसको सिंस क्यू पी से डिनोट करें तो पी स्क्वायर बोलेंगे, ठीक। और सेम चीज हम किसमें अप्लाई करेंगे, क्यू में। The similarly this uh, frequency of small a small a is q square and that of capital A small a यानी कि हेटेरोजाइगस डोमिनेंट को क्या बोलेंगे हम, टू पी क्यू बोलेंगे। और ये फॉलो कहाँ से करेगा, बाइनोमियल इक्वेशन को फॉलो करेगा, ठीक। वही उन्होंने इक्वेशन बताई है, where p square represent the frequency of homozygous dominant, कहा था ना, तो देखो ये मेन मेन टर्म्स लिख दो, ठीक है। Homozygous dominant, 2PQ represent frequency of heterozygous dominant, ठीक है, या हेटेरोजाइगस जीनोटाइप, और क्यू स्क्वायर क्या शो करता है, रेसेसिव, ठीक है, या फिर कभी कभी वो खुद लिख के लाते हैं होमोजाइगस रेसेसिव। याद करो रेसेसिव हमेशा होमोजाइगस कंडीशन में होता है, तो रेसेसिव लिखोगे तो भी ठीक, होमोजाइगस रेसेसिव लिखोगे तो भी ठीक। अब फैक्टर्स पूछे थे, चार फैक्ट पांच फैक्टर दिए, उनमें से कोई दो बताने, ठीक, तो देख लेते हैं। जीन माइग्रेशन और gene flow, genetic drift, mutation, genetic recombination या फिर नेचुरल सिलेक्शन। सिर्फ नाम पूछे, एक्सप्लेन करने के लिए नहीं बोला है, ठीक है। तो याद रखो मोस्टली मेरे अकॉर्डिंग ये जो फैक्टर वाला क्वेश्चन है, सिंस नाम ही पूछे हैं तो ये रहेगा वन मार्क का, मतलब ये वाला रहेगा वन मार्क का, तीन मार्क का क्वेश्चन है, और ये रहेगा टू मार्क का। अब टू मार्क कैसे डिवाइड होंगे, जिसमें तुम एक तो पूरा एक्सप्लेनेशन करोगे कि ये पी स्क्वायर कहाँ से आया, क्यू स्क्वायर कहाँ से आया, और फिर बाकी का बचा हुआ जो मार्क है, मतलब पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव करके वो डिवाइड हो जाएगा, जिसमें तुम पी स्क्वायर और क्यू स्क्वायर के लिए पॉइंट फाइव दिया जाएगा, और फिर उसके बाद ये जितना भी लिखा है कि ये वाला सही डिनोट कर रहा है, तो बाकी इनके लिए होमोजाइगस डोमिनेंट, हेटेरोजाइगस डोमिनेंट या जीनोटाइप और होमोजाइगस रेसेसिव के लिए बाकी बचे हुए मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक। पर वापस ये मेन डिसाइड कौन करेगा, सीबीएसई बोर्ड, इसलिए भैया जितना आता है सब लिख के आना है, ठीक है, सारे मेन कीवर्ड्स, ठीक है। चलो मूव करते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 26 देख लेते हैं। अभी भी हम सेक्शन सी ही डिस्कस कर रहे हैं। Highlight the structural importance of an antibody antibody molecule with a diagram, मतलब सीधे सीधे एंटीबॉडी का डायग्राम बनाओ, पूरा उसके कैरेक्टरिस्टिक्स एक्सप्लेन करो। तो कैसा होता है, इन्वर्ट इन्वर्टेड तो नहीं, वाई शेप का होता है, दो चेन्स होती है, एक हैवी चेन एक लाइट चेन, दोनों किससे जुड़े रहते हैं, डाइसल्फाइड ब्रिजेस से जुड़े हुए रहते हैं। एंड में क्या रहता है, इस जगह पे एंटीजन बाइंडिंग साइट्स होती हैं, बस यही तो लिखना है, बस और कुछ नहीं हुआ। उसको डिनोट कैसे किया जाता है, एच टू एल टू से, दो हैवी चेन दो लाइट चेन से। आगे, name the four type of antibody found found to give a humoral immune system Immune response, mentioning the function of two of them which you have studied. तो याद करो मैंने बताया था चार टाइप की एंटीबॉडी होती होती तो पांच है, पर अपन चार लिखा है, अपन चार याद करेंगे। याद करने का तरीका कैसे है, तुमको सबसे अच्छा क्या लगता है? गेम्स खेलना। तो बस जी ए एम ई, तो कितनी एंटीबॉडी है? चार। कौन सी? I G G, I G A, I G M, I G E. थोड़ी देर पहले हमने ई का डिस्कशन किया था, ई किसमें इन्वॉल्व है? एलर्जिक रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स में। उसके बाद मैंने एक ट्रिक भी बताई थी कि मदर मिल्क में क्या, अच्छा मम्मी को अपन प्यार से क्या बोलते हैं? माँ बोलते हैं, तो एम ए। तो मदर मिल्क में कौन सी एंटीबॉडी होती है? आई जी एम, आई जी ए। ये अलग बात है, तुम्हारे एनसीईआरटी में सिर्फ ए के बारे में मेंशन्ड है, ठीक। बस यही तो पूछा है, उसके अलावा कुछ पूछा है क्या? नहीं। चलो देख लेते हैं answer. An antibody molecule consist of four polypeptide chain, कहा था ना चार चेन है, दो हैवी दो लाइट। तो देख लो जरा, two are long chain heavy chain, while the two are short chain light chain. Both are arranged in shape of Y, Y shape में ही है। Hence the antibody is represented in H two L two. देख लो दो चेन्स हैं, दोनों किससे जुड़ी हुई है? सारे डाइसल्फाइड ब्रिजेस से जुड़ी हुई हैं, जो मेंशन नहीं किया इन्होंने, तो उसको लेबल कर लेना एक एक्स्ट्रा। उसके बाद ये क्या है? दो लाइट चेन है, ये दोनों नीचे वाली, ऊपर वाली क्या हैवी चेन है, और दोनों के यहाँ पे क्या है? एंटीजन बाइंडिंग साइट है, जहां पे कौन आके अटैच होगा? एंटीजन अटैच होगा, ठीक। और ये खुद तो एंटीबॉडी रही। चलो आगे, तो ये सब दिखाया हुआ है, ठीक है। टाइप्स ऑफ एंटीबॉडी, अब देखो उन्होंने पूरा उलझा के लिखा है, तुम जी ए एम ई लिख सकते हो। तो ये रहा जी ए एम ई। अब देख लेते हैं, तो आई जी ए जो मैंने बताया तुम्हारी बुक में किसके बारे में मेंशन किया है कि मदर्स मिल्क में होता है ना। तो lactating mother to protect their infant, पर एम भी होता है, एनसीईआरटी में नहीं लिखा, अपन एनसीईआरटी स्टिक करेंगे, ए ही चलने दो। और ई थोड़ी देर पहले डिस्कस किया किसमें होता है? एलर्जिक रिस्पॉन्स में, तो to, to protect from allergens. हुआ क्लियर इतना? चलो अब इसी का और में क्वेश्चन देखो, इंटरनल चॉइसिंग दी हुई थी ना, तो इसी का और में क्वेश्चन क्या है? Explain the life cycle of Plasmodium starting from its entry in the body of female Anopheles till the completion of its life cycle in human. वापस किसी ने बोला नहीं है डायग्राम ड्रॉ करने के लिए, पर तुम्हारी बुक में डायग्राम ड्रॉन है, तो हम क्या करेंगे, डायग्राम ड्रॉ करके आएंगे, ठीक। तो डायग्राम ड्रॉ करके आना है, क्योंकि वहां लिखा हुआ है ना wherever required draw diagram, तो ड्रॉ करके आना पड़ेगा। अच्छा बी वाला, explain the cause of periodic recurrence of chill and high fever during malarial attack in human. तो वो पूछ रहे बताओ किसके कारण एक टॉक्सिक रिलीज होता है, हीमोजोइन, उसके कारण वो चिल्स होता है, चिल्स और क्या बोलते हैं फीवर आता है। और वो हीमोजोइन क्यों रिलीज होता है? क्योंकि आरबीसी टूटती है, यही तो पूछा है। चलो तो देख लेते हैं अब और का पहला वाला पार्ट। चलो देखते हैं पहला explanation. When a female Anopheles mosquito bites an infected person, the parasite enter the mosquito body as gametocyte. याद करो इसका एज it is पूरा तुम डायग्राम भी बना सकते हो, ठीक है। सपोज करो तुमको लिखने में आलस आ रहा है, नहीं आलस नहीं आ रहा है, एज it is बता रही हूँ कि सिंस तुम्हारे बुक में पूरा डायग्राम ड्रॉन है तो ये तुम डायग्राम बना सकते हो, बिल्कुल बना सकते हो। क्या करोगे, सबसे पहले हाथ बनाओगे, है ना, अब देखो वापस बायोलॉजी का पेपर है, ड्राइंग का पेपर नहीं, बस सही चीजें लिखो और सही तरीके से मार्क करो, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करोगे भैया, शुरू कहाँ से होती है कहानी, जब एक मॉस्किटो बाइट करता है तुमको, ठीक है। तो बाइट किया तो क्या इसके थ्रू आ गया, सलाइवरी ग्लैंड्स में जो इसके इन्फेक्टेड स्टेज बैठी हुई है वो क्या हुई, वो ट्रांसफर हो गई, ठीक है। चलो तो देख लेते हैं, when a female Anopheles mosquito bites an infected person, the parasite enter the mosquito's body as gametocyte। मतलब मॉस्किटो के बॉडी में गैमेटोसाइट्स की तरह एंटर करी थी, पर इन्फेक्टेड स्टेज का नाम क्या है, स्पोरोजोइट, आएगा आगे। It lead to fertilization and development in the gut of mosquito and undergo further development to form sporozoite, जो मैं बोल रही थी, that are stored in salivary gland until they are transferred to human body। देखो अब इसको अगर तुमको लग रहा है कि मैम ये तो बहुत कंफ्यूजिंग तरीके से लिखा हुआ है, कैसे करेंगे, ड्रॉ करके आओ, बढ़िया से एक पेज लो, पूरा ड्रॉ करके आओ और लेबल सही कर दो, फुल मार्क्स मिल जाएंगे, एक चीज लिखने की जरूरत नहीं है। देखो सबसे पहले कहानी कहाँ से शुरू हुई मलेरिया की, जब मच्छर ने, मच्छर ने कि मच्छरी ने, मच्छरी ने काटा। तो सबसे पहले यहाँ क्या लिखोगे, ये क्या है, एक फीमेल एनोफिलीज। मैं एफ लिख रही हूँ, प्लीज फुल फॉर्म लिखना क्योंकि पूरा स्पेस भर जाएगा, फिर तुमको कुछ दिखेगा नहीं, इसलिए मैं शॉर्टकट्स में लिख रही हूँ, ठीक है। और ये बुक का ही डायग्राम है, पर कुछ एक्स्ट्रा लेबलिंग्स भी कराऊंगी। तो फीमेल एनोफिलीज ने काटा, अब यहाँ पे ब्रैकेट में क्या मेंशन करोगे कि कौन सी स्टेज है, स्पोरोजोइट, ठीक है, स्पोरोजोइट थी, कहाँ पे देखो यहाँ लिखा हुआ है ना स्पोरोजोइट, कहाँ पे बैठी हुई थी, सलाइवरी ग्लैंड में, ठीक है, सलाइवरी ग्लैंड में स्पोरोजोइट पहले से वेट कर रही थी कि ये जैसे ही ये मच्छरी काटेगी किसी हेल्दी पर्सन को तो क्या हो जाएगा, उससे मैं उसके सलाइवरी ग्लैंड से चली जाऊंगी उसके ब्लड में। अब घूमते घूमते कहाँ पहुंचेगी सबसे पहले, ये लिवर सेल के पास। लिवर सेल के पास पहुंच के क्या करेगी, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगी, जिसको क्या बोलते हैं, लिवर शाइजोगोनी। मतलब एक सेल के अंदर गई, मल्टीपल फिशन किया और उसके बाद एक के सौ बनाए, सेल तोड़ा और वापस न्यू सेल को अटैक किया, ठीक है, ऐसे एक बार करेगी। उसके बाद कहाँ पे जाएगी, आरबीसी के पास जाएगी, वहां पे भी पहले क्या करेगी, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही करेगी। और यहाँ पे इसको भी हम क्या बोलते हैं, आरबीसी शाइजोगोनी, ठीक है। अब यहाँ पे जब ये वापस मल्टीपल फिशन होगा, आरबीसी आरबीसी के सेल टूटेंगे, तो टूटते समय यहाँ पे एक टॉक्सिक रिलीज होगा या टॉक्सिन रिलीज होगा, जिसका नाम क्या है, हीमोजोइन, जिसका पार्ट भी था। यही हीमोजोइन का जब हीमोजोइन रिलीज होता है तो ये कैसे दिखता है बॉडी में, चिल्स एंड फीवर आता है, ठीक है, रेपिटेटिव वे में, ठीक है, रिकरिंग वे में, मतलब आ, एक बार फीवर आ रहा है फिर उतर रहा है, फिर आ रहा है फिर उतर रहा है। तो ये किसके कारण हो रहा है, इसी टॉक्सिक के कारण जो आरबीसी के टूटने की वजह से हुआ है। आरबीसी क्यों टूट क्यों टूटी, क्योंकि आरबीसी के अंदर क्या हुआ था, मल्टीपल फिशन बहुत ज्यादा बन गया, बट ऑब्वियस आरबीसी रप्चर हो गई। उसके बाद क्या हुआ, फिर से एक और राउंड लगेगा, आरबीसी फिर से the second time RBC schizogony होगी। पर अभी तक था एसेक्सुअल एसेक्सुअल, पर अब क्या होगा, अब यहाँ पे फॉर्म होंगे gametocyte, male and female gamete form होंगे, मेल एंड फीमेल गैमीट्स का फॉर्मेशन होगा। किसका? गैमेटोसाइट्स का। कौन से? मच्छर का, सॉरी मच्छर नहीं, प्लाज्मोडियम का, ठीक। अब यहाँ पे ये यहाँ तक थी कौन सी? ह्यूमन की होस्ट वाली साइकिल। अब इसके बाद कौन सी आएगी जल्दी बताओ? मॉस्किटो होस्ट साइकिल। याद करो प्लाज्मोडियम को दो दो होस्ट लगते हैं अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए। अब वापस यहाँ पे सपोज करो एक बीमार इंसान को जिसमें जिसको मलेरिया था, उसको वापस एक क्या किया, एक मच्छरी ने काट लिया, ठीक है। तो क्या हुआ, वापस यही जो सारे एक्सेल्स हैं अगेंस्ट स्पर्म गैमेटोसाइट, वो क्या करेंगे, उस मच्छरी के गट में एंटर कर जाएंगे। गट में एंटर करके वो वहां फर्टिल फर्टिलाइज होके कहाँ पहुंचेंगे, वापस सब प्रॉपर करके उसके वापस सलाइवरी ग्लैंड में बैठ जाएंगे कि अब वापस मैं इन्फेक्शन कराने के लिए तैयार, ठीक है। यहाँ पे मैंने सिर्फ बेसिक समझाया है, ये बुक का एज it is diagram है, प्लीज ड्रॉ करके आना। कौन से पेज नंबर पे देख लो जरा, मार्क कर लो क्योंकि मार्किंग स्कीम में बताया नहीं है। टर्न करो पेज नंबर 148 पे, तो ये वाला जो डायग्राम दिख रहा है ये एज it is पूरा बना के आना है। तुम अगर कुछ लिखना ना चाहो तो बिल्कुल मत लिखो, कोई आपत्ति नहीं है, पर ये सारी चीज़ें लेबल करके, प्रॉपर लेबल करके, इसमें से कुछ भी मिस आउट नहीं होना चाहिए, ठीक। तो ये बताना पड़ेगा कि कहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ, कहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ, फिर कौन सी स्टेज में कन्वर्ट हुआ, कौन सी स्टेज में सलाइवरी ग्लैंड में जाके वेट कर रहा है, ये सारी चीज़ें मेंशन करनी पड़ेगी। आगे, In the human body, the sporozoite reaches the liver cell and reproduces asexually, bursting the cell and releasing them into RBC as gametocyte. Label diagram explaining the mentioned stage can also be considered. तो वो डायग्राम मैंने बताया पेज नंबर 148 पे, ठीक। चलो अब इसी का सेकेंड पार्ट था कि बताओ जो रेकरिंग फीवर और चिल्स आते हैं वो किस वजह से आते हैं, तो देख लो, the rupture of RBC releases a toxic toxic substance called sorry called hemozoin which is responsible for chills and high fever. हुआ क्लियर इतना? चलो आगे देखते हैं question number 27। Carefully observe the given picture. ठीक है भैया, अपन पहले तो केयरफुली ऑब्जर्व करेंगे। तो थोड़ा बहुत देख के लग रहा है ये क्या है, इलेक्ट्रोफोरेसिस का सेटअप है। तो देखो ये जेल है, ये वेल्स है, ठीक है, वेल्स मेंशन नहीं है, जिसमें बफर है, तो उसी में हम अपना डीएनए सैंपल जो छोटे छोटे टुकड़े डीएनए के काटे वो लोड करते हैं और फिर मूव होता है कैथोड टू एनोड। अरे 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 यहाँ गड़बड़ है, देखो ज़रा, हमेशा कहाँ मूव होता है, negative to positive terminal move होता है, हम पढ़ चुके क्योंकि खुद डीएनए नेगेटिव है तो वो अट्रैक्ट होगा पॉजिटिव की तरफ, मूव होगा, और यहाँ तो पूरा इलेक्ट्रोड ही गड़बड़ है। अब क्वेश्चन गड़बड़ है क्या? नहीं, क्वेश्चन सही है, अब यही गड़बड़ पूछी होगी पक्के से, ठीक है। तो जब ऐसा देखो तो ये मत बोलो कि अरे अब तुम्हारे मन में आएगा ये मैंने तो कुछ और पढ़ा था, नेगेटिव टू पॉजिटिव मूव होता है, यहाँ तो पॉजिटिव और नेगेटिव दिया हुआ है, सही पढ़ा था, हो सकता है यही पूछा गया हो, ठीक।
देख लेते हैं। A mixture of DNA with fragment ranging from 200 base pair to 2500 base pair was electrophoresed on agarose gel with the following arrangement. मतलब यहाँ पे डाल दिया गया, ठीक है। What result will be obtained on staining with ethidium bromide, explain with reason. देखो ये ट्रिकी क्वेश्चन है। एक बात बताओ, अगर ये सेटअप वो दे रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे उन्होंने सैंपल डाल दिया, वो पूछ रहे कि बताओ क्या रिजल्ट मिलेगा इथिडियम ब्रोमाइड के बाद, जो स्टेनिंग डाई है यूवी रेडिएशन के अंदर ही दिखता है, कुछ रिजल्ट मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा। बताओ क्यों? ये देखो, ये सबसे बड़ी गड़बड़ है। जो जब तुम ये जब तुमने डायग्राम देखा होगा, अगर ध्यान से देखोगे डायग्राम तो, तो तुम्हें गलती पकड़ में आएगी, नहीं तो पूरा हो गया कचरा। तो देखो इस सैंपल पेपर से तुम्हें अब ये समझ में आ रहा है कि डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन में भी ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा फॉर्म हो रहे हैं ना, कि डायग्राम को देखो, समझो और फिर आंसर बताओ। तो ऑब्जर्वेशन क्वेश्चन का फ्रीक्वेंसी बढ़ रहा है। एक और क्वेश्चन हम सॉल्व कर चुके थे ट्रांसलेशन वाला, और ये दूसरा क्वेश्चन आ गया। जानबूझ के गलत लेबलिंग की गई है और पूछा करेक्ट क्वेश्चन जा रहा है कि बताओ क्या क्या रिजल्ट होगा जब इथिडियम ब्रोमाइड के साथ स्टेन होगा। अब तुम लोग क्या सोचोगे, ये तो सही लिखा है, बस लिख दोगे अलग अलग फ्रेगमेंट के हमें बैंड्स मिलेंगे जब हम यूवी रेडिएशन के के अंदर जाएंगे। गलत, सब गड़बड़ हो जाएगा। क्यों? अरे यहाँ इलेक्ट्रोड्स ही गलत है, कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा। डीएनए नेगेटिवली चार्ज है, वो मूव ही नहीं होगा क्योंकि पॉजिटिव तो उसके पास ही है ना पहले से, और नेगेटिव और पॉजिटिव तो बढ़िया बॉन्ड बनेगा, तो कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा। ठीक, तो यही आंसर आएगा। ये देख के आंसर मत लिखते रहना, ऑब्जर्व करो डायग्राम। तो अब ये तुम्हें सीखने को मिल रहा है कि सीबीएसई अब धीरे धीरे क्या कर रहा है, एंट्रेंस एग्जाम जैसे क्वेश्चन देना स्टार्ट कर रहा है। ऑब्जर्व करो, देख के बताओ क्या गड़बड़ है, ठीक, और देख के बताओ भी मत क्या गड़बड़ है, बस देख के बताओ, इसका आंसर दो, और वो आंसर है कि कोई रिजल्ट नहीं आएगा। ठीक, चलो B, the above setup was modified and the band with 250 base pair was obtained at X, जो एक्स अब बैंड मिलने लगा। क्यों मिलने लगा? क्योंकि सेटअप मॉडिफाई किया। तो क्या मॉडिफाई किया? यहाँ नेगेटिव टर्मिनल, यहाँ पॉजिटिव टर्मिनल, ठीक, टर्मिनल चेंज किए। What changes were made to the previous design to obtain a band at X? Why did the band appear at the position X? तो ये पूछा जा रहा है, और पूछा जा रहा है कि बताओ इसी पोजीशन पे 250 वाला बैंड क्यों मिला? क्योंकि हमें पता है हेवियर बैंड हमें वेल के आसपास मिलेंगे और एनोड के आसपास हमें लाइटर बैंड मिलेंगे। ठीक, तो यही आंसर है। चलो देख लेते हैं answer A, no band will be obtained, all DNA will be seen in the well only. क्यों? क्योंकि DNA fragment being negatively charged will not move toward negative charge या cathode. DNA being negatively charged will remain stationed at the positive end, anode end of the agarose block, agar block. ठीक है, चलिए अगरोज, अगर ब्लॉक लिखो या अगरोज जेल लिखो। ठीक, अच्छा बी वाला कि बताओ क्या चेंजेस किए गए। अरे टर्मिनल चेंजेस किए गए। देखो Position of the positive terminal end या anode and the negative terminal uh, anode या कैथोड, सॉरी एंड या कैथोड वाज इंटरचेंज, चेंज कर दिया गया जो ओरिजिनल पोजीशन होनी चाहिए थी, इन्होंने गलत सेटअप किया था इस वाले पोर्शन में। Second, the fragment with least base pair will get separated faster and move faster to the anode end. मैं बता चुकी हूँ जिस डीएनए का साइज छोटा, जो डीएनए की लेंथ या विड्थ, लेंथ तो नहीं, विड्थ पतली, तो वो जल्दी दौड़ेगा, जल्दी दौड़ के एनोड साइड में मिलेगा। जो हैवी है, मोटा है, जिसके पास ज्यादा बेस पेयर, वो धीरे धीरे मूव करेगा तो वो वेल के पास मिलेगा। ठीक, चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number 28, there was a loss, there was loss of biodiversity in an ecosystem due to a new construction project in that area. ठीक है, बायोडाइवर्सिटी लॉस हो गया क्योंकि ये नया कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट था, तो हम बोल सकते हैं कि टाइप ऑफ फ्रेगमेंटेशन हुआ था, है ना, हमने इंटरवीन कर दिया। ठीक है, what would be its impact on the ecosystem, state any three reason. तो ये तो देखो इस टाइप के क्वेश्चन पिछले साल भी आया था और जनरल नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन जो बोलते हैं ना, एक सिंपल सा क्वेश्चन दिया जाता है एग्जाम में ताकि तीन मार्क में ही दिया जाता है, ये भी खासियत रहती है, ये बता दूं। पिछले साल भी थ्री मार्कर में ही था, इस साल भी थ्री मार्कर में ही वो क्वेश्चन दिया, सिंपल वाला क्वेश्चन जो तुम सिक्स क्लास से पढ़ते आ रहे हो, पढ़ के भी नहीं जाओगे तो भी आंसर आता है। जैसे इस साल का क्वेश्चन था कि बताओ फॉरेस्ट इसेंशियल है लाइफ के लिए और अपने स्टेटमेंट को प्रूव करो रीजन के साथ। ये क्वेश्चन पूछा था ट्वेल्थ बोर्ड में पिछले साल थ्री मार्कर में। सेम वो उसी कैटेगरी का ये क्वेश्चन है कि बायोडाइवर्सिटी लॉस हो गई तो बताओ क्या इंपैक्ट पड़ेगा आसपास में, तो अपन को रीजंस बताने और तीन रीजंस बताने। और उसी का सेकंड पार्ट कि list any three major causes of biodiversity, तो ये तो सच में बचपन से पढ़ते आ रहे हो, ये तुम बता सकते हो। हाँ, पर बी वाला आप टेक्निकल टर्म्स में बताना पड़ेगा जो हम पढ़ चुके ना, फोर इवल क्वाड्रेंट, उस, उस वाले कैटेगरी का रहेगा। देख लेते हैं। Impact of loss of biodiversity on the ecosystem. A, decline in plant production, but obvious तुमने बायोडाइवर्सिटी लॉस किया, जो मेन था प्रोड्यूसर था, जो प्लांट्स है वो खत्म हो गए, उनके ऊपर डिपेंडेंट जितने भी एनिमल्स रहेंगे वो भी खत्म हो जाएंगे, पूरा न्यूट्रिशन साइकिल गड़बड़ा जाएगा। अब ये तो मैं ऐसे ही बोल रही हूँ, अब उसमें वही आएगा, ठीक है। उसके बाद फ्लोरा फौना लॉस हो जाएगा, उसके बाद हीट हो जाएगी, ग्लोबल वार्मिंग इंक्रीज हो जाएगी, बहुत सारे। चलो आगे देख लो। Lowered resistant to environmental perturbation such as drought, जैसे सूखा बहुत ज्यादा आ जाएगा क्योंकि रेजिस्टेंट नहीं है, प्लांट वाटर साइकिल को मेंटेन करता है। तुम चाहो तो इस जगह पे लिख सकते हो कि वाटर साइकिल डिस्टर्ब हो जाएगी, न्यूट्रिएंट साइकिल डिस्टर्ब हो जाएगी, but obvious water cycle disturb तो सूखा बहुत ज्यादा जल्दी आ जाएगा, बाढ़ आ जाएगी, कोई रोकने वाला ही नहीं किसी चीज को, है ना। बैलेंस करने वाला एजेंट को तुमने हटा दिया जो थे plants. Increase variability in certain ecosystem processes such as plant productivity, water use, pest and disease cycle, तो ये सारी साइकिल्स चेंज हो जाएंगी। अच्छा, उसी का सेकंड पार्ट पूछा था कि बताओ क्या रीजंस हैं बायोडाइवर्सिटी लॉस के, तो ये तुम पढ़ चुके हो, आता भी है, पिछले साल भी आया था, फिर से आ गया सैंपल पेपर में। हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन जो पहली वाली कैटेगरी थी कि कंस्ट्रक्शन हुआ है ना, ओवर एक्सप्लॉयटेशन बहुत ज्यादा यूज कर लिया, ओवर फिशिंग कर ली, एलियन स्पीशीज इन्वेजन याद करो इसी इसी में वाटर हाइसिकैन जलकुंभी, वो कैसा मैंने बोला था एलियन स्पीशीज इन्वेजन का एक्सप्लेनेशन, इन्वेजिव स्पीशीज बोला था मैंने वहां पे, तो वो इसके अंडर आता है। और को एक्सटिंक्शन, एक साथ उड़ गए, एक डोडो को हटाया मतलब एक्सटेंट हुआ, तो उसके साथ जो इंटरडिपेंडेंट था वो भी चला गया क्योंकि वो उसके ऊपर डिपेंड था। ठीक, चलो मूव करते हैं सेक्शन डी पे। तो सेक्शन डी क्या है, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है, चार मार्क के क्वेश्चन है। तो चलो स्टार्ट करते हैं केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस। चलो स्टार्ट करते हैं एक एक करके केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन देखना। तो question number 29, study the pedigree chart given below and answer the question that follow. चलो भैया पहले पढ़ लेते हैं। तो वही है, सर्कल फीमेल स्क्वायर मेल, अगर पूरा शेडेड है तो डिजीज, डॉट डॉट बने हैं तो कैरियर, और अगर कुछ नहीं बना है खाली मतलब नॉर्मल। अब देखो ये है कैरियर, ये है कैरियर, ये है कैरियर, ये है कैरियर, दोनों से कैरियर आया ये डिजीज हो गया, दोनों से कैरियर आया ये डिजीज हो गया, पर ये डिजीज नहीं हुई, मतलब यहाँ पे नॉर्मल कॉपी आ गई। ठीक, अब देखो यहीं से समझ में आ रहा है कि अगर कैरियर कब होता है, जब हेट्रोजाइगस कंडीशन में हो, यानी कि जो एलील है, जो बीमारी कॉज करने वाला एलील है वो रेसेसिव था नेचर में, पर एक ही कॉपी में था, इसलिए उस इंसान का फीनोटाइप, मतलब वो देखने में तो नॉर्मल लग रहा है पर उसके जीनोटाइप में डिफेक्टेड जीन अभी भी चल रहा है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, पर वो पूरा पोटेंट है कि अगले वाले जनरेशन में वो डिजीज वाला जीन चला जाएगा। तो यहीं से अपन को समझ में आ रहा है कि ये कैसा है, एक डोमिनेंट बीमारी कि रेसेसिव बीमारी? रेसेसिव बीमारी, क्योंकि बीमारी कब हो रही है, जहां पे मैंने एरो बनाया, जब दोनों तरफ से क्या डिजीज वाला जीन मिला। हुआ क्लियर? अगर ये वही चीज और अपन को कंफर्म करनी कि डोमिनेंट है कि रेसेसिव है, वापस देखो इन दोनों की शादी हुई, अब इन दोनों की शादी में से ये क्या है, डिजीज हुआ, ये डिजीज हुआ और ये नॉर्मल है। ठीक है, इसका मतलब वापस डिजीज वाला डिफेक्टिव जीन मिला और गड़बड़ हो गई। अब गड़बड़ के लिए वापस अब बोलोगे मैम रेसेसिव तो समझ में आ गया, पर ऑटोसोमल रेसेसिव है कि सेक्स लिंक्ड है? देखो जरा यहाँ पे, यहाँ पे एक्स एक्स था, यहाँ पे एक्स वाई था। ठीक है, अगर एक्स लिंक हो है तो एक्स पे सर्कल मारा क्योंकि डिफेक्टिव है। ठीक है, यहाँ पे नॉर्मल है मतलब दोनों नॉर्मल चल रहे हैं। अब देखो यहाँ पे एक्स वाई आया मतलब ये सर्कल दिया तो ये पक्का एक्स लिंक्ड ही चल रहा है। साथ में बोलोगे मैम यहाँ पे तो ये दोनों पे है, तो हो सकता है म्यूटेशन हुआ, ये भी चांस है। ठीक है, बहुत सारे कंक्लूजन ड्रॉ हो सकते हैं, पर अभी इतना तो धीरे धीरे करके कंफर्म हो रहा है कि ये कैसी बीमारी है, वापस रेसेसिव है और साथ में थोड़ा बहुत क्लू एक्स लिंक का भी मिल रहा है। यहाँ देख लेते हैं, अब जैसे अब एक्स लिंक का मिल रहा है कंफर्म कैसे होगा, यहाँ पे एक्स एक्स है, सर्कल लगाओ, ये डिफेक्टिव है। मेल में जो आ, मेल में अब देखो यहाँ से तो वाई आया, ठीक है, ये एक्स वाई एक डिफेक्टिव था, रेसेसिव है, सॉरी एक्स वाई, ठीक। यहाँ पे मेल में एक्स कौन सा मिला है, दोनों मेल है, इस फीमेल के ही मिले होंगे क्योंकि पापा से तो सिर्फ वाई मिला, तो ये दोनों डिफेक्टिव मिले। तो देखो इस वाले केस में थर्ड और फोर्थ को देख के हम बोल सकते हैं कि ये एक्स लिंक्ड वाली ही कुछ बीमारी दिख रही है। वापस आ जाओ, इसमें देख लेते हैं। तो ये था एक्स वाई, एक्स डिफेक्टिव है, एक्स एक्स नॉर्मल। यहाँ पे एक एक्स वाई था क्योंकि वाई आया एक्स आया, तो देखो यहाँ से क्लियर हो रहा है कि एक्स लिंक्ड ही है। और यहाँ पे वापस फीमेल है एक्स एक्स, तो यहाँ पे जरूर एक कॉपी डिफेक्टिव कॉपी आई होगी। अब यहाँ पे उनको कैरियर ड्रॉ करना चाहिए था, पर कंफ्यूज करने के लिए उन्होंने नहीं किया, पर इतना सफिशिएंट है हमको कंक्लूजन ड्रॉ करने के लिए कि ये कैसी है, रेसेसिव तो है, साथ में एक्स लिंक भी है। चलो अब देख लेते हैं। अच्छा, एक्स लिंक की कुछ कुछ एग्जाम्पल्स दो, तो कलर ब्लाइंडनेस, उसके बाद हीमोफीलिया, ठीक। आगे अब on the basis of X link की है ना, पर रेसेसिव भी है, ठीक। चलो अब इतना क्लियर हो गया कि कलर ब्लाइंडनेस भी, अगर क्या पता उन्होंने पूछ लिया कि एग्जाम्पल दो जो भी तुम प्रिडिक्ट कर रहे हो एनालिसिस का, पेडिग्री एनालिसिस का, तो हमने बोल दिया कि अब दिमाग में कहीं बैक ऑफ the mind चलने लगा हीमोफीलिया है, कलर ब्लाइंडनेस है, ठीक। अच्छा बी पार्ट उसका, if the female is homozygous for the affected trait in the in this pedigree, मतलब कैरियर ना होके डिजीज ही हो गई, दोनों होमोजाइगस हो गए, तो गड़बड़ कहाँ हो जाएगी? देखो then what percentage of a son will be affected. अरे सन में तो जो एक्स वाला क्रोमोसोम है वो कहाँ से मिलता है, उसकी मम्मी से मिलता है। और बोला गया है कि इस पेडिग्री में अगर सारी मम्मियाँ का जो एक्स क्रोमोसोम है वो डिजीज कर दो, होमोजाइगस में अफेक्टेड कर दो, तो जितने भी सन्स होंगे सारे के सारे बीमार होंगे, ठीक है। क्योंकि सन में एक्स तो कहाँ से मिल रहा है, देखो एक ही एक्स है और रेसेसिव है, तो एक ही एक्स अगर डिफेक्टिव रहा तो वो इंसान क्या रहेगा, डिजीज रहेगा, क्योंकि वाई तो सन्स में कहाँ से मिलता है, पापा से मिलता है, और वाई पे तो ये डिफेक्टिव जीन है ही नहीं, ठीक। चलो उसका फिर थर्ड पार्ट, उन्होंने जीनोटाइप पूछा है वन टू थ्री एंड फोर का, ये रहा वन टू थ्री, अच्छा थ्री एंड फोर का, हर जाली इन थर्ड जनरेशन, सिर्फ थर्ड जनरेशन, इनका नहीं, इस वाले जनरेशन में, तो वन टू थ्री एंड फोर का ये पूछा, तो ये तो क्लियर है, ये नॉर्मल है क्योंकि कुछ भी नहीं है। उसके बाद ये डिजीज्ड है क्योंकि रेसेसिव है, उसके बाद ये मेल है, ये रहा, और ये कैरियर है, तो कैरियर है तो ऐसा, ठीक हुआ क्लियर। अच्छा मेल है, मेल है तो भैया कैरियर अब देख ही लेते हैं ना। चलो स्टार्ट करते हैं इसके एक्सप्लेनेशंस। अच्छा उसका एक और टाइप पहले इतने सॉल्व कर लेते हैं, फिर उसका सी टाइप सॉल्व करेंगे। तो एक्स लिंक रेसेसिव ट्रेट 100%। अब एक्स वाई और एक्स वाई, अब देखो कैरियर बोला है, पर देखो ये क्वेश्चन ना टेक्निकली गलत है। क्यों? अब दिया है उनके सैंपल पेपर में कैरियर बोल रहे हो, एक बात बताओ, रेसेसिव वाले में कैरियर कहाँ से आ गया जब एक्स वाई पे ही चीज होती है? अगर एक एक्स भी एक, एक सिंगल कॉपी में एक ही एक्स अगर वही गड़बड़ रहा तो वो कैरियर कैसे होगा, है ना। सिंस अब उन लोगों ने दिया है तो लेट्स कंसिडर इट, पर करेक्ट वाला जीनोटाइप तो यही होगा, ये और में नहीं आएगा, नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा, ठीक है। बट वो पता है क्यों उन्होंने और में दिया है, उसका रीजन है क्योंकि उन्होंने पेडिग्री में पता है क्या किया है, ये देखो पेडिग्री में उन लोगों ने dot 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 draw, draw किया है। अब जब हम बोल रहे हैं कि एक एक्स लिंक्ड वाली बीमारी है तो एक्स लिंक वाली रेसेसिव है, तो इसका एक सिंगल कॉपी में भी हुआ तो ये डिजीज ही हो गया। तो पर मेल में तो डिजीज का ऑप्शन ही अवेलेबल नहीं, ये तुम पढ़ चुके हो। इसीलिए शायद मुझे लगता है कि इसीलिए उसको ध्यान में रखते हुए जो आंसर की पब्लिश हुई है उसमें उन्होंने दो टाइप के जीनोटाइप मेंशन किए, एक्स वाई एक्स वाई, एक में नॉर्मल रखा है और एक में डिजीज रखा है, पर बाकी सब तो एकदम कंफर्म है। कैसे कि ये फीमेल है और सिंस डिजीज है तो दोनों में, ये मेल है डिजीज है तो एक में, और ये फीमेल है नॉर्मल है तो दोनों में कुछ भी नहीं, ठीक। अब इसका थर्ड क्वेश्चन पूछा है, ये हो गया जीनोटाइप ऑफ ऑफस्प्रिंग, और अब पूछा है C, in this type of inheritance pattern, pattern out of male and female children which one has less probability of receiving the trait from the parent, give a reason why. कि पूछ रहे कि बताओ आ, कौन से जेंडर में फीमेल और मेल में से कम चांसेस है कि वो ट्रेट डिफेक्टिव ट्रेट मिलेगा। तो देखो बट ऑब्वियस है कि फीमेल में, क्योंकि फीमेल में सिंस ये बीमारी कैसी है हमने बोली है रेसेसिव है, तो रेसेसिव होने के लिए दोनों कॉपी में होना चाहिए, मतलब दोनों एक्स क्रोमोसोम डिफेक्टिव वो जीन आना चाहिए। तो और मेल में तो एक ही एक्स क्रोमोसोम है, एक ही एक्स क्रोमोसोम में अगर वो डिफेक्टिव में आ गया तो वो तो डिजीज ही बनेगा, कैरियर तो होता नहीं। बट फीमेल में वापस दोनों कॉपी, अगर दोनों नॉर्मल है तो नॉर्मल, एक कॉपी में आया तो हम बोलेंगे कैरियर है, पर दोनों जगह वो बीमारी एक्सप्रेस करने के लिए दोनों तरफ से आना चाहिए, ठीक है। मतलब होमोजाइगस कंडीशन में जब होगी फीमेल में तभी वो डिजीज कहलाएगा। देख लेते हैं, The possibility of the female getting this trait is less. The female will get the trait only if the mother is at least as carrier and the father is affected. मतलब दोनों कॉपी में मिलना चाहिए। हुआ क्लियर? चलो अब केस स्टडी 2 देख लेते हैं, सेक्शन डी का जो 4 मार्क का है। Question number 30, the data, the data given shows the concentration of nicotine smoked by a smoker taking 10 puffs, puffs per minute. मैं 100 पफ्स बोलने वाली थी, बाप रे, कैंसर तो बिल्कुल ही फिक्स कर दिया था मैंने, फिर भी इस कंडीशन में भी फिक्स ही है, पर मिनट पर मिनट बोला गया, बाप रे। तो वो डेटा शो कर रहा है कि एक एडिक्टेड का जो स्मोक कर रहा है और वो हर मिनट में 10 पफ्स ले रहा है, ठीक है, ठीक है, यहाँ मिनट का है और यह है कंसंट्रेशन ऑफ निकोटिन। तो टेंथ मिनट पे ये पफ क्या हो गया, इंक्रीज, सॉरी टेंथ मिनट पे निकोटिन का लेवल इंक्रीज हो गया। अब अगर तुम ध्यान से देखो, अभी क्वेश्चन भी मत पढ़ो, देखो अगर तुम्हें याद होगा लोगों को एडिक्शन क्यों लगता है? अब बोलोगे मैम क्योंकि टोबैको हार्मफुल है। हार्मफुल तो है, पर उसमें क्या होता है जिसकी वजह से एडिक्शन होता है? निकोटिन होता है, ठीक। अब देखो स्टार्टिंग में जब उसने कुछ भी स्टार्ट मतलब स्मोकिंग स्टार्ट नहीं की थी तो यहाँ पे था लेवल, मतलब उसके बॉडी, उसके ब्लड में निकोटिन का लेवल एकदम जीरो था, ठीक। उसने टेन पफ सॉरी पफ लिए टेन ये मिनट्स में, तो दस मिनट तक इतने पफ हो गए, तो धीरे धीरे करके एक्सपोनेंशियल ग्रोथ से उसका जो लेवल है ब्लड में निकोटिन का वो यहाँ पहुंच गया, ठीक। अब फिर एकदम ड्रॉप हुआ। अब ये जो ड्रॉप वाला टाइम है यहीं पे उसको क्या लगेगा कि और वापस स्मोकिंग स्टार्ट करता हूँ, देखो ड्रॉप होता चल रहा है, ठीक है। फिर वापस अगली बार जो ड्रॉप होगा, ये अलग अलग लेवल आ रहे हैं, तो उसके ब्लड में अब उसकी जो अगली निकोटिन की डिमांड है वो पहले इतनी थी, अब इतनी हो गई, इतना स्मोकिंग करने की वजह से। अब अगली बार उसको इस लेवल से स्टार्ट करना पड़ेगा। तो ये जो डिफरेंस है ना, बार बार जो अलग अलग लेवल सेट हो जाते हैं हमारे ब्लड में निकोटिन के, इस वजह से एडिक्शन और होता है। और पहली बार जब कोई स्मोकर स्मोकिंग करता है तब ऐसा लगेगा हाँ अच्छा मज़ा आ गया, पर अगली बार जब करेगा तो उसको और क्वांटिटी में करना पड़ेगा, तब जाके वो ट्रिगर आएगा, ठीक। वापस ये सिर्फ समझा रही हूँ क्योंकि यही जो ड्रॉप होगा वो विड्रॉल सिंड्रोम कॉज करेगा, ठीक है। फिर भी चलो आगे अब देख लेते हैं, पता नहीं क्या क्वेश्चन है। चलो, with reference to the above graph explain the concentration of nicotine in blood at 10 minutes. 10th minute पे क्या होगा कंसंट्रेशन ऑफ ब्लड में निकोटिन का कंसंट्रेशन मैक्सिमम, देख लो। Concentration of nicotine is maximum at 10 minutes of nicotine increase steadily in the blood to reach 45 mg per centimeter cube. ये सिर्फ ऑब्जर्वेशन का है, तुमको क्या करना है 10 मिनट पे लगाना है, इसे रीडिंग लगा के बताना है कि 45 सेंटीमीटर mg पर सेंटीमीटर क्यूब पहुंच गया, ठीक। उसके बाद how will this affect the concentration of carbon monoxide and heme bound oxygen at 10 minutes. अब पता है इसका क्या रिलीज होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड रिलीज होता है। कार्बन मोनोऑक्साइड जब रिलीज होता है, जब भी कोई स्मोकिंग करता है तो कार्बन मोनोऑक्साइड की एफिनिटी सबसे बढ़िया होती है आरबीसी के साथ, है ना, मतलब हीमोग्लोबिन के साथ। तो वो ऑक्सीजन को ऑक्सी हीमोग्लोबिन को तोड़ देती है और कार्बो ऑक्सी हीमोग्लोबिन बन जाती है, ठीक। तो वही पूछा है। तो सबसे ज्यादा इस टेंथ मिनट पे जब ये दस मिनट हो गए तो होगा क्या कि इस दसवें मिनट पे सबसे ज्यादा आरबीसी ऐसी रहेंगी जिसमें कार्बन मोनोऑक्साइड ज्वाइंट रहेगा और ऑक्सीजन ऑक्सी हीमोग्लोबिन टूटा हुआ रहेगा, ठीक। क्योंकि वापस स्मोकिंग हुई, लेवल बढ़ा, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हुई बॉडी में, कार्बन मोनोऑक्साइड की ज्यादा एफिनिटी है, तो होगा ये कि ऑक्सीजन की कमी होने लगेगी इस इंसान को, क्योंकि ऑक्सी हीमोग्लोबिन टूट रहा है। क्यों? क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन के साथ जोड़ रहा है। क्यों? क्योंकि वो इंसान स्मोकिंग कर रहा है, ठीक। चलो देख लेते हैं। The concentration of CO will increase resulting in the reduction of concentration of heme bound oxygen, यानी कि ऑक्सी ठीक। पार्ट थ्री, अब देखो ये तो एकदम नॉर्मल बेस जनरल अवेयरनेस के उन्होंने टाइप के क्वेश्चंस डाल दिए रिलेटेड टू बायो। चलो आगे, how does cigarette smoking result in high blood pressure and increase in heart rate? अब देखो nicotine result in stimulating the adrenal gland which result in release of adrenaline या noradrenaline in the blood resulting in increase of blood pressure and heart rate. तो ये पूछ रहे हैं कि बताओ ये, अब ये बोलो कि मैम ये कहाँ से लिया है क्वेश्चन, ये तुम्हारा जो चैप्टर है ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीजेस, वहाँ से लिया हुआ है। स्मोकिंग वाला ना एंड वाला पोर्शन, वहाँ पे बस इतना ही लिखा रहता है कि स्मोकिंग के पैकेट, तुम्हारे बुक में लिखा है स्मोकिंग के पैकेट पे इंजूरियस टू हेल्थ लिखा रहता है, निकोटिन रहता है जिसकी वजह से कैंसर होता है, एडिक्शन होता है, बस वहीं से वो इन्फॉर्मेशन उठाई है और क्वेश्चन बना डाला है, ठीक है। तो वो पूछ रहे कि बताओ निकोटिन हार्मफुल कैसे, क्योंकि निकोटिन किसको स्टिमुलेट करेगा, एड्रिनल ग्लैंड पे। एड्रिनल ग्लैंड कहाँ होती है हमारी, यहाँ पे रेट्रोपेरिटोनियल सिचुएटेड रहती है, ठीक है। उसकी वजह से वो क्या प्रोड्यूस करेगी, अपने अपने हार्मोन्स प्रोड्यूस करेगी जो है एड्रेनलिन या फिर नॉर एड्रेनलिन, जो क्रिएट करेगा, इंक्रीज करेगा हार्ट, हार्ट रेट। तो इसका और वाला देख लेते हैं, आखिरी जो इंटरनल ऑप्शंस दिए हुए हैं। Chemical carcinogen present in tobacco smoke are the major cause of lung cancer. हाँ बिल्कुल सही है। तो वही पूछा गया है कि बताओ कि कौन सा वाला जो प्रॉब्लम है, मतलब क्या ऐसा है जिसके कारण लंग कैंसर होता है, तो देख लेते हैं। तो केमिकल जो कार्सिनोजेंस रहते हैं, कार्सिनोजेंस क्या होते हैं, एजेंट जो कॉज करते हैं cancer. The cigarette smoke irritate the air passage of the lungs causing them to produce mucus. अब कैसे हो रहा है ये एक्सप्लेन करना है ना। तो जो um, स्मोक है उसने एयर पैसेज को ब्लॉक कर दिया, म्यूकस प्रोड्यूस हुआ which resulted in coughing, enlarging air space, reducing air surface area, loss their elasticity. At any point can be mentioned. अब कुछ भी इनमें से मेंशन किया जा सकता है। Thus difficulty in breathing causes emphysema. और फिर सिंस कार्सिनोजन है तो एक म्यूटे, म्यूटाजन है, केमिकल म्यूटाजन है ना, देखो याद करो तुम्हारी बुक में लिखा भी हुआ है, मैं बता भी चुकी हूँ। तीन टाइप के कैंसर कॉजिंग एजेंट होते हैं जिनको कार्सिनोजन बोला जाता है। कौन से, फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल। फिजिकल जैसे x ray, beta ray, gamma radiation, chemical में ये आ गए निकोटिन, और क्या चाहिए, ठीक है। और उसके बाद बायोलॉजिकल में वायरसेस, ठीक। तो ये होता है हमारा यहाँ पे सेक्शन डी कंप्लीट। अब स्टार्ट कर रहे हैं हम, तीन क्वेश्चंस बाकी है इस सैम्पल पेपर के सेक्शन ई के, जो है फाइव मार्कर के। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे बड़े क्वेश्चन है, वापस बोल रही हूँ मेन पेपर ऐसे ही बनने वाला है। तो कहानी कहाँ से स्टार्ट करोगे, सेक्शन ई से स्टार्ट करो। पहले 45 मिनट्स में 15-15 मिनट लो, ठीक है, तीन घंटे का पेपर है, 15 मिनट्स लो, पन, पन, टोटल 15 क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, ठीक है, बहुत 15 नहीं 15 मार्क्स को सॉल्व करने के लिए, या हाफ एन आवर ले लो, 10-10 मिनट्स ईच। तो पहले आधे घंटे में तुम्हारे 15 मार्क का क्वेश्चन हो जाना चाहिए, फिर ऐसे उस हिसाब से अपना टाइम फ्रेम डिवाइड करो। चलो स्टार्ट करते हैं। तो सेक्शन ई फाइव मार्कर का पहला क्वेश्चन, मतलब question number 31, trace the event from copulation to zygote formation in human female. अब देखो यहाँ पे आंसर की में उन्होंने सेंटेंस के फॉर्म में दिया है, तुम चाहो तो फ्लो चार्ट भी बना सकते हो, बस सारी चीजें मेंशन करना। ओके, कॉपुलेशन हुआ यानी कि सेक्स हुआ, तो क्या हुआ, पीनस के थ्रू जो सीमेन है वो एंटर किया वजाइना में, गया सर्विक्स पे और अंदर एंटर करना स्टार्ट किया। सीमेन में थे स्पर्म, स्पर्म ट्रैवल करना स्टार्ट किए, पूरा पैसेज बताना पड़ेगा। फिर ट्रैवल करके गए, कहाँ जाके वेट, कौन वेट कर रहा था स्पर्म का, ओवम वेट कर रहा था। अब ये कौन से वाले फेलोपियन ट्यूब में वेट कर रहा था, ये तो सिर्फ ओवम को ही पता है, है ना। अब इसीलिए आधे स्पर्म दूसरे वाले फेलोपियन ट्यूब में गए, आधे स्पर्म दूसरे वाले फेलोपियन ट्यूब में गए। उसके भी कौन से वाले पोजिशन में, पोर्शन में गए, एम्पुलरी रीजन। बहुत बार गलत वाले फेलोपियन ट्यूब में एंटर कर जाते हैं, इसलिए कॉपुल बहुत बार कॉपुलेशन का रिजल्ट प्रेगनेंसी नहीं होता, क्योंकि गलत वाले फेलोपियन ट्यूब में एंटर कर गए। ठीक, उसके बाद अगर इनके सही वाले फेलोपियन ट्यूब में एंटर किए <coughs> तो कहाँ जाना है, एम्पुलरी रीजन। एम्पुलरी रीजन में जैसे ही स्पर्म पहुंचा, वहां कौन देखा उसको, ओवम वेट करते हुए। तो उसने अपने एक्रोसोम पार्ट का यूज करके, स्पर्म का जो स्ट्रक्चर है उसके एक्रोसोम पार्ट को यूज करके जिसमें एंजाइम्स है, ओवम की जोना पेलुसिडा लेयर को हटाया, साइटोप्लाज्म को पेनिट्रेट किया, अपना मेल न्यूक्लियर अंदर भेज दिया, जिसमें थे हैप्लॉइड, हैप्लॉइड प्लॉइडी थी जिसकी। ठीक, जैसे ही ये फ्यूज हुआ, फर्टिलाइजेशन हुआ, इस जगह पे ओवम का जो सेकेंड मियोटिक डिवीजन है वो कंप्लीट हुआ। उसका रिजल्ट ये होता है कि सेकेंडरी पोलर बॉडी बनेगी और अब ये ओवम धीरे धीरे कन्वर्ट हो जाएगा टू एन में, जो है जाइगोट, दोनों न्यूक्लियर का फ्यूजन होगा, जाइगोट का फॉर्मेशन हो जाएगा। ठीक, अब क्या होगा, अब क्लीवेज स्टार्ट होगा। कहाँ तक बोला था, फॉर्मेशन ऑफ जाइगोट, बस यहीं तक बोला था। चलो, तो चाहो तो ये ऐसे स्टेटमेंट फॉर्म में दे सकते हो, चाहो तो फ्लो चार्ट बना सकते हो, दोनों सही है, बस सारे वर्ड्स मेंशन कर देना, कौन कौन से मैं अंडरलाइन कर दूंगी। ड्यूरिंग कॉपुलेशन या coitus, semen is released by the penis into the vagina. अब तुम लिखो इनसेमिनेशन, ऐसे लिखो कॉपुलेशन लीड्स टू इंसेमिनेशन, ठीक, एरो बनाओ, उसके बाद लिखो the motile sperm swims rapidly, passes through the cervix, ये मेंशन करना पड़ेगा। मैंने कहा था कि वजाइना फॉलोड बाय सर्विक्स, तो तुम लिख सकते हो उसे वजाइना फॉलोड बाय सर्विक्स, फिर एरो करके एंटर्स इनटू यूट्रस, मैंने कहा था कि यूट्रस एंटर करेगा, फिर दो फेलोपियन ट्यूब है, अब ये तो चांस है कि कौन सी फेलोपियन ट्यूब में जा रहा है और कौन सी वा-, उसी वाली फेलोपियन ट्यूब में ओवम वेट कर रहा है कि नहीं। Uterus and finally reaches the ampullary region, तो ये वापस क्या मेंशन करना पड़ेगा, ampullary region of fallopian tube, ये रहा सेकेंड पॉइंट फ्लो चार्ट में। Third point, the ovum release by the ovary is also transported to the ampullary region where fertilization takes place, वहां ओवम वेट ही कर रहा है, तो ये मेंशन कर सकते हो कि ओवम वेट कर रहा है एम्पुलरी रीजन में। Fertilization can only occur if the ovum and sperm are transported simultaneously to the ampullary region. This is the reason why not all copulation leads to fertilization and pregnancy. The process of fusion of sperm with an ovum is called fertilization. तो इतना तो मेंशन करना पड़ेगा, ठीक। अगला, during fertilization a sperm come in contact with the zona pellucida, कहा था ना जोना पेलुसिडा वाले लेयर पे आएगा।
उसको हटाएगा एक्रोसोम की मदद से। Layer of the ovum and induces change in the membrane that block the entry of the additional sperm. Physical changes आए, जो क्या physical changes आए, physical barrier create हुआ, जिसकी वजह से अब ओवम का स्ट्रक्चर चेंज हो गया और अब कोई नया स्पर्म उसके अंदर एंटर नहीं कर सकता। This thus it ensure that only one sperm can fertilize an ovum. The secretion of acrosome, ये भी मेंशन करना पड़ेगा, help the sperm enter the cytoplasm of the ovum through the zona pellucida of the and the plasma membrane. This induces the completion, ये तो पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मेंशन ही करना पड़ेगा। This induces the completion of the meiotic division of the secondary oocyte. The second meiotic division, मैंने सेकंड मियोटिक डिवीजन करके बोला था, है ना, तो second meiotic division is also unequal and result in the formation of second polar body and a haploid ovum ooted. Soon the haploid nucleus of the sperm and that of the ovum fuse together to form a diploid zygote. इतना सारा तुम चाहो तो स्टेटमेंट फॉर्म में लिखो या फ्लो चार्ट बनाओ, वो भी सही है, पर फ्लो चार्ट में सारी चीजें मेंशन जरूर कर देना, ठीक। चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 31 के और में इंटरनल चॉइस दी गई थी और वाले में। Trace the development of megaspore mother cell to the formation of mature embryo sac in the flowering plants. तो चलो एक बार डिस्कस कर लेते हैं। कहा था मैंने किसी भी प्रोसेस को वो इन डिटेल पूछ सकते हैं, पूरा 5 मार्कर का क्वेश्चन बना दिया उठा के उन्होंने, ठीक है। वापस ओरिजिनल पैटर्न पे आ गए। टर्म 1 टर्म 2 पिछले साल कोविड में था, अब गया, अब नहीं आएंगे छोटे छोटे क्वेश्चन, अब बड़े बड़े क्वेश्चन आएंगे, फाइव फाइव मार्क्स के क्वेश्चन जिसमें पूरा तुमको लिखना पड़ेगा। तो देखो अब उन्होंने पूछा है कि मेगास्पोर मदर सेल की कहानी बताओ कब तक, एम्ब्रियो सैक तक। तो हमें पता है मेगास्पोर मदर सेल कहाँ मिल रही है, जो न्यूसेलस के अंदर सबसे पहले है ना। डिवीजन किया, कौन सा डिवीजन किया, मियोटिक डिवीजन किया, मियोसिस किया, क्या बनाया, टेट्राड बनाया, मेगास्पोर टेट्राड बनाया, जिसमें से, और कैसे अरेंज रहते हैं, लीनियर अरेंज रहते हैं, जिसमें से 3 टेट्राड क्या हो गए, डीजनरेट हो गए, एक बच गया। कौन से वाले एंड का बच गया, दो एंड होते हैं, एक चलाजल एंड होता है, एक माइक्रोपाइलर। तो माइक्रोपाइलर एंड वाला मेगास्पोर जो टेट्राड बना था उसमें से एक टेट्राड बच गया, ठीक है। अब वो क्या होगा, अब वो अंडरगो करेगा क्या, वापस सेल डिवीजन के, ठीक है। एक न्यूक्लियस से दो, पहले तो ग्रो करेगा साइज में और डिवाइड करेगा, एक न्यूक्लियस से दो न्यूक्लियस, दो न्यूक्लियस से चार न्यूक्लियस, चार न्यूक्लियस से आठ न्यूक्लियस। अब ये आठ न्यूक्लियस जैसे होंगे तो ये रीअरेंज करेंगे खुद को, जिसमें से तीन जाएंगे कहाँ से, चलाजल एंड पर बनाएंगे एंटीपोडल, दो जाएंगे सिनर्जिड्स के फॉर्म में, एक रहेगा एक, बीच वाला सेल का रहेगा सेंट्रल सेल, जिसके रहेंगे दो पोलर न्यूक्लियाई। तो ये सारी चीजें बतानी पड़ेंगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं एक्सप्लेनेशन। वही ट्रेस करना है डेवलपमेंट का। The process of formation of megaspore from the megaspore mother cell is called megasporogenesis. अब देखो, अब वापस तुम चाहो तो इसको एरो में बना सकते हो। एक और चीज, ये वाला तुम्हारी बुक में डायग्राम के फॉर्म है, तो चाहो तो डायग्राम के फॉर्म में भी पूरा एक्सप्लेन कर सकते हो, बस वही है, सारी चीजें ढंग से मेंशन कर देना डायग्राम में, ठीक है। कौन सा डायग्राम है मैम, नहीं समझ में आ रहा तो देखो जरा, मैं बुक ओपन करके ही बता देती हूँ। टर्न करो जरा, पेज नंबर तुम्हारा 26 पे। तो ये वाला डायग्राम दिख रहा है तुमको, तुम चाहो तो ये पूरा डायग्राम बना दो, पर प्रॉपर सीक्वेंस से बनाना। कौन सा पेज नंबर 26, इतना लिखने की जगह पे चाहो तो ये बना सकते हो, पर सारी चीज़ें थोड़ा थोड़ा तो लिखना ही पड़ेगा, 5 मार्क का क्वेश्चन है, तो यहीं पे थोड़ा थोड़ा उस हर एक स्टेप के बारे में मेंशन करते चलना, ठीक। चलो तो स्टार्ट करते हैं स्टेप 1 से। Ovule generally differentiate a single megaspore mother cell MMC in the micropylar region of the nucellus. ये तो बोल दिया, न्यूसेलस के अंदर है megaspore mother cell. It is large cell containing dense cytoplasm and a prominent nucleus. तो ये तुमको मेंशन करना पड़ेगा क्योंकि कैरेक्टरिस्टिक्स है एमएमसी का। The MMC undergo meiotic division to form megaspore, ठीक। In a majority of flowering plant, one of the megaspore is functional while the other three degenerate. ये मैंने बोला है, तुम्हारे डायग्राम में मेंशन भी है। Only the functional megaspore develop into the female gametophyte embryo sac. ये कौन से एंड वाला वो भी बचता है, सिर्फ माइक्रोपाइलर एंड वाला। This method of embryo sac formation from a single megaspore is termed as monosporic development. तो ये टर्म भी मेंशन करना पड़ेगा क्योंकि चार रहते हैं उसमें से तीन डीजनरेट हो जाते हैं, सिर्फ एक बच जाता है, ठीक। चलो आगे मूव करते हैं। The nucleus of the functional megaspore divide mitotically. Meiotic division हो गया, एमएमसी मियोसिस करके 2n का एन बना दी, मेगास्पोर बना दिया। चार मेगास्पोर बनाए थे, तीन डीजनरेट हो गए, एक बच गया, कौन सा वाला, माइक्रोपाइलर एंड वाला। अब वो क्या करेगा, ग्रो करेगा और माइटोटिक डिवीजन करेगा to form two nuclei which move to the opposite pole forming two nucleated embryo sac. Two more sequential mitotic nuclear division result in the formation of four nucleate and later eight nucleate stage of the embryo sac. These mitotic, देखो मैंने कहा था ना कि 2 nucleate, 4 nucleate, 8 nucleate, फिर ये 8 खुद को रीअरेंज करेंगे, रीअलाइन कर देंगे। These mitotic division are strictly free nuclear, that is uh, nuclear division is now are not followed immediately by cell wall formation. तो ये इंपॉर्टेंट है, सेल वॉल का फॉर्मेशन नहीं हो रहा, सिर्फ डिवाइड हो रहा है, न्यूक्लियस फॉर्मेशन हो रहा है। After the 8 nucleated stage cell wall are laid down leading, मतलब देखो सारे सेल्स बन गए पर सेल वॉल नहीं, तो अभी तक तुम 8 न्यूक्लिएटेड स्टेज में ये नहीं बता सकते कितने सेल है, पर एक टाइम जब री अलाइन करेंगे खुद को, रीअरेंज करेंगे, तब सेल वॉल का फॉर्मेशन होगा। Cell wall are laid down leading to the organization of the typical female gametophyte और एम्ब्रियो सैक, जो कैसा रहता है, 7 सेल 8 न्यूक्लिएटेड स्ट्रक्चर। आगे देखो, 6 of the 8 nuclei surrounded by cell wall and organize into cell. The remaining 2 nuclei called polar nuclei situated in the large central cell. 3 cells are grouped together, ये भी बोल दिया, ये भी बता दिया। 3 cells are grouped together at the micropylar end constituting the egg apparatus. Egg apparatus में क्या होता है, एक एग होता है और दो सिनर्जिड्स रहते हैं, ठीक है। The synergids have a special cellular thickening at the micropylar tip called filiform apparatus, जो गाइड करने का काम करेगा। चलाजल एंड पे क्या रहेंगे, तीन एंटीपोडल्स रहेंगे जिनकी प्लॉइडी क्या रहेगी, एन एन एन, हैप्लॉइड, सारे के सारे हैप्लॉइड है। The large central cell, as mentioned earlier, has two polar nuclei which come to lie below egg apparatus. Thus, a typical angiosperm uh, embryo sac at maturity though have 8 nucleated and 7 cell structure.
हुआ क्लियर इतना? अब चाहो तो इतना सारा मत लिखो, वो डायग्राम बना दो, पर हर चीज प्रॉपर लेबल करो, ठीक। चलो देख लेते हैं अगला question. Question number 32, observe the segment of mRNA given below. देख लिया, इंट्रॉन्स भी है, एक्सॉन्स भी है, अनप्रोसेस्ड एचएनआरएनए है, इसको प्रोसेस करना पड़ेगा, तो क्या करना पड़ेगा? कैपिंग, स्प्लाइसिंग, टेलिंग, जिसमें इंट्रॉन्स को हटाना पड़ेगा, एक्सॉन्स को रखना पड़ेगा, ठीक। Explain and illustrate the steps involved to make fully process hnRNA, जो बोला वही तो आंसर है। चलो देख लेते हैं। The hnRNA undergo process called capping and tailing followed by splicing. In capping an unusual nucleotide is added at 5 dash end of methyl guanosine triphosphate. देखो तुम मिथाइल गुआनोसाइन कैसे लिखते हैं, यहाँ पे जी लिखा गुआनोसाइन, एम है मिथाइल ट्राइफॉस्फेट, इसलिए तीन पी लगा दिया। कौन से एंड पे? 5 डैश एंड। इसके साथ जैसे ऐड करते हैं इसको हम क्या बोलेंगे? कैपिंग बोलेंगे। टेलिंग में क्या होता है? पॉली ए टेल का एडिशन किया जाता है, पॉली एडेनालाइट एडेनालाइट टेल रेसिड्यू को ऐड किया जाता है। वो जो रेसिड्यू कितने के बराबर रहता है, जितना अंडरलाइन कर रही हो सब इंपॉर्टेंट है मेंशन करना, ठीक है। और ये तो खैर है ही इंपॉर्टेंट। 200 टू 300 का लेंथ रहता है, उतना रेसिड्यू बेस पेयर्स का ऐड करना पड़ता है, ठीक। उसके बाद now the H N R H N R N A undergoes a process where the introns are remove. याद कर, याद कैसे करोगे कि मैम इंट्रॉन्स को हटाना है कि एक्सॉन्स को हटाना है? ऐसे याद रखोगे कि इंट्रॉन्स से वो क्या कर रहे हैं, इंट्रूड कर रहे हैं, बार बार बीच बीच में आ रहे हैं, तो जो बीच बीच में आ रहा है इंट्रॉन्स, तो उनको क्या करना है, हटा देना है और एक्सॉन्स को रखना है। तो देखो the introns are removed and exons are joined to form mRNA call splicing. तो यहाँ पे जो फर्स्ट स्टेप है, फर्स्ट क्वेश्चन था वो होता है खत्म। बी वाला पोर्शन, अब उन्होंने बोला है कि gene encoding for RNA polymerase 1 and 3 have been affected by mutation in the cell, explain its impact on the synthesis of polypeptide stating the reasons. तो याद रखो यूकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन में तीन पॉलीमरेज इन्वॉल्व रहते हैं, पॉलीमरेज 1 2 3, तीनों का अलग अलग काम है। इनमें म्यूटेशन आ गया मतलब जो वो फंक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो अब होगा नहीं, ठीक। पर वही प्रोकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन में सिर्फ एक ही पॉलीमरेज रहता है, तो सिर्फ एक ही सारी चीजें कंट्रोल कर रहा है। देख लेते हैं, the process of translation will not happen, thus the polypeptide synthesis is stopped or hamper. ठीक है, दोनों में पॉलीमरेज 1 2 3 1 2 3 रहते हैं। आगे the reason for the above is RNA polymerase 1 transcribe. मैंने बोला था ना कि हर एक पॉलीमरेज स्पेसिफिक कुछ काम करता है, तो देखो ये याद रखना है कि आरएनए पॉलीमरेज क्या कर रहा है, आरएनए का ट्रांसक्राइब ट्रांसक्रिप्शन कर रहा है, which is cellular factory for protein synthesis. सोचो अगर तीनों पॉलीमरेज मिलके एक बनाता है एमआरएनए, एक बनाता है टीआरएनए, एक बनाता है आरआरएनए, ठीक है, राइबोसोमल आरएनए जिसके स्मॉलर यूनिट बिगर यूनिट। अगर इनमें से कोई भी एक चीज भी ढंग से काम नहीं करेगी, म्यूटेट होगी, तो ट्रांसलेशन प्रोसेस होगी नहीं होगी, वही तो पूछा है। पर उनको बताना पड़ेगा रीजन के साथ, तो तुम्हें एकदम एग्जैक्ट बताना पड़ेगा कि आरएनए पॉलीमरेज 1 क्या कर रहा है, आरएनए का सिंथेसाइज के लिए हेल्प कर रहा है, जो ribosomal RNA smaller unit bigger unit, जो बेसिकली एक कैटलिस्ट की तरह काम कर रहा है, ठीक। उसके बाद RNA polymerase 3 help in transcription of tRNA, which is an adapter molecule that transfer amino acid to the site of protein synthesis. मतलब पूरा ट्रांसलेशन की जो दो मेन, दो मेन क्या ट्रांसलेशन में सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। तुम्हारा टेम्पलेट जो एक mRNA है, उसके बाद जो अडेप्टर जो पढ़ने वाला है कि कौन सा कोडॉन लिखा है उसके अकॉर्डिंग एंटी कोडॉन लाएगा, उसके अकॉर्डिंग अमीनो एसिड लाएगा, फिर अमीनो एसिड एक्टिवेशन करेगा चेन की, ठीक है, उसके बाद वो बॉन्ड बनाएगा, पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। पर ये सारी चीजें होंगी कहाँ? आरआरएनए में। तो अगर ये पॉलीमरेज 1 और 3 ही ढंग से नहीं बना, म्यूटेट हो गया, तो ना तुम्हारा आरआरएनए बनेगा ना टीआरएनए बनेगा, तो कैसे होगी ट्रांसलेशन प्रोसेस, ठीक, यही पूछा है। हुआ इतना क्लियर? चलो अब क्वेश्चन नंबर 33 पढ़ लेते हैं, आखिरी क्वेश्चन है और में है, तो पहला वाला पार्ट पढ़ेंगे फिर और वाला डिस्कस करेंगे। देखो जरा, Oil spill is a major environmental issue. It has been found that different strains of Pseudomonas bacteria have gene to break down the four major group of hydrocarbon in oil. Trials are underway to use different biotechnological tool to incorporate this gene and create a genetically engineered strain of Pseudomonas, a super bug, to break down the four major group of hydrocarbon in oil. Such bacteria might be sprayed on the surface pollutant with oil to clean thin films of oil. तो उन्होंने एक NCERT का ही पैरा और थोड़ा सा जनरल नॉलेज वाला पैरा मिक्स करके दे दिया। अब उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन, आप क्वेश्चन तो उसके ऊपर बेस्ड नहीं रहेंगे, क्वेश्चन वही पूछेंगे जो उनको एनवायरमेंटल इशू से पूछने हैं। देखो, list to advantage of using bacteria of for such biotech, biotechnological studies. तो देखो, बट ऑब्वियस ग्रो इजी कर सकते हो, इजी टू हैंडल है, मॉडिफिकेशन इजी, एकदम बेसिक बेसिक क्वेश्चन है। देखो जरा, you can easily grow a large quantity of bacteria with no ethical issue having plasmid and can easily be transform, है ना। तो ये उन्होंने क्या किया है, ये वाला पोर्शन दिया है एनवायरमेंटल इशू से, उसको रिलेट कर दिया कौन से चैप्टर से, बायोटेक्नोलॉजी से। चलो बी फॉर एम्पलीफिकेशन, इस टाइप का क्वेश्चन आया था पिछले साल, जहां पे उन्होंने पीसीआर से रिलेटेड वो पूरा पैरा दिया था, उसको लिंक कर दिया था कि पीसीआर का उसका आंसर पीसीआर से रिलेटेड था। तो यहाँ भी कुछ वैसी स्ट्रैटेजी यूज कर रहे हैं वो, ठीक है। चलो देख लेते हैं। For amplification of the gene of interest PCR was carried out. The PCR was run with the help of polymerase. <coughs> कैसा पॉलीमरेज हमें पता है, टैक पॉलीमरेज, थर्मस एक्वेटिकस से ऑब्टेन जो करते हैं, थर्मोस्टेबल है, हाई टेम्परेचर टॉलरेट कर सकता है, ठीक। Which was functionally only at a very low temperature. अच्छा, उन्होंने बोला कि नॉर्मल पॉलीमरेज यूज किया है जो लो टेम्परेचर पे ही काम कर रहा था। क्यों? क्योंकि वो थर्मोस्टेबल नहीं है बाबा, स्पेशल पॉलीमरेज लगता है पीसीआर में, टैक पॉलीमरेज जिसको बोलते हैं। How will this impact the efficiency of PCR? Amplify नहीं कर पाएगा वो, ठीक है। देख लेते हैं, PCR will not amplify the gene. क्यों? क्योंकि if the polymerase enzyme denatured at low temperature, it will not be, uh, not be able to withstand high temperature, which is essential for separating या opening, unwinding, denaturating DNA strand to open. Thus, subsequent step of the extension, extending the primer using the nucleotide provided in the reaction and the genomic DNA as template will not occur. But obvious, तभी तो पीसीआर के लिए स्पेशल पॉलीमरेज यूज करते हैं, ठीक है। आखिरी, If such bacteria are sprayed on water body with oil spill, how will this have a positive or negative effect on the environment? Discuss. तो देख लो, ये एकदम जनरल अवेयरनेस वाला क्वेश्चन है। तो पॉजिटिव इंपैक्ट भी है, नेगेटिव इंपैक्ट भी है। कैसे? Positive, oil spill can be treated and the environment become better, cleaner, water become more potable, safe for aquatic form, safe from water birds like safe for water birds like seagull. Negative impact, the bacteria can mutate, change आ सकते हैं नेचर में, उसके चेंज आ सकते हैं, can harm other organism, can conjugate with other non virulent form and make them super bug with determinal effect, unpredictable for a longer duration, it may reduce the dissolved oxygen and leading to mortality of the aquatic organism. हुआ इतना क्लियर? चलो अब इसी को और वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। वही क्या क्या, क्या किया उन लोगों ने, बायोटेक्नोलॉजी और थोड़ा सा एनवायरमेंटल इशू को मिक्स करके क्वेश्चन बना दिया, शायद यहाँ भी वही किया हो। Insects like Lepidopterans group lay egg on maize crop, the larvae of the hatching field, मतलब अब देखो जैसे लेपिडोप्टेरन्स पढ़ोगे मतलब तुम्हारे दिमाग में आएगा पक्का वो बीटी से रिलेटेड कुछ पूछने वाले हैं। आगे okay, the larvae on the hatching field of maize leaf and tender cob. In order to uh, arrest the spread of these three such lepidopteran pests, BT maize crop were introduced in an experimental field. A study was carried out to see which of these three species of lepidopteran pest was most su- susceptible to BT gene and its products. The lepidopteran pests were allowed to feed on the same BT maize crop grown on five field A to E. अब ग्राफ दिखाएंगे। The graph given below show the leaf area damaged by these pests after feeding on maize leaf for five days. देख लेते हैं, ये ग्राफ है। ओके, अब इस टाइप का क्वेश्चन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं बायोटेक्नोलॉजी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेम क्वेश्चन उन्होंने उठा के इस बार के सैंपल पेपर में डाल दिया। तो उन्होंने दिखा है key for lepidopteran insect pest species one, two and three. तो वन का अब यहाँ पे जो लाइटेस्ट लाइटेस्ट वाला टू है, फिर उससे थोड़ा लाइट वाला वन है और जो सबसे डार्केस्ट है वो थ्री है। टाइप ऑफ मेज और लीफ आर डैमेज। तो सबसे ज़्यादा डैमेज कहाँ पे हुई? सी वाला डैमेज हुआ है क्योंकि वो बिल्कुल भी बीटी रेजिस्टेंट नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ भी सी वाला ही सबसे ज़्यादा, स्पीशीज थ्री ही सबसे ज़्यादा डैमेज कर रही है, देख सकते हो मतलब। और सबसे ज़्यादा, अच्छा सबसे कम डैमेज कौन सा टाइप ऑफ मेज में हुआ है? बी में हुआ है अगर देखो तो, है ना, मतलब ओवरऑल अगर तीनों में देखो। और ये हम बोल सकते हैं इन जनरल अगर डैमेज के कंपेयर में बात करें तो हो सकता है बी वाला बीटी क्रॉप हो। अब सिर्फ अपन ने आइडिया लगा लिया, अब देख लेते हैं। Insect gut was recorded at 10, 8 and 6 respectively for species 1, 2 and 3 respectively. ठीक है, उन्होंने गट का ये निकाल दिया है। Evaluate the efficiency of BT crop on the feeding habits of the three species of stem borer and suggest which species is least susceptible to BT cotton. वो पूछ रहे बताओ इन तीनों में से सबसे कम कौन सी स्पीशीज सबसे कम इफेक्ट हो रहा है बीटी टॉक्सिन का। तो स्पीशीज थ्री is least susceptible, क्यों? तो उसका रीजन है, देखो स्पीशीज थ्री सबसे ज्यादा डैमेज कर रही है, है ना, कहा था मैंने कि सबसे ज्यादा डैमेज कौन सी कर रही है, स्पीशीज थ्री ही कर रही है।
ठीक, मतलब उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा। आगे, which species is most susceptible to BT maize, मतलब अब इसमें पूछ रहे कि कौन सी स्पीशीज सबसे ज्यादा बीटी मेज के लिए ससेप्टेबल है, तो जिसका ग्रोथ सबसे कम है। अगर ध्यान से देखो तो स्पीशीज वन का तो दिख ही नहीं रहा ग्राफ, तो हम बोल सकते हैं स्पीशीज वन आंसर है इस वाले का, कौन सा, बी वाले का। तो देख लेते हैं, और रीजन पूछा है क्यों, एक्सप्लेन वाई। तो BT toxin produce prototoxin are converted into active form in the gut which solubilize the toxic crystal. The activated toxin bind to the surface of the midgut epithelial cell and create pores. यहाँ पे एक आंसर होना चाहिए जहाँ लिखा हुआ होना चाहिए कि क्या है स्पीशीज वन, ये मेंशन नहीं किया गया है, स्पीशीज वन मेंशन किया जाए। कैसे पता चला मैम, देखो जरा ध्यान से, आखिरी क्वेश्चन है, बने रहो मेरे साथ। उन्होंने वापस बता देती हूँ अगर नहीं समझ में आ रहा है तो। उन्होंने एक पूरा पैराग्राफ दिया जिसमें बोला गया कि जो लेपिडोप्टेरन्स है वो एग ले कर रहे थे मेज क्रॉप पे, ठीक है, और पर उन्होंने क्या किया कि तीन स्पीशीज को ए टू ई अलग अलग पांच फील्ड के क्रॉप्स को ग्रो किया, फिर उन्होंने उसके रिकॉर्ड नोट डाउन किए और तीन स्पीशीज उस पर इफेक्ट भी करे। लेपिडोप्टेरन की तीन स्पीशीज किस पे इफेक्ट करी थी, मेज के पांच फील्ड के अलग अलग क्रॉप थे जो यहाँ दिखा है। तो देखो ये ए बी सी डी क्या है, टाइप ऑफ मेज है, अलग अलग टाइप के मेज है, भुट्टे हैं अलग अलग टाइप के, ठीक। और उसके बाद ये जो तीन ग्राफ दिख रहे हैं वो क्या है, लेपिडोप्टेरन्स की ही तीन स्पीशीज है, उसमें से जो सी वाला सबसे ज्यादा डैमेज कर रहा है, ठीक है, जो स्पीशीज थ्री है वो सबसे ज्यादा डैमेज कर रही है, उसके ऊपर कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। वहीं जो स्पीशीज ए है उसके वो सबसे ज़्यादा इफेक्ट हुई है, ई वाले स्पीशीज में तो वो गायब ही हो गई, मतलब इसमें सबसे ज़्यादा डैमेज किया होगा। वही उन्होंने क्वेश्चन पूछा पहले वाले पार्ट में कि बताओ, पांच पार्ट है तो पहले वाले क्वेश्चन पार्ट में पूछा कि बताओ इस ग्राफ को स्टडी करके कि सबसे कम इफेक्ट किस पे आया, सबसे कम इफेक्ट इन मेज का, टाइप ऑफ मेज में, मतलब जिस जिस भी टाइप का मेज बीटी टॉक्सिन जिनमें है, सबसे ज्यादा कम इफेक्ट कौन से वाले स्पीशीज लेपिडोप्टेरन की स्पीशीज पे पड़ा। तो सिंस जो स्पीशीज थ्री सबसे ज्यादा डैमेज अभी भी मचा रही है, देख सकते हो सबसे ज्यादा डैमेज है, तो स्पीशीज थ्री पे सबसे ज्यादा सबसे कम इफेक्ट पड़ा बीटी टॉक्सिन का। फिर उन्होंने पूछा बताओ सबसे ज्यादा किस पे इफेक्ट पड़ा, तो उसका आंसर क्या आएगा कि स्पीशीज वन पे सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ा, यहाँ जो मेंशन नहीं है। और क्यों पड़ा ये भी पूछा है, क्योंकि जैसे ही उस प्ला उस स्पीशीज ने, स्पीशीज वन के जो लेपिडोप्टेरन से उन्होंने उस बीटी को खाया तो उनके गट में जाके वो जो प्रोटीन है, जो क्राई प्रोटीन है, जो क्रिस्टल प्रोटीन है, वो सोल्यूबलाइज हो गया। सोल्यूबलाइज होके वो अपना टॉक्सिक नेचर शो करने लगा, पोर्स क्रिएट करने लगा। बस यही लिखा हुआ है। आई बात समझ में? देखो जरा, तो BT toxin prototoxin are converted into active form in the gut. और गट में क्यों हुआ? क्योंकि अल्कलाइन पीएच था, ठीक, which solubilize the toxic crystal. The activated toxin crystal binds to the surface of midgut epithelial cell and create pores.
That causes cell swelling and lysis and eventually causes death of the insect. ठीक हुआ क्लियर? तो कंफ्यूज करने वाला है, सीधा सीधा क्वेश्चन है, बस टेढ़ा मेढ़ा घुमा के एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देके कंफ्यूज कर रहे हैं। Third, using the given information suggest why similar effect was not seen in the three insect species. मतलब सेम इफेक्ट क्यों नहीं दिख रहे? जैसे स्पीशीज 1 बहुत ज्यादा इफेक्ट हो गया, स्पीशीज 2 थोड़ा थोड़ा हुआ, 3 में तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ा। तो वो पूछ रहे हैं बताओ क्यों। तो insect species, insect species 1 and 2 have alkaline gut pH which solubilize the insecticidal protein crystal of prototoxin and make inactive. हो सकता है स्पीशीज 3 में ऐसा ना हो, have an acidic and the prototoxin continue to remain in an inactive form, doing no harm to the insect species 3, resulting into high damage to the crop. हुआ क्लियर इतना? तो अच्छा क्वेश्चन है, कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है, ध्यान से नहीं पढ़ोगे और एंड मोमेंट पर अगर ये क्वेश्चन सॉल्व करोगे आखिरी के आधे घंटे में तो भैया गड़बड़ी करके आओगे। इसलिए क्या करोगे, सबसे पहले बड़े माँ के क्वेश्चन सॉल्व करके आओ, सबसे पहले सेक्शन ई सॉल्व करके आओ, सीक्वेंस वाइज सॉल्व करो, उसके बाद सेक्शन डी, सी, फिर बी और आखिरी में ए। हुआ इतना क्लियर? इसके साथ आज हमारा जो सैम्पल पेपर का डिस्कशन है ट्वेल्थ बायोलॉजी बोर्ड का, वो होता है खत्म। तो हम क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, हम magnet brains एक ऐसी वेबसाइट है जो क्या प्रोवाइड करती है, फ्री ऑनलाइन एजुकेशन, किंडरगार्टन से लेके ग्रेड ट्वेल्थ तक, English medium, Hindi medium, UP board, Bihar board और बहुत सारी एंट्रेंस एग्जाम के लिए देख सकते हो, जैसे आईआईटी, नीट, फिर उसके बाद आरआरबी, एसएससी, यूपीएससी, तो इन सब की तैयारी करवाते हैं, तो उसी का हम फायदा उठाएंगे। और इस चैप्टर जो भी हमने सैम्पल पेपर डिस्कस किया, अगर उस चैप्टर से रिलेटेड कुछ डाउट आ रहा है तो हम क्या करेंगे, उसके जाके वीडियो सुनेंगे। अभी वीडियोस तुम कहाँ एक्सेस कर सकते हो, यूट्यूब पे, उसके बाद वेबसाइट है और साथ में ऐप है। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है, क्योंकि हम पढ़ेंगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना है, मैक्सिमम लोगों को इसके बारे में अवेयर करना है। और जो हमारी सोशल साइट है, है ना, जो सोशल नेटवर्किंग साइट है, जैसे सोशल मीडियाज हो गए, जैसे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, इस पर भी फॉलो करना नहीं भूलना है। जो अपकमिंग अपडेट्स है, जो भी कुछ हो रहा है, तो सब सबकी इन्फॉर्मेशन तुम्हें कहाँ मिल जाएगी, इन्हीं सोशल प्लेटफॉर्म्स पे, साथ में वेबसाइट, ऐप और यूट्यूब चैनल तो है ही। तो चलो मिलते हैं हम अगली क्लास में। बड़ा पेपर का डिस्कशन था, एनालिसिस करो और तैयार हो जाओ इसी टाइप के 5 सेक्शन वाले पेपर को सॉल्व करने के लिए फरवरी वाले महीने में। तो चलो मिलते हैं हम अगली क्लास में, तब तक take care, bye bye and पढ़ते रहो एंड बने रहो magnet brains के साथ।